Hello everyone, welcome to GS by Dr. Vipan Goyal YouTube channel. So आज इस लेक्चर में हम डिस्कस करने जा रहे हैं हमारे एसएससी के लिए मेंस जो आपका होने वाला है उसके लिए मैराथन क्लास। और ये क्लास ऐसा नहीं है सिर्फ SSC CGL वाले बच्चे देख सकते हैं। अगेन जो मर्जी आप एसएससी का कोई भी एग्जाम दे रहे हैं, CHSL का एग्जाम दे रहे हैं, जीडी का एग्जाम दे रहे हैं, और भी एसएससी में बहुत सारे एग्जाम्स होते हैं। जनरल स्टडीज का जो लेवल होता है हर एग्जाम में बिल्कुल एक तरह से ही रहता है, सेम सा रहता है हर एग्जाम में। तो आप इस क्लास को देख के अपनी जो नॉलेज को गेन कर सकते हैं और रिवीजन के लिए भी आपको हेल्प कर जाएगी, या जिस तरीके से भी आपको ये क्लास बहुत हेल्प करने वाली है हर एग्जाम में। ठीक है, तो बढ़ते हैं आगे। आगे बढ़ने से पहले आपको मैं बता दूं, my name is doctor Vipan Goyal, ये सब लोगों को आपको पता है। ठीक है, so here is my name. बढ़ते हैं आगे और इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन, कल रात को 9 बजे, रात को 9 बजे हमारी पॉलिटी की क्लास है, that is the marathon class. इसमें हम 100 क्वेश्चन डिस्कस करने वाले हैं और महत्वपूर्ण क्वेश्चन डिस्कस करने वाले हैं। क्लास थोड़ा सा लंबा होगी तो इस क्लास को अच्छे से पढ़ लेना। और दूसरी बात ये है कि अगेन ये जो क्लास होगी ये आप अगेन एसएससी के लिए और इंडिया का कोई भी गवर्नमेंट एग्जाम की आप तैयारी कर रहे हैं उसके लिए आपको बेनिफिशियल रहेगी। और दूसरी बात यहाँ पे ये कि इससे पहले मैंने एक ल्यूसेंट की जो है फुल मैराथन क्लास ली थी, तो आप उस क्लास को भी देख सकते हैं जिसमें मैंने पॉलिटी पूरी डिस्कशन में करवाई थी, आप लोगों को थियरी वाइज करवाई थी। तो साढ़े चार घंटे की क्लास है वो, वो आपको हमारी प्लेलिस्ट वगैरह में मिल जाएगी और हमारे चैनल के ऊपर मिल जाएगी, आप ढूंढना ईजिली मिल जाएगी आप लोगों को। क्लियर, बढ़ते हैं आगे। आगे बढ़ने से पहले आपको मैं बता दूं, आप मुझे डिफरेंट सोशल मीडिया के ऊपर आप यहाँ पे फॉलो कर सकते हैं। जितने भी लेक्चर्स होते हैं यूट्यूब पे, जितने भी पेड कोर्सेज की जानकारी, पीडीएफ वगैरह सारा कुछ मैं आपको टेलीग्राम चैनल के ऊपर यहाँ पे शेयर करता हूँ। आप मुझे Instagram के ऊपर भी फॉलो कर सकते हैं। कोई एग्जाम, डाउट्स, पेपर हो, आप मुझे यहाँ पे ईमेल कर सकते हैं इस ईमेल आईडी के ऊपर। क्लियर। और जिस तरीके से आज हम क्वेश्चन डिस्कस करेंगे, अगर आप ऐसे ही मेरे साथ क्वेश्चन पढ़ना चाहते हैं पॉलिटी के, हिस्ट्री के, ज्योग्राफी के, साइंस के, सारे chapter wise topic wise question पढ़ना चाहते हैं, प्लस मॉक टेस्ट अटेम्प्ट देना करना चाहते हैं, डेली टेस्ट करना चाहते हैं, डिफरेंट डिफरेंट एग्जाम्स के क्वेश्चन पढ़ना चाहते हैं, एसएससी के प्रीवियस ईयर एग्जाम्स क्वेश्चन करना चाहते हैं, तो आप मेरा पेड कोर्स ले सकते हैं, that is 10,000 MCQ course. और इसमें एक कोड लगा लेना आप लोग वीआईपी फ्लैश, तो आपको यहाँ पे डिस्काउंट मिल जाएगा। सब चीजों के जो आ, मतलब आ, ये है मतलब लिंक हैं वो आपको वीडियो के खत्म होने के बाद कमेंट सेक्शन में जो पिंड मैसेज होता है हमारी तरफ से, वहां पे क्लिक करके आप सीधा कोर्स भी बाय कर सकते हैं। बाकी जीएस कोर्स है हमारा, ये हमारा एक थियरी कोर्स है, बिल्कुल बेसिक टॉपिक वाइज चीजें यहाँ पे स्टडी करी हैं। इन कोर्सेज को आप कहां से लेंगे? StudyIQ ऐप और हमारी वेबसाइट के ऊपर। जैसे ही आप इसको ओपन करेंगे आपको स्क्रीन के ऊपर नजर आएगा यहाँ पे होम पेज, यहाँ पे दिखेगा बेस्ट सेलिंग कोर्स, इसको खोलना व्यू ऑल करके तो आपको 10,000 एमसीक्यू कोर्स नजर आ जाएगा। फिर भी नजर नहीं आया तो होम पेज में जाना, बिल्कुल एंड में जाना आप लोग, नीचे जाके डॉक्टर विपन गोयल कोर्सेज नजर आएगा आपको, ये दोनों कोर्सेज नजर आ जाएंगे। तो जो भी आपको अच्छा लगे परचेज करें। क्लियर। और ये जो डेली लाइव टेस्ट होते हैं ये भी हमारे 10,000 एमसीक्यू कोर्स में होते हैं, तो आप इनका भी जो है लुत्फ उठाइए, इनको भी अच्छे से पढ़ें। क्लियर? तो गाइज चलते हैं, स्टार्ट करते हैं आज का ये सेशन। तो स्टार्ट करेंगे हमारे पहले क्वेश्चन से। तो देखिए जी स्क्रीन के ऊपर हमारा पहला क्वेश्चन क्या कहता है। सो क्वेश्चन देखिए जी क्या कहते हैं, the misl, hmm the misl of Ranjit Singh, Maharaja Ranjit Singh was a leader, was a the misl of which Ranjit Singh was, ये क्या लिखा हुआ है, हाँ, misl of which Ranjit Singh the leader was, मतलब कहने का मतलब यह है महाराजा रंजीत सिंह जो हैं वो कौन सी मिसल के नेता थे। देखिए मिसल वर्ड का मतलब क्या होता है, अगर आपको पता हो, हमने हिस्ट्री में बहुत डिस्कस की हैं चीज़ें कि शासन, शासक होते थे, रूलर होते थे जो आपके अलग अलग किंगडम में रूल करते थे। तो आप एक तरह से ऐसे कह सकते हो कि एक बड़ी किंगडम इज पंजाब किंगडम, ठीक है, उसके अंदर कुछ कुछ रियासतें हैं और उसमें एक रियासत है आपकी मिसल, और आ, मतलब मिसल है बहुत सारी, उनको रियासतों को मिसल कहते हैं। और उनमें से एक महाराजा रंजीत सिंह जो हैं वो कौन सी मिसल से बिलोंग करते हैं, वो बिलोंग करते हैं शुकरचकिया मिसल से। शुकरचकिया आंसर इसमें क्या बनेगा आपका, ए ऑप्शन बनेगा करेक्ट आंसर। आलूवालिया जी की बात करते हैं तो यहाँ पे जस्सा सिंह आलूवालिया, जस्सा सिंह आलूवालिया इनके लीडर थे। फुलकिया की बात करते हैं बाद में, रामगढ़िया की बात करते हैं तो जस्सा सिंह रामगढ़िया यहाँ पे थे, जस्सा सिंह रामगढ़िया यहाँ पे थे। और फुलकिया की बात करते हैं तो यहाँ पे महाराजा फूल सिंह थे, फूल सिंह। इस क्वेश्चन का आंसर क्या बनेगा आपका, वन ऑप्शन बनेगा करेक्ट आंसर, ठीक है, आंसर इसमें वन ऑप्शन बनेगा राइट आंसर, शुकरचकिया मिसल। और महाराजा रंजीत सिंह को जो है हम शेरे पंजाब के नाम से भी हम जानते हैं, शेरे पंजाब, ठीक है। तो इनका रूलर जो है, रूल था वो इतनी जगह जगह के ऊपर जो है डिवाइड, मतलब बहुत ज़्यादा था। तो Maharaja Ranjit Singh, this is very very important question, Maharaja Ranjit Singh ji. अगला आंसर देखिए, Tulsidas wrote Ramcharit Manas during the reign of, मतलब किसके शासनकाल में रामचरितमानस जो है लिखी गई थी। ये क्वेश्चन बड़े इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, क्योंकि ये हम तुलसीदास जी के ऊपर ही बात नहीं करेंगे, क्योंकि बहुत सारे जो राजा हैं, महाराजा हैं, इनके ऊपर भी बात करते हैं। पहले हम चलते हैं रामचरितमानस के ऊपर, जो तुलसीदास जी ने लिखी है अवधी लैंग्वेज में, अवधी लैंग्वेज में लिखी है, ठीक है। और ये लिखी थी अकबर के टाइम पे। आंसर इसमें क्या बनने वाला है, Akbar is the correct answer, C option बनेगा करेक्ट आंसर बनेगा जी, समझ आया, सी ऑप्शन बनेगा correct answer, Akbar is the correct answer. अब रामचरितमानस के साथ संबंधित बहुत सारी चीजें हैं, जैसे कि रामायण, रामायण किसने लिखी थी? वाल्मीकि जी ने। उसका पर्शियन वर्जन जो है अकबर के टाइम पे बदला था और किसने किया था? बदौनी, बदौनी ने किया था। स-, जो साउथ की रामायण है उसे किसने लिखा था? कंबन। साउथ तमिल, तमिल की जो आपकी तमिल के अंदर लिखी गई थी कंबन ने लिखा था। Akbar is the correct answer, answer इसमें सी ऑप्शन बनेगा। अकबर की बात करते हैं तो अकबर वही राजा है जिसने इबादत खाना बनाया था, हॉल ऑफ प्रेयर, दीने इलाही का धर्म स्टार्ट किया था जिसमें सभी धर्मों का मिशन था और एक ही पर्सन हिंदू था जो इस धर्म को अपनाया हुआ था और वो पर्सन कौन था? That was, uh, Birbal, जिसे हम कहते हैं Mahesh Das. Very important part, clear. Akbar के टाइम पे नवरत्न रहते थे जिसमें दो तीन इंपॉर्टेंट पर्सन हैं जैसे कि महेश दास मैंने आपको बता दिया। टोडरमल, टोडरमल कौन था? फाइनेंस मिनिस्टर, जो टोडर, अ, टोडरमल सिस्टम, बंदोबस्त सिस्टम, दहसाला सिस्टम, जब्ती सिस्टम जिसने स्टार्ट करवाया था। और इस वर्ड का मतलब क्या था कि tax according to the land, जैसी आपकी लैंड होगी वैसे आपका टैक्स होगा। अबुल फजल जो हैं इनके दरबार में हैं जिन्होंने लिखी थी आईने अकबरी, अकबरनामा। इनके दरबार में है आपके that is, uh, Abul Faizi, जो अबुल फजल के भाई हैं, और फैजी ने लीलावती पुस्तक को पर्शियन लैंग्वेज में चेंज किया था। तो this is very important Akbar, ठीक है। अकबर का टॉम कहाँ पे है? अकबर का जो टॉम है वो कहाँ पे है? Sikandra near Agra, very very important. Krishnadev Raya ji के ऊपर मैं सिर्फ एक ही एक ही बात करूंगा कि इन्होंने एक पुस्तक लिखी थी एंड पुस्तक जी ये वो अमुक्ता माल्यादा, अमुक्ता माल्यादा, ये अमुक्ता माल्यादा जो पुस्तक है, अमुक्ता माल्यादा पुस्तक जो है <clears throat> अमुक्ता माल्यादा पुस्तक जो है तेलुगु तेलुगु है और ये एक पॉलिटिकल बुक है, पॉलिटिकल वर्क है ये, समझ आया। रामा राया की अगर मैं बात करता हूं तो आपको याद होगा 1565 के अंदर बैटल ऑफ तालीकोटा, ठीक है, बैटल ऑफ तालीकोटा जो लड़ी गई थी, ठीक है। सदाशिव राव जो पर्सन था आ, मतलब आपका विजयनगर एम्पायर में, ठीक है, विजयनगर एम्पायर में उसका प्राइम मिनिस्टर प्राइम मिनिस्टर था रामा राया। रामा राया की जो पॉलिसीज थी वो साउथ इंडिया के अंदर जो लोग हैं, मुस्लिम लोग हैं, उनके लिए अच्छी नहीं थी, जिसके कारण ये प्राइम मिनिस्टर को तो चलो बाद की बात है, सदाशिव राव की डेथ हो गई थी। ये सदाशिव राव मराठा के साथ कंबाइन मत कर लेना। सदाशिव राव जो हैं ये एक आपके विजयनगर के साथ संबंधित हैं। अगर आता है सदा सदाशिव राव भाऊ, ये वर्ड आता है, सदाशिव राव भाऊ वर्ड भी आएगा, तो वो पर्सन जो हैं वो मराठा किंगडम के अंदर जब आपकी थर्ड बैटल ऑफ पानीपत हुई थी 1761 में, 1761 में अहमद शाह अब्दाली के अगेंस्ट, तो उसमें थे वो। समझ आया? दोनों वर्ड को कंफ्यूज मत करना, बैटल ऑफ तालीकोटा और अहमद शाह अब्दाली वाला कॉन्सेप्ट जो है कंफ्यूज मत करना। जहांगीर की बात करते हैं तो इनको पेंटर किंग कहते हैं और इनके दरबार में आगरा के किले के बाहर जो है एक जंजीर लटकी होती थी जिसे हम कहते थे चेन ऑफ जस्टिस, और उस वर्ड का नाम था जंजीर आदिल।
पहली बार सूरत में फैक्ट्री लगाने के लिए इंग्लिश परमिशन लेने आए थे और पहला पर्सन जो परमिशन लेने आया था वो कौन था? That was William Hawkin. William Hawkin कौन है? ये जिनको आया और इसने टाइटल दिया इनको इंग्लिश खान का। इनको तो परमिशन मिली नहीं, फिर परमिशन मिली किसको थी? थॉमस रॉय को परमिशन मिली थी। इनकी वाइफ का नाम है मेहरू निशा। मेहरू निशा को टाइटल की क्या दिया था इन्होंने? इन्होंने टाइटल दिया था नूर जहां, नूर महल का टाइटल दिया था। नूर जहां ने अपने आप को टाइटल कौन सा दिया था? पादशाह बेगम का टाइटल दिया था। टोबैको इंडिया के अंदर जो है ग्रो करना पोर्तुगीज लेके आए थे, पोर्तुगीज, और वो किसके टाइम पे हुआ था? ये आपके जहांगीर के टाइम पे। लेकिन टोबैको कंजम्पशन करना बैन वो किसने किया था? जहांगीर ने किया था। ये भी आपको ध्यान रखना है। ये जो गुरु गुरु अर्जन देव हैं, हमारे पांचवें सिख गुरु हैं, उनको असैसिनेट किसने करवाया था? उनको मारा किसने, किसने था? अगेन जहांगीर ने मारा था। तो आंसर इसमें क्या बनने वाला है जी आपका? सी ऑप्शन बनेगा, Akbar is the correct answer. समझ आया? समझ आया आप लोगों को? आंसर इसमें क्या बनेगा आपका? सी ऑप्शन बनेगा correct answer, C option, Ramcharitmanas. अगला देखो, अगला आंसर बताइए जी, <clears throat> फटाफट बताइए। इसके जो चार डिवीजन है वो भी आपको बताने हैं, जो चार डिवीजन हैं वो भी आपको बताने हैं, ठीक है, ये ध्यान रखना। जी जी जी, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। ये क्वेश्चन देखो, बहुत बच्चे कंफ्यूज हो रहे हैं इस चीज़ के अंदर, वो कंफ्यूजन नहीं लेके आनी दीपक, तो ये कंफ्यूजन नहीं लेके आनी। तो यूनियन टेरिटरी जो है आपकी लार्जेस्ट साइज में कौन सी है? वो है आपकी पुडुचेरी। पुडुचेरी इसीलिए क्योंकि इसके जो है चार पार्ट हैं, चार डिस्ट्रिक्ट हैं। एक तो पौंडीचेरी मतलब पुडुचेरी ही है, माहे है, यनम है और आपका काराईकल है। अब ये साइज इसीलिए बड़ा है क्योंकि ये जो है अकेला पुडुचेरी के अंदर ही नहीं आता, अलग अलग राज्यों में, कर्नाटक, तमिलनाडु, इन सभी जगह केरल वगैरह में, तो सभी जगह के ऊपर ये लगते हैं, तो इसीलिए इसका साइज जो है बड़ा हो जाता है। और आपको पेपर में ये भी क्वेश्चन आ सकता है, अच्छा ये बताइए कि ऐसा कौन सी यूनियन टेरिटरी है या स्टेट है, कुछ भी state, state hash union territory लिख सकते हैं पेपर में वो, तो कौन सी यूनियन टेरिटरी है जिसके जो डिवीज़न है, जो चार डिस्ट्रिक्ट हैं वो अलग-अलग राज्यों में है। तो आप कंफ्यूज हो जाएंगे, यार ये कैसे हो सकता है, यूनियन टेरिटरी तो एक है, वो तो आसपास कहीं लगती होगी, लेकिन उस यूनियन टेरिटरी के चार डिवीजन है, चार डिस्ट्रिक्ट हैं आगे, और वो जो लगती है अलग-अलग राज्यों में लगती है। जैसे यनम, माहे, काराईकल अलग-अलग राज्यों में है, कई आंध्र प्रदेश में, तमिलनाडु में, केरल में, इस तरीके से जो है आपका जो है कनेक्शन होता है। तो this is very important question. Answer इसमें क्या बनने वाला है, ए ऑप्शन बनेगा, करेक्ट आंसर बनेगा जी। समझ आया? आंसर इसमें क्या बनेगा आपका, ए ऑप्शन बनेगा, करेक्ट आंसर बनेगा। This is very important part, clear? ये आपको ध्यान रखना है। This is the Puducherry, this is the Pondicherry, Puducherry जिसे हम कहते हैं। और पौंडीचेरी हमने कहाँ से, मतलब किससे हमने आज़ाद करवाया था, फ्रांस से। और एक क्वेश्चन और बताता हूँ आपको, बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। पुडुचेरी आज़ाद कहाँ से करवाया था, फ्रांस से आज़ाद करवाया था, ठीक है। और यहाँ पे, यहाँ पे एक पर्सन थे हिस्ट्री के अंदर, अरबिंदो घोष, अरबिंदो घोष, वहां, वहां, यहाँ पे इन्होंने आश्रम बनवाया था। ये क्वेश्चन पेपर में बहुत बार आता है कि अरबिंदो घोष ने, अरबिंदो घोष जी ने कि जो आश्रम है, आश्रम जो है इन्होंने अपना आश्रम बनाया था, वो कहाँ पे बनाया था। So this is very important. ये बनाया था आपका पुडुचेरी और पौंडीचेरी के अंदर, ये ध्यान रखना, ये क्वेश्चन बड़ा इंपॉर्टेंट है। समझ आया? अगला देखिए, ये भी बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। Himalayan mountain system belongs to which of the following. पहले कोशिश किया करो कि आप आंसर दे दो, ठीक है, कि मैं तो बाद में आंसर दूं, पहले आप आंसर दे दो, ये कोशिश किया करो जी। हम्म, चलिए देखिए जी, पहले तो हिमालयाज के ही ऊपर क्वेश्चन बहुत सारे बनते हैं। हिमालयाज ओरिजिनेशन कहां से देखने को मिला था, टेथिस सी से, टेथिस सी से। पहले तो ये ध्यान रखना है, मैं देखता हूं पिक्चर मैंने लगाई है इसकी या नहीं लगाई है। अब एक चीज देखो, ये पूरे के पूरे क्या है, हिमालयाज वाला पार्ट है। अब हिमालयाज का जो आपका ये वाला पार्ट है, जिसे हम क्या कहते हैं यहाँ पे, this part, ठीक है, ये वाला part, this is the western part या ईस्टर्न, वेस्टर्न पार्ट, और ये वाला पार्ट क्या हो गया आपका, ईस्टर्न पार्ट हो गया। समझ आया? अब वेस्टर्न पार्ट को क्या कहते हैं और ईस्टर्न पार्ट को क्या कहते हैं, ये क्वेश्चन आता है। वेस्टर्न पार्ट को हम बोलते हैं आपका that is नंगा पर्वत, और ईस्टर्न वाले पार्ट को यहां पे हम क्या कहते हैं, नाम, नामचा बारवा।
नामचा बारवा, समझ आया तुम्हें? हाँ, ईस्टर्न वाला पार्ट नामचा बारवा और वेस्टर्न वाला पार्ट नंगा पर्वत। और यहाँ से ही आपका नामचा बारवा से ही क्रॉस करके आती है इंडिया में ब्रह्मपुत्रा रिवर आती है एज ए दिहांग रिवर। फिर बाद में वो दिहांग, दिबांग, सुबानसरी, लोहित सारी नदियों के साथ मिलके वहाँ पे असम के अंदर जो है बनाती है मजूली आइलैंड बना लेती है। वो बात की बात है, ये तो चलो मैंने आपको बताना था हिमालयस के बारे में। क्लियर? हिमालयस की सबसे ऊंची चोटी जो है वो कहाँ पे है? नेपाल के अंदर है, और वो कौन सी है? माउंट एवरेस्ट। और माउंट एवरेस्ट जो है आपकी कितनी है? 8848.86 मीटर है। क्लियर? और दूसरी बात आप, आप आ जाओ यहाँ पे, अब आ जाओ पीछे वाले क्वेश्चन पे चलते हैं। हिमालयस कौन सी टाइप की माउंटेन्स हैं? These are the fold mountains. Fold mountains का मतलब क्या होता है कि यहाँ पे जो प्लेट्स हैं, प्लेट्स हिलती हैं, हिलती हैं, हिलती हैं, हिलती हैं, तभी इसकी जो हाइट है वो बढ़ती चली जा रही है। इसीलिए हम हिमालयन माउंटेन्स को बोलते हैं यंगेस्ट फोल्ड माउंटेन बोला जाता है। अभी न्यूज़ में देखने को आपको मिला होगा point eight six metre, point eight six metre जो है हाइट बढ़ी थी किसकी? आपकी माउंट एवरेस्ट की। वो इसीलिए प्लेट टेक्टोनिक मूवमेंट होती रहती है और हाइट तो ऑब्वियसली बात है बढ़ेगी। तो इस क्वेश्चन का जो आंसर बनेगा वो बनेगा आपका A option, fold mountain is the correct answer. दूसरा पार्ट है जी आपका ब्लॉक माउंटेन्स का। ब्लॉक माउंटेन्स का मतलब क्या होता है कि दो, ये कोई ऐसे रीजन है ऐसे, ठीक है, ये ऐसे कोई रीजन है, अब कोई ऐसे हो गया, मतलब देखो एक चीज देखो, ये मैंने ऐसे रखा हुआ है, ये सपोज धरती है, धरती बीच में से ऐसे होगी, तो बीच में जो खाली जगह है ये वाली, ठीक है, ये क्या बन गया? ब्लॉक, नीचे नीचे क्या बन गया? ब्लॉक, ठीक है। तो this is very important again. ये ब्लॉक माउंटेन्स मैंने आपको बताया था कि जो आपका नर्मदा रिवर है, नर्मदा रिवर स्टार्ट कहां से होती है? अमरकंटक प्लेटू से, अमरकंटक प्लेटू से मध्य प्रदेश में। वो क्या करती है? विंध्याज और सतपुड़ा के बीच में रिफ्ट वैली बनाती है और ब्लॉक माउंटेन्स का पार्ट बनाती है। ब्लॉक माउंटेन्स और रिफ्ट वैली बनाती है नर्मदा। नर्मदा के ऊपर बहुत सारे क्वेश्चन और आते हैं। नर्मदा जो है मध्य प्रदेश में जबलपुर के अंदर जो है मार्बल फॉल्स बनाती है, धुआंधार फॉल्स बनाती है, और नर्मदा गिर जाती है आपकी गल्फ ऑफ कच्छ के अंदर। गल्फ ऑफ कच्छ के अंदर जब गिरती है ये नर्मदा, माही, साबरमती, नर्मदा, माही, साबरमती और माही, साबरमती, नर्मदा, नर्मदा, माही, साबरमती और कौन सी रहेगी? एक, एक रिवर रहेगी, Mahi, Sabarmati, Narmada and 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 Tapti. Tapti, ये चार नदियां जो हैं एस्चुरी बनाती हैं आपकी वेस्टर्न साइड के ऊपर अरेबियन सी के अंदर। वॉल्केनिक माउंटेन्स का मतलब क्या होता है कि जो वॉल्केनोज जहां से फूटते हैं, ठीक है। बस एक चीज ध्यान रखना, अर्थक्वेक और वॉल्केनो में डिफरेंस क्या होता है। वॉल्केनोज में क्या होता है कि ऐसे एक पाइप बनती है जिसके अंदर से क्या निकलता है आपका मैग्मा निकलता है बाहर, समझ आया, मैग्मा निकलता है बाहर, और बाद में वो रॉक्स बनती हैं इग्नियस, देन फिर सेडिमेंट्री, देन मेटामॉर्फिक, ऐसी रॉक्स बनती हैं वहां पे। समझ आया तुम्हें जी? क्लियर हो गया आप लोगों को? तो आंसर इसमें क्या बनने वाला है आपका ए ऑप्शन बनेगा, that is fold mountain is the correct answer, fold mountain. अगला बताओ, स्टैटिक क्वेश्चन है, जी। शांति स्वरूप भटनागर अवार्ड जो है ये किस फील्ड में दिया जाता है? शांति स्वरूप भटनागर अवार्ड जो है ये चौदह लोगों को इस बार मिला था, चौदह लोगों को इस बार मिला था। ये सी एस I R इसको कॉन्स्टिट्यूट करती है, council of scientific and industrial research. तो नाम ही आपको पता लग गया होगा कि, कि किसको मिलेगा, जो आपका साइंस के अंदर जो है अच्छी कंट्रीब्यूशन करेगा। विज्ञान में उत्कृष्ट योगदान के लिए जो है ये अवार्ड मिलेगा आपको, Shanti Swarup Bhatnagar award. Answer is B option is the correct answer, B option. Ji hmm science field में मिलता है बिल्कुल। यूनियन मिनिस्टर ऑफ हेल्थ और साइंस एंड टेक के जो मिनिस्टर हैं हमारे हर्षवर्धन, उन्होंने ये दिया था। शांति स्वरूप जी को क्या बोला जाता है? Father of research laboratory word use किया जाता है। ये पहले डायरेक्टर जनरल थे आपके सी एस I R के, तभी मैंने आपको बताया कि सी एस I R ही इसको कॉन्स्टिट्यूट करवाती है। ये जो है पहले यू जी सी के भी चेयरपर्सन थे, इनको पद्म भूषण मिला था 1954 में, और ये शांति स्वरूप भटनागर अवार्ड जो है साइंस एंड टेक्नोलॉजी फील्ड के लिए ही इसको कॉन्स्टिट्यूट किया गया है। तो दिस इज इंपॉर्टेंट वन। अगला बताइए, शक इरा, शक इरा, शक युग जो है ये स्टार्ट कब से हुआ था? शक इरा जो है स्टार्ट कब से हुआ था? तो ये स्टार्ट हुआ था 78 एडी में, 78 एडी में स्टार्ट किया गया था ये। और किसने स्टार्ट किया था आपको बताया हुआ है बहुत बार, कनिष्क ने किया था। मैं आपको देखता हूं पिक्चर है, बाद में देखते हैं। चलो, कनिष्क ने किया था। ये कनिष्क कौन है जिनको आप दूसरा अशोक भी कहते हैं? ये कनिष्क दूसरा अशोक इसीलिए कहते हैं क्योंकि बुद्ध धर्म का प्रचार किया था इन्होंने जापान, कोरिया, चाइना वगैरह देशों में। कनिष्क का जो टाइम है ये सिल्क रूट को भी कंट्रोल करता है। सिल्क रूट जो है आपका इंडिया और चाइना के बीच में एक आपका बाउंड्री बनाता है, बाउंड्री इन द सेंस कि वहां से ट्रेड होता था सिल्क रूट से। तो और दूसरी बात करते हैं कनिष्क की। कनिष्क ने फोर्थ बुद्धिस्ट काउंसिल करवाई थी, कहां पे? कश्मीर के अंदर। कश्मीर में जब करवाई थी तो उसमें चेयरपर्सन थे वासुमित्र और डिप्टी चेयरपर्सन थे अश्वघोष, जहां पे आपका बुद्धिज्म जो है हीनयान और महायान में डिवाइड हो गया था। ये भी आपको ध्यान रखना है। शक इरा यानी कि अगेन कनिष्क के ऊपर बात करते हैं। कनिष्क के टाइम पे दो स्कूल ऑफ आर्ट्स बड़े फेमस थे, मथुरा स्कूल ऑफ आर्ट्स और आपका गंधार स्कूल ऑफ आर्ट्स बड़ा फेमस था। Very very important question, clear. Mathura school of arts और गंधार स्कूल ऑफ आर्ट्स जो है बहुत ज्यादा फेमस था यहाँ पे। क्लियर हो गया आप लोगों को जी, ठीक है। अब गंधार स्कूल ऑफ आर्ट्स में और मथुरा स्कूल ऑफ आर्ट्स में मेन डिफरेंस क्या आता है? मथुरा स्कूल ऑफ आर्ट्स में जब भी आपका नाकाशी करते हैं, आ, आ, मतलब कोई भी आपकी मूर्ति वगैरह बनाई जाती है तो वो हमेशा रेड सैंडस्टोन में बनाई जाती है, रेड सैंडस्टोन में बनाई जाती है। This is a main point जो आपका एग्जाम्पल पूछा जाता है पेपर में आपको, headless statue of Kanishka, headless statue of Kanishka जो है वो किस स्कूल ऑफ आर्ट्स में बना है? मथुरा स्कूल ऑफ आर्ट्स में बना है। गंधार स्कूल ऑफ आर्ट्स की अगर हम बात करते हैं, गंधार स्कूल ऑफ आर्ट्स की अगर हम बात करते हैं तो इसमें क्या होता है, मस्कुलर बॉडी वगैरह बनाई जाती थी और ये ग्रीक लोग लेके आए थे हमारे देश में। तो this is very important part. Clear हो गया आप लोगों को जी। तो आंसर इसमें क्या बनने वाला है आपका? बी ऑप्शन बनेगा correct answer. 78 AD is the correct answer, 78 AD। ये हो गया जी आपका कनिष्क के बारे में, ठीक है। यस, चलते हैं जी आगे। यहाँ पे देखिए जी हमारा इंडियन नेशनल कैलेंडर है और ये जो है जॉर्जियन कैलेंडर के ऊपर बेस्ड है आपका जॉर्जियन कैलेंडर। अब यहाँ पे आपसे पूछा जाता है कि हमारा पहला मंथ कौन सा होता है, तो Chaitra is the first month जो आपका इस कैलेंडर के अकॉर्डिंग, नेशनल कैलेंडर के अकॉर्डिंग। और पहला दिन कौन सा होता है आपका? मार्च 22, 22 मार्च को, क्योंकि हमने ये जो कैलेंडर है अपनाया कब था? 22 जनवरी 1957 में अपनाया था, तो इसीलिए चैत्र को पहला मंथ हमने घोषित कर दिया था 57 के अंदर। और दूसरी बात अगर आपसे पूछा जाए कि अगर उस साल जो है लीप ईयर हो, अगर उस साल लीप ईयर हो तो ये 22 जनवरी नहीं 22 मार्च है। तो अगर बात पूछी जाए लीप ईयर की, तो लीप ईयर हो उस साल तो आपका 21 मार्च जो है आपका पहला दिवस बन जाएगा, पहला दिन 21 मार्च बन जाएगा, क्योंकि एक दिन बढ़ जाएगा तो पीछे से एक दिन कम हो जाएगा। 21 March is the correct answer जिस साल लीप ईयर होगा, और नॉर्मल में आपका 22 मार्च 1957 में। समझ आया तुम्हें? तो these are very important facts जो आपको पता होने चाहिए कैलेंडर के अकॉर्डिंग। ये क्वेश्चन आपके लिए है, ये क्वेश्चन जो है आपका होमवर्क है, क्योंकि मैं कभी-कभी आपको क्वेश्चन दे देता हूँ होमवर्क के लिए भी कि हाँ भाई आप थोड़ा सा दिमाग अपना भी लगाओ, ठीक है। तो ये जो है दिमाग थोड़ा सा लगाओ अपना, और इसका आंसर जो है आप आंसर भी दे सकते हो, और नोट डाउन कर लेना, गूगल करना, आता है तो अच्छी बात है इस क्वेश्चन का आंसर, ठीक है। चलिए जी, ये आपको मैं पिक्चर दिखा देता हूँ, थोड़ा सा आपको आइडिया लग जाएगा। चलिए अगला देखिए जी, by what name is Ganga known in the Bangladesh? Bangladesh के अंदर जो है गंगा किस नाम से जानते हैं, जल्दी जल्दी बताओ जी। देखिए क्या होता है, पहले तो गंगा को बोलते हैं हम पद्मा रिवर, आंसर इसमें ए ओ बनेगा। गंगा रिवर जो है ये किसके साथ मिलती है? ब्रह्मपुत्रा के साथ, और बांग्लादेश में ब्रह्मपुत्रा को बोलते हैं जमुना। ये दोनों गंगा और ब्रह्मपुत्रा मिलती है, डेल्टा बनाते हैं, मैंने आपको बताया था। लेकिन पद्मा और यमुना रिवर बनके ये क्या बनाते हैं, एक रिवर that is मेघना, जो कहां पे बनती है आपकी बांग्लादेश में। ध्यान रखना, ये क्वेश्चन आते हैं पेपर में, मैंने ऑलरेडी आपको बताया हुआ है कि गंगा और ब्रह्मपुत्रा बनता है, डेल्टा बनता है सुंदरबन डेल्टा। लेकिन गंगा रिवर को बांग्लादेश में पद्मा बोलते हैं, और ब्रह्मपुत्रा को क्या बोलते हैं, यमुना। और यमुना जो है दोनों पद्मा और यमुना मिलते हैं तो मेघना रिवर बन जाती है। पहले तो ये ध्यान रखो, आंसर इसमें क्या बनेगा आपका, ए ऑप्शन बनेगा। बहुत सारे फैक्ट और हैं, इतना अगर आपको क्लियर हो गया है फिर चलते हैं आगे।
देखिए जी, अब क्वेश्चन गंगा के ऊपर स्टार्ट करते हैं। गंगा एक्चुअली है क्या? गंगा कहते हैं गंगोत्री ग्लेशियर से स्टार्ट होती है। कहाँ से स्टार्ट होती है? एक्चुअली ये स्टार्ट होती है देवप्रयाग से, जहां पे आपकी भागीरथी और अलकनंदा जो है मिलते हैं देवप्रयाग में, और वहां से स्टार्ट होती है आपकी गंगा। और गंगा रिवर की जो लंबाई है वो है 2525 किलोमीटर, जो हमारी इंडिया की सबसे बड़ी रिवर है आपकी गंगा रिवर, और सेक्रेड रिवर है हमारी, पवित्र पवित्र नदी है। पवित्र तो सारी हैं लेकिन गंगा को सबसे ज़्यादा माना जाता है। और गंगा जो है आपकी स्टार्ट कहाँ से होती है? उत्तराखंड से, फिर जाती है यूपी में, फिर जाती है बिहार में, फिर जाती है झारखंड में, और फिर जाती है आपके वेस्ट बंगाल में। और वेस्ट बंगाल में तो आपको मैंने बता ही दिया कि वहाँ पे जो है ब्रह्मपुत्रा के साथ मिलकर सुंदरबन डेल्टा बनाती है। पहला क्वेश्चन तो ये हो गया। दूसरा आ जाओ यहाँ पे आपका बांग्लादेश के ऊपर। बांग्लादेश की जो कैपिटल है वो क्या है? ढाका। करेंसी क्या है? टका। बांग्लादेश आज़ाद कब करवाया था? 1971 में आज़ाद करवाया था, जब इंडिया और पाकिस्तान की वॉर हुई थी। क्लियर हो गया आप लोगों को जी। और यहाँ पे जो है नुब्रा, नुब्रा वैली है आपके देश के अंदर, नुब्रा वैली ये कहाँ पे है? जम्मू कश्मीर में। जम्मू कश्मीर के नदर्न साइड के ऊपर है, नॉर्थ साइड के ऊपर देखने को आपको मिलती है। क्लियर हो गया आप लोगों को जी। आंसर इसमें ए ऑप्शन बनेगा, करेक्ट आंसर बनेगा। This is important one ji. Answer इसमें वन ऑप्शन बनेगा, that is Padma is the correct answer. यहाँ पे देखो ये है मेघना रिवर बन गई, और यहाँ पे क्या है आपकी ब्रह्मपुत्र आ रही है, जो जिसे हम क्या कहते हैं यमुना रिवर कहते हैं, और जो दूसरी किधर से आ रही है ये है पद्मा, ये है पद्मा, ठीक है। यहाँ पे मिलते हैं ये यमुना और ये मिलते हैं पद्मा, मेघना रिवर बन जाती है बांग्लादेश के अंदर। तो this is very important part. चलिए जी अगला देखिए, सरस्वती सम्मान जो है ये किस फील्ड में दिया जाता है? यस, कौन करवाता है ये भी बताइए जी। सरस्वती सम्मान में जो अवार्ड है वो है पंद्रह लाख रुपए का। के के बिरला फाउंडेशन करवाती है, के के बिरला फाउंडेशन, जिसे आप व्यास सम्मान के नाम से भी जानते हैं। अब बताइए जी सरस्वती सम्मान जो है ये कौन देता है? मतलब के के बिरला फाउंडेशन देती है, कृष्ण कुमार बिरला। अब ये देखिए जी किस फील्ड में देते हैं, बिल्कुल लिटरेचर की फील्ड में देते हैं। आंसर इसमें क्या बनेगा आपका? ए ऑप्शन बनेगा, साहित्य के फील्ड में दिया जाता है जी, बिल्कुल आंसर इसमें ए ऑप्शन बनेगा, करेक्ट आंसर बनेगा ए ऑप्शन। अगला देखिए, पार्लियामेंट के बीच में सेशन होता है, सेशन तीन है, बजट, मानसून एंड विंटर। अब दो सेशन के बीच में मैक्सिमम गैप कितना हो सकता है? मैक्सिमम गैप is six month, छह महीने हो सकता है, ठीक है। छह महीने के ऊपर ना पेपर में बहुत सारे क्वेश्चन आते हैं। एक तो सेशन, दो सेशन में गैप कितना हो सकता है? छह महीने। एक बिल की लाइफ कितनी होती है? छह महीने। एक राष्ट्रपति जो होता है उसको छह महीने के अंदर अंदर मिलना जरूरी होता है, क्योंकि राष्ट्रपति के दोनों मिलने के अंदर जो है छह महीने के गैप ज्यादा से ज्यादा नहीं होना चाहिए, छह महीने से ज्यादा गैप नहीं होना चाहिए जब भी वो पार्लियामेंट को मिलेंगे। तो ऑब्वियसली बात है सेशन की बात होगी, क्योंकि पार्लियामेंट मैक्सिमम प्रेसिडेंट जो आते हैं वो सेशन में ही आते हैं, तो इसीलिए हम कह देते हैं कि छह महीने का गैप मैक्सिमम हो सकता है, अदरवाइज नहीं।
तो आंसर इसमें क्या बनेगा जी? आपका बी ऑप्शन बनेगा, करेक्ट आंसर बनेगा। एक इंटरेस्टिंग फैक्ट आपको कुछ और बता देते हैं जो पेपर में आते हैं। एक मनी बिल की लाइफ कितनी होती है? चौदह दिन। लाइफ का मतलब क्या है कि चौदह दिन के अंदर अंदर पास करना जरूरी होता है। एक क्वेश्चन आपको और पूछा जाता है कि हाँ, अगर कोई पर्सन लगातार, कोई एमपी लगातार कितने दिन अगर एब्सेंट होता है तो उसको उसकी सीट से वेकेंट कर दिया जाता है, उसको हटा दिया जाता है। अगर कोई पर्सन जो है, एमपी की बात कर रहा हूं मैं, साठ दिन लगातार वो पार्लियामेंट में, संसद में नहीं आता, ना लोकसभा में ना राज्यसभा में, जो भी आपका रिस्पेक्टिव हाउस है, तो उसकी सीट वेकेंट हो जाती है साठ दिन। और अगर आप कोई बाहर से कोई पर्सन पार्लियामेंट में चला जाए तो उसके ऊपर फाइन कितना होता है? रुपये फाइव हंड्रेड। ये है तो बेकार से क्वेश्चन, पता नहीं कभी कभी आ जाते हैं बेकार, जब फिर जब कहते हैं कि अपना दिन बेकार हो तो ये बेकार क्वेश्चन भी आपको इतने टफ लगते हैं, ठीक है। तो भाई पढ़ लेना ये क्वेश्चन, तो बस पता होना चाहिए आपको। अगला देखिए, chairman of Rajya Sabha is, Rajya Sabha का जो चेयरमैन होता है वो क्या है? आपको पता है कि ex officio chairman of Rajya Sabha कौन होते हैं? आपके राज्यसभा के एक्स ऑफिशियो चेयरमैन होते हैं vice president. Vice president is the correct answer. समझ आया? अब क्वेश्चन यहाँ पे है इलेक्शन के ऊपर है और बाद में टिक करेंगे इसको। पहले तो हम देखते हैं कि आपके जो वाइस प्रेसिडेंट है वो कैसे होते हैं, कौन इलेक्ट करता है। पहली बात तो वाइस प्रेसिडेंट को वाइस प्रेसिडेंट की तरह इलेक्ट किया जाता है और इसको जो इलेक्ट करते हैं, इसमें इलेक्ट करते हैं all the member of all the member of parliament. अब इसमें आपको पेपर में ना वर्ड तोड़ के डाल सकता है, इसमें आपको पेपर में वर्ड तोड़ के डाल सकता है। कैसे? ऑल की जगह के ऊपर आपको दो वर्ड से डाल सकता है, इलेक्टेड प्लस नॉमिनेटेड। समझ आया? इलेक्टेड प्लस नॉमिनेटेड मेंबर किसके? पार्लियामेंट के। अब पार्लियामेंट में कौन हो सकता है? आपके पता ही यार, मेंबर ऑफ पार्लियामेंट दो जगह पे बैठ सकते हैं, लोकसभा और राज्यसभा। समझ आया? यानी कि elected member of Lok Sabha, elected member of Rajya Sabha, nominated member of Lok Sabha, nominated member of Rajya Sabha. अब तो नॉमिनेटेड है ही नहीं, एंग्लो इंडियंस वगैरह हटा दिए गए हैं, तो ये ध्यान रखना है आपको। तो अब यहाँ पे आंसर टिक कीजिए कि क्या आंसर बनेगा। Elected by the member of Rajya Sabha, बताओ, nominated by the president, elected by the member of both house of the parliament, elected parliament and state legislature jointly. जल्दी आंसर बताइए इसका क्या आंसर बनेगा जी। तो आंसर इसमें क्या बनेगा आपका? Elected by the member of the both houses of the parliament. Answer इसमें क्या बनेगा जी आपका? सी ऑप्शन बनेगा। अब यहां पे इन्होंने पहले बोथ हाउसेस का मतलब लोकसभा राज्यसभा की बात कर दी, मेंबर वर्ड लिख के इन्होंने बता दिया कि यहाँ पे नॉमिनेटेड भी आ रहे हैं और आपके जो है इलेक्टेड भी आ रहे हैं, नॉमिनेटेड भी आ रहे हैं। राज्यसभा का जो चेयरमैन होता है आपका chairman of Rajya Sabha, ex officio chairman होता है राज्यसभा का। राज्यसभा की जो पावर होती है ना वो एक या दो केस में बड़ी इंपॉर्टेंट है जो आपको पता होनी चाहिए। राज्यसभा की जो पावर होती है वो ऑल इंडिया सर्विसेज के लिए बड़ी इंपॉर्टेंट है, ऑल इंडिया सर्विसेज के लिए, अखिल भारतीय सेवाएं, जो आर्टिकल 312 में लिखा गया है। कल को अगर आपने ऑल इंडिया सर्विसेज कोई भी बनानी है, कोई भी आपको क्रिएट करना है कि ऑल इंडिया सर्विसेज के ऊपर एग्जाम हो, जैसे आपका यूपीएससी का एग्जाम होता है, कल को कोई और पोस्ट तैयार करते हैं, जब सर्विस हम बनाते हैं ऐसी, तो उसमें जो बिल उठता है पहली बार वो राज्यसभा से आएगा, फिर लोकसभा, फिर पार्लियामेंट, वो तो बात की बात है, लेकिन बिल उठेगा कहां से? राज्यसभा से। This is very important. अगर कंट्री को लगे, अगर कंट्री को लगे, राज्यसभा को लगे कि स्टेट लिस्ट में जाके कोई कानून बनाना है जो हमारे देश के लिए इंपॉर्टेंट है, इमरजेंसी के लिए जरूरी है, तो राज्यसभा कभी भी कानून बना सकती है, किसी भी चीज के ऊपर कानून बना सकती है। समझ आया? और दूसरी बात करते हैं यहाँ पे ऑल इंडिया सर्विसेज की। ऑल इंडिया सर्विसेज में तीन सर्विसेज आती हैं आपकी, आईएएस, आईपीएस और IFS। IFS here is the forest, not foreign, forest service होती है यहाँ पे। क्लियर? और who is the father of all India services? All India services के जनक कौन है? वल्लभ भाई पटेल हैं। अगर आपसे पूछा civil services, father of civil services, तो लॉर्ड कॉर्नवालिस, तो लॉर्ड कॉर्नवालिस आएंगे। समझ आया? राज्यसभा का जो सीटें हैं, राज्यसभा की जो सीटें हैं वो कौन से स्केड्यूल में लिखी गई हैं? वो लिखी गई हैं फोर्थ स्केड्यूल के अंदर, चौथे चौथी अनुसूची के अंदर लिखी गई हैं। राज्यसभा का जो आर्टिकल नंबर है वो है अस्सी, अस्सी नंबर आर्टिकल है, देखने को मिलता है। सो दैट्स इट, आंसर इसमें सी ऑप्शन बनेगा, करेक्ट आंसर बनेगा जी। C option is the correct answer, C option. अगला बताओ, Nuclear fission is caused by the impact of, परमाणु विखंडन जो है किसके प्रभाव से होता है? परमाणु विखंडन किसके प्रभाव से होता है? जल्दी से जल्दी बताइए, ये कौन सा प्रभाव है, किसका प्रभाव पड़ता है? पहले तो फिजन की बात करते हैं, किसी चीज का टूटना। अब ये हमेशा जब भी फिजन होती है, टूटता है, वो आपका न्यूट्रॉन के कारण देखने को आपको मिलता है। पहले मैं आपको दिखाता है दिखाता हूं, फिर हम इसको आगे डिस्कस करेंगे। ये एक न्यूट्रॉन आता है, यूरेनियम को तोड़ता है और ये अनस्टेबल न्यूक्लियस बनाता है, एनर्जी वगैरह निकलती है, जिसमें आपका क्रिप्टॉन और आपका बेरियम निकलता है। पेपर में ये क्वेश्चन भी पूछे जाते हैं कि जब यूरेनियम टूटता है तो किस किस में कन्वर्ट होता है, बेरियम और क्रिप्टन में कन्वर्ट होता है। यूरेनियम के ऊपर मेरे दिमाग में दो क्वेश्चन आते हैं, एक तो इसकी ओर क्या है, पिच ब्लैंड है, और पिच ब्लैंड किसकी ओर है, थोरियम की ओर है। समझ आया? और हाँ, आपका जो यूरेनियम है सबसे ज़्यादा वर्ल्ड वाइड कहाँ पे ज़्यादा है, कजाकिस्तान में। थोरियम हमारे इंडिया में कहाँ पे है, monazite sand of monazite sand of Kerala के अंदर देखने को आपको मिलता है। केरल को आप स्पाइस सिटी भी कहते हैं, केरल को स्पाइस सिटी के नाम से जानते हैं, और यहाँ पे रबड़ भी प्रोडक्शन बहुत ज़्यादा होती है। रबड़ हमारे वर्ल्ड वाइड कहाँ पे है, थाईलैंड में। और नेचुरल रबड़ को स्ट्रॉन्ग बनाने के लिए कौन सा प्रोसेस यूज़ किया जाता है, वल्कनाइजेशन ऑफ रबड़ यूज किया जाता है, जिसमें हम सल्फर को डालते हैं और रबड़ को स्ट्रॉन्ग बना लिया जाता है। समझ आया? Barium is again very important. Barium जो है, बेरियम हम एज ए फूड भी यूज करते हैं, बेरियम सल्फेट।
ये कब यूज करते हैं? जब किसी पर्सन को एंडोस्कोपी करनी होती है। अब what is the meaning of endoscopy? Endoscopy का मतलब होता है एक पाइप से ना आपके माउथ के अंदर डालते हैं ताकि इंटरनल बॉडी पार्ट्स चेक किए जा सकें। तब एक दवाई दी जाती है, वो होती है barium sulphate. This is very important. और क्या करता है कि जब आपकी एक्सरे डाली जाती है ना तो वो ब्लड जो आपका जो ब्लैकिश पार्ट आता है वो खत्म हो जाता है, यानी कि एक्सरे को ट्रांसपेरेंट कर देता है, एक्सरे के लिए ट्रांसपेरेंट कर देता है और पूरे पूरा स्ट्रक्चर आता है आपका बॉडी का इंटरनली। क्लियर? ये है आपका क्वेश्चन। अब आ जाओ यहाँ पे, तो ये न्यूट्रॉन वाला कॉन्सेप्ट हो गया। अब बात करते हैं न्यूट्रॉन को डिस्कवर किसने किया था? ये किसने किया था? That is Chadwick ने, ठीक है। इलेक्ट्रॉन को जे जे थॉम्सन, प्रोटॉन को गोल्डस्टीन ने, लेकिन प्रोटॉन का नाम किसने दिया था? रदरफोर्ड ने दिया था। ये भी आपको ध्यान रखना है, ठीक है। कंट्रोल्ड न्यूक्लियर फिजन दो टाइप की होती है, एक होती है अनकंट्रोल्ड, एक होती है कंट्रोल्ड। कंट्रोल्ड का मतलब क्या है? जहां पे हमने न्यूट्रॉन को कंट्रोल कर लिया, क्योंकि जब एक न्यूट्रॉन निकलेगा आगे तीन निकलेंगे, तीन के नौ निकलेंगे, नौ के आपके सत्ताईस निकलेंगे, मल्टीप्लाई बाय थ्री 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 होता जाएगा। समझ आया? अब क्वेश्चन ये है कि अगर हम बात करते हैं कंट्रोल्ड की, कंट्रोल्ड फिजन रिएक्शन की, तो कहां पे होगा? न्यूक्लियर रिएक्टर के अंदर होता है। समझ आया? बहुत सारी चीजें हैं, मॉडरेटर है, ग्रेफाइट है, वहां पे हैवी वाटर है, कूलेंट अगेन वाटर है, हैवी वाटर है, और आपकी रॉड्स हैं वहाँ पे, बेरियम और कैडमियम रॉड्स हैं जो आपको प्रोटेक्ट करके रखती हैं, न्यूट्रॉन्स को आगे निकलने नहीं देती, तो ये आपके कंट्रोल होती हैं। एक होती है अनकंट्रोल्ड। अनकंट्रोल्ड किस में होगी? आपके एटम बॉम्ब में, परमाणु बम में। समझ आया? और आपने जो देखा था कहाँ पे? हिरोशिमा और नागासाकी। हिरोशिमा में 6 अगस्त 1945 को, नागासाकी में 9 अगस्त 1945 को। <clears throat> और जो हिरोशिमा वाला बम था वो था लिटिल बॉय, नागासाकी वाला था फैट मैन। किसने फेंका था ये बम? ये किसने फेंका था? यूएस ने फेंका था। किसके ऊपर? जापान पे। रीजन क्या था? What was the reason, क्यों फेंका था यूएस ने जापान के ऊपर? जापान जीतता चला जा रहा था, आपको पता है सेकंड वर्ल्ड वॉर में, लेकिन इसने गलती क्या कर दी यूएस की, 1941 में यूएस के पर्ल हार्बर के ऊपर जो है इन्होंने अटैक कर दिया। और ये पर्ल हार्बर क्या है? यूएस का नेवल बेस है, जहां ये तो बर्दाश्त नहीं कर पाते कि कोई किसी की नजर भी आ गई, पर्ल हार्बर के ऊपर किसी ने नजर रख ली, तो बस फिर तो क्या करना था, इन्होंने बदला लेना था, बदला ले लिया फिर इन्होंने, ठीक है, बम फेंक दिए इन्होंने, little boy and fat man. तो इस तरीके से सारा कॉन्सेप्ट देखने को आपको मिला था। समझ आया आप लोगों को जी? अगला आंसर बताइए। लोहगढ़ का फोर्ट जो है किसने बनाया था? लोहगढ़ फोर्ट <clears throat> जी, लोहगढ़ फोर्ट जो है ये राजस्थान में है, भरतपुर में।
ठीक है। और ये किसने बनाया था? सूरजमल जी ने बनाया था, सूरजमल जी ने। तो आंसर इसमें क्या बनेगा? डी ऑप्शन बनेगा correct answer. D option is the right answer. समझ आया? डी ऑप्शन जी। अब यहां पे कंफ्यूज मत होना, यहां पे लिखा उसने फोर्ट ऑफ लोहगढ़। अगर आपसे पूछा लोहगढ़ साहिब फोर्ट, ध्यान से समझना, अगर आपसे पूछा लोहगढ़ साहिब फोर्ट, यहां पे लिखा है फोर्ट ऑफ लोहगढ़, यहां पे लिखता लोहगढ़ साहिब फोर्ट, तो ये किसने बनवाया था? भाई लखी सिंह, भाई भाई लखी सिंह बंजारा, इन्होंने बनाया था। और इस लोहगढ़ साहिब की, लोहगढ़ साहिब फोर्ट को कैपिटल किसने बनाया था? बंदा बहादुर ने बनाया था, ये ध्यान रखना। बंदा बहादुर जो है किसके अंतर्गत था? गुरु गोबिंद सिंह जी के अंतर्गत था, क्योंकि गुरु गोबिंद सिंह जी भी प्रॉपर लड़ाइयां लड़ी हैं उन्होंने मुगलों के साथ, ठीक है। तो उनकी लड़ाइयां आगे कंटिन्यू, जब इनकी डेथ हो गई थी, गुरु गोबिंद सिंह जी की डेथ हो गई थी, उसके बाद कंटिन्यू कौन करके लेके चला गया था? अगेन बंदा बहादुर कंटिन्यू किया था, क्योंकि आपको पता है कि ये जो गुरु गोबिंद सिंह जी के बेटे थे साहिबजादे जिसे हम कहते हैं, उनको मार दिया गया था, तो फिर आगे तो प्रॉपर तरीके से लड़ाइयां आगे चलती ही गई थी और बंदा बहादुर ने जो है वो लड़ाइयां आगे कंटिन्यू करी थी। समझ आया आप लोगों को? तो आंसर इसमें क्या बनने वाला है आपका जी? तो आंसर इसमें क्या बनेगा जी? डी ऑप्शन बनेगा right answer, D option. Ranjit Singh ji के बारे में अभी आज के क्वेश्चन में हमने डिस्कस भी किया था। तो ये है सूरजमल राजा चूरामन, ये आपका जो है फोर्ट है, लोहगढ़ फोर्ट, भरतपुर, राजस्थान। अगला बताओ, Asiatic Society was establish in Calcutta by. Asiatic Society जो है बंगाल के अंदर स्थापित करी गई थी, कैलकाटा के अंदर, सर विलियम जॉन्स ने करी थी। आंसर इसमें क्या बनेगा आपका? बी ऑप्शन बनेगा right answer, William Jones. William Jones को कंफ्यूज नहीं करना चार्ल्स विल्किन के साथ। जॉन्स और विल्किन, ये चार्ल्स विल्किन वो पर्सन है जिन्होंने भगवत गीता को इंग्लिश में ट्रांसलेट किया था। समझ आया? आंसर इसमें क्या बनेगा आपका? बी ऑप्शन बनेगा। क्लियर? मैकॉले की अगर मैं बात करता हूं, Macaulay is the father of English education in India. Father of English education Macaulay को बोला जाता है। 1835 में हमारी इंग्लिश एजुकेशन देश में आई थी, लगी थी, और लगाने वाले पर्सन, इंट्रोड्यूस करने वाले पर्सन थे विलियम बेंटिक। विलियम बेंटिक ने किसकी रिकमेंडेशन से किया था? मैकॉले की। That's why Macaulay is called आपका father of English education in India. और अगर आपसे पूछा इंट्रोड्यूस 1835, लेकिन एक आपका एक्ट भी आया था 1813 का एक्ट, चार्टर एक्ट ऑफ 1813, जहां पे इंग्लिश एजुकेशन के ऊपर एक लाख रुपया खर्च करने की यहां पे बात करी गई थी। तो this is again very very important. Raja Ram Mohan Roy ji वो पर्सन है जिन्होंने इंग्लिश को इंग्लिश को सपोर्ट किया था, एंग्लिसिस्ट थे ये। और राजा राम मोहन राय जी जो हैं ब्रह्मो समाज से बिलोंग करते हैं, 1828 में बना था। राजा टाइटल इनको दिया था किसने? आ, राजा टाइटल दिया था अकबर सेकंड ने।
जब इनको लंदन भेजा गया था, अकबर सेकंड ने लंदन भेजा था। राजा राममोहन राय जी को हम मॉडर्न मैन ऑफ इंडिया कहते हैं। क्यों कहते हैं? क्योंकि जवाहरलाल नेहरू जी ने इनको बोला था, क्योंकि जो सती प्रथा इन्होंने खत्म करवाई थी हमारे देश में अठारह सौ उनतीस में, और जो है खर करी किसने थी? विलियम बेंटिक ने करी थी, लेकिन सबसे बड़ा योगदान राजा राम मोहन राय जी का था। जवाहरलाल नेहरू जी ने इनको modern man modern man of India बोला डिस्कवरी ऑफ इंडिया, भारत की खोज पुस्तक में। और राजा राम मोहन राय जी को हम और क्या कहते हैं? Father of Indian Renaissance. Father of Indian Renaissance भी वर्ड यूज किया जाता है। What is the meaning of Indian Renaissance? Renaissance मतलब रीबर्थ, पुनर्जन्म। हमारे भारत सोसाइटी के पुनर्जन्म के दाता पिता कौन है? ये है राजा राम मोहन राय। समझ आया आप लोगों को? आंसर इसमें बी बनेगा। Warren Hastings, you know, Warren Hasting जो है आपका रेगुलेटिंग एक्ट 1773 जो जिन्होंने स्टार्ट किया था, और इसके अंदर ड्यूल गवर्नमेंट को खत्म किया गया था, और आपका जो है सुप्रीम कोर्ट जिसे फेडरल कोर्ट कहते थे वो कैलकाटा में बनाई गई थी। So this is very important part. Clear हो गया आप लोगों को जी? चलिए जी, आंसर इसमें बी ऑप्शन बनेगा। William Jones is the correct answer, William Jones. अगला देखिए, अगला आंसर बताइए फटाफट, ये भी बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। कौन से ऐसे राजा थे जिन्होंने बोला था कि मुस्लिम्स को बोला था कि आप इस्लामिक फेथ को आप कर सकते हो, प्रचार कर सकते हो इस्लामिक फेथ का? जी, इस्लामिक फेथ का प्रचार कर सकते हो, किसने बोला था? जल्दी से जल्दी बताइए। हम्म जी जी जी, ये है आपके राष्ट्रकूट। आंसर इसमें क्या बनेगा आपका? Rashtrakuta is the correct answer. Rashtrakuta में जो राजा थे, एक थे अमोघ वर्षा, अमोघ वर्षा, ठीक है। ये अमोघ वर्षा वो पर्सन है जिन्होंने पहली बात तो राष्ट्रकूट की कैपिटल बनाई थी मान्यखेता। ये क्वेश्चन बड़े इंपॉर्टेंट हैं, लगते आपको बड़े सिंपल से हैं, लेकिन ये क्वेश्चन मतलब बड़े स्ट्रेटेजिकली बड़े इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होते हैं जो पेपर में आते हैं, फिर आप गड़बड़ कर देते हो। अमोघ वर्षा ने बनाई थी कैपिटल मान्यखेता। अमोघ वर्षा जो है, ऑल दो ये जैन है, जैन धर्म से बिलोंग करते हैं, लेकिन इन्होंने दूसरे धर्मों को भी बोला था कि आप प्रीच करो, कोई दिक्कत नहीं है। तो ये अमोघ वर्षा थे मेनली पर्सन जिन्होंने राष्ट्रकूट वंश के अंदर बोला था कि कोई भी धर्म को आप प्रचार कर सकते हो, और मुस्लिम फेथ जो है राष्ट्रकूट के टाइम पे जो है सबसे आगे बढ़ा था। और इन्होंने ही जो है आपके एलोरा, एलोरा जो है केव्स बनाई थी जो आपके शिव भगवान के लिए बड़ी समर्पित है, और वहां पे त्रिमूर्ति है, त्रिमूर्ति है जिसमें शिव भगवान की त्रिमूर्ति है, थ्री फेस है, बनाने वाला क्रिएटर, बचाने वाला प्रिजर्वर और खत्म करने वाला डिस्ट्रॉयर। तीन फेस हैं और तीनों के मतलब हैं वहां पे। समझ आया? और उसके बाद कहते हैं पाल वंश की बात। पाल वंश वो राजा हैं जो जिन्होंने बुद्ध धर्म को, अगर हम बात करें कि बुद्ध धर्म लास्ट में किसने फैलाया था, लास्ट किंगडम कौन सी थी, दैट वाज पाल, पाल वंश थे। तो इस क्वेश्चन का जो आंसर बनेगा आपका yes D option, Rashtrakuta is the correct answer, Rashtrakuta. अगला बताओ, ये क्वेश्चन आपका दिमाग खराब करेगा।
ये क्वेश्चन दिमाग खराब करेगा थोड़ा सा, क्योंकि ऐसे नहीं देख के भाग मत जाना, पढ़ना थोड़ा सा क्या होगा। When antibody extracted from the other animals are injected into your body, what kind of immunity do you gain? मतलब क्या हुआ, दूसरे हमने किसी एनिमल से कुछ एंटीबॉडीज निकाली और आपकी बॉडी में डाल दी, उस चीज को हम क्या कहते हैं, उस चीज को हम क्या कहते हैं? ये क्वेश्चन मैं अभी करवाता हूं आपको, आपको एक पिक्चर दिखानी है। पहले क्वेश्चन आपने पढ़ लिया होगा अब तक तो, अब देखते हैं यहाँ पे बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। जब आप मदर मिल्क पीते हो, जब बच्चा है मदर मिल्क पी रहा है, तो उसके अंदर मिल्क के थ्रू, मिल्क के थ्रू जो इम्यूनिटी आ रही है वो कौन सी आ रही है? नेचुरल एक्वायर्ड पैसिव। ध्यान रखना, नेचुरल एक्वायर्ड पैसिव, पैसिव तरीके से आ रही है, नेचुरल आ रही है, समझ आया? दूसरा आ जाओ यहां पे, अगर हम किसी एनिमल से, एनिमल से एंटीबॉडीज निकाली, वो आपकी बॉडी के अंदर डाल दी, ये भी आर्टिफिशियल है, ये आर्टिफिशियल एक्वायर्ड पैसिव है, पैसिव तरीके से आर्टिफिशियली ले रहे हैं और हमारी बॉडी में जा रही है और पैसिव तरीके से जा रही है। This is important. Active कब होती है? एक्टिव यह होती है कि जैसे सपोज बीमार हो गए, अपने आप ही ठीक हो गए तुम, तो आपकी बॉडी ने रिस्पॉन्ड किया, तो that is called active immunity gain through the illness and recovery. बीमार हुए, ठीक हो गए अपने आप, तो that is called active immunity. दूसरा है अगर आप वैक्सीन लेते हो, लाइक फॉर एग्जांपल आपको इसमें क्वेश्चन ऐसे ही पूछा जा सकता है कि अगर आप कोविड नाइन्टीन है, कोविड नाइन्टीन के टाइम पे अब अगर आप वैक्सीन लेते हैं तो वो कौन सी इम्यूनिटी अगर आ रही है आपके पास, तो वो आती है आपकी एक्टिव। समझ आया? एक्टिव आर्टिफिशियली एक्वायर्ड, समझ आया तुम्हें? एक्टिव आर्टिफिशियली एक्वायर्ड, ये तभी कह रहा हूं थोड़ा सा ध्यान रखो ये क्वेश्चन क्या कह रहा है, समझ आया? एक्टिव आर्टिफिशियली एक्वायर्ड होती है ये, तो this is the active artificially acquired. Yes, answer इसमें ए ऑप्शन बनेगा, करेक्ट आंसर बनेगा। एक्टिव, सॉरी ये कौन सी है, एक सेकंड रुकिए, ये पैसिव है, ये पैसिव है, सॉरी ये एक सेकंड रुको, ये वाला बनेगा, दोबारा दिखाता हूं आपको। Passive artificially acquired, passive artificially acquired, ये वाला बी ऑप्शन बनेगा, करेक्ट आंसर बनेगा, बी ऑप्शन बनेगा, पैसिवली आर्टिफिशियली एक्वायर्ड। समझ आया जी? क्लियर हो गया जी आपको? चलिए अगला देखिए, सह्याद्रीज की सबसे ऊंची चोटी जो है वो कौन सी है? बिल्कुल इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जी, बिल्कुल इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये वाला। सह्याद्री जिसे हम क्या कहते हैं, वेस्टर्न घाट, पश्चिमी घाट कहा जाता है। और जो आपका यहाँ से ये पूरा का पूरा जो घाट है, ये this is called western Ghat, और इसकी सबसे ऊंची चोटी है आपकी Anamudi. Anamudi is the correct answer, Anamudi, this is very very important. Mahabaleshwar, Mahabaleshwar जो है आपका महाराष्ट्र में है, जहां से आपकी कृष्णा रिवर स्टार्ट होती है। कृष्णा रिवर गोदावरी रिवर के साथ डेल्टा बनाती है और बीच में कृष्णा और गोदावरी के बीच में चलती है आपकी कोलेरू लेक। कृष्णा रिवर के ऊपर आपका नागार्जुना सागर डैम देखने को मिलता है आंध्र प्रदेश में। गोदावरी के ऊपर दो डैम है आपके, पोलावरम प्रोजेक्ट जो लगता है, पोलावरम प्रोजेक्ट गोदावरी रिवर के ऊपर है, ये आपका आंध्र प्रदेश में है, और कालेश्वरम प्रोजेक्ट है जो आपका तेलंगाना के साथ संबंधित है। तो आंसर इसमें ए ऑप्शन बनेगा। क्लियर हो गया आप लोगों को जी। और उसके बाद लिखा हुआ है पुष्प, पुष्पगिरी। पुष्पगिरी जो है वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है आपकी कर्नाटक में, कर्नाटक में आपकी वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है। क्लियर हो गया। चलिए आंसर इसमें ए ऑप्शन बनेगा correct answer. Anamudi is the right answer, Anamudi. और अच्छा एक चीज आपको और बतानी है, यहाँ पे सबसे ज्यादा जो बारिश होती है वो यहाँ से टकरा के होती है, वो कौन सी? South west. South west monsoon जो है हमारे देश में सबसे ज़्यादा बारिश करती हैं और सबसे ज़्यादा बारिश वो करती हैं वेस्टर्न घाट के अंदर, क्योंकि यहाँ से पर्वत आते हैं और टकराती है। पर्वतों से टकरा के जो बारिश होती है उसे हम क्या कहते हैं, ओरोग्राफिक रेनफॉल। अगर आपसे पूछा कि हमारे इंडिया में सबसे ज़्यादा रेनफॉल कौन सी होती है तो भी आपका आंसर क्या बनेगा, ओरोग्राफिक रेनफॉल बनेगा। अगला बताइए, जो कोल है ये किस टाइम पे बने थे? ये क्वेश्चन आपको याद करना पड़ेगा। जो कोल बेल्ट है ये कब बनी थी आपकी? कार्बोनिफेरस पीरियड में, बस इतना याद रखिए, कार्बोनिफेरस। आंसर इसमें सी ऑप्शन बनेगा। कोल जो बनता है वो कौन सी रॉक से बनता है? चट्टानों से, सेडिमेंट्री रॉक से, ये ध्यान रखना, सेडिमेंट्री रॉक से। कोल, नेचुरल गैस वगैरह सेडिमेंट्री रॉक्स, अवसादी चट्टानों से हमें मिलते हैं। ये कोल की बात करते हैं तो कोल के लिए बहुत सारी माइंस हैं, जैसे कि फॉर एग्जांपल बोकारो। बोकारो कहाँ पे है? वेस्ट बंगाल में है, ठीक है। और रानीगंज, रानीगंज ये कहाँ पे है? झारखंड में। और एक है आपकी झरिया, झरिया गोल्डफील्ड, ये भी कहाँ पे है? झारखंड में। आंसर इसमें सी ऑप्शन बनेगा करेक्ट आंसर। कोल की चार वैरायटीज हैं, ए बी एल पी सी, मैंने बहुत बार आपको बताया है, एंथ्रासाइट, बिटुमिनस, लिग्नाइट और पीट। सबसे ज्यादा अच्छी वैरायटी जो है एंथ्रासाइट की है, सबसे हाईएस्ट वैरायटी, प्योर कार्बन सबसे ज्यादा, स्पेसिफिक हीट सबसे ज्यादा, और कम टेम्परेचर जो है आपका लगेगा इसको आग लगाने के लिए, धुआं नहीं प्रोड्यूस करेगा। और इसका उल्टा पीट, पीट सबसे जो है कार्बन कंटेंट कम, धुआं सबसे ज्यादा छोड़ेगा, लोएस्ट क्वालिटी का होता है। तो इस क्वेश्चन का आंसर बनेगा सी ऑप्शन बनेगा, कार्बोनिफेरस। चलिए जी अगला बताइए, Hmm the famous dash glacier is located at the Nubra valley. Nubra valley के अंदर जो है कौन सा ग्लेशियर देखने को मिलता है? Siachen. Siachen is the highest battle ground again, ठीक है, आंसर इसमें सी ऑप्शन बनेगा, करेक्ट आंसर बनेगा। बालतोरा की मैं बात करता हूं तो ये ग्लेशियर, यहाँ पे ग्लेशियर है बालतोरा, ठीक है, ग्लेशियर है। ये कहां पे देखने को मिलता है? कराकोरम रेंज में, कराकोरम रेंज गिलगित बाल्टिस्तान के पास, गिलगित पा, पाकिस्तान इलाके में, गिलगित बाल्टिस्तान पाकिस्तान में देखने को आपको मिलता है ये वाला, ठीक है। और कंचनजंगा जो है आपकी इंडिया की सबसे ऊंची चोटी है ये कंचनजंगा। तो भाई इसका आंसर क्या बनेगा आपका? सी ऑप्शन बनेगा। कंचनजंगा है कहाँ पे? That is in the Sikkim. तो आंसर इसमें क्या बनने वाला है जी आपका? ये है नुब्रा वैली, सियाचिन ग्लेशियर, और यहाँ पे गिलगित बाल्टिस्तान वाला पार्ट है, यहाँ पे आपका बालतोरो है, बालतोरो। कांग्रेस ने डिसाइड किया था स्वराज फंड का जो एक करोड़ रुपया इकट्ठा करना था, इसका रीजन क्या था? इसका रीजन क्या था? ये क्वेश्चन मैंने बहुत ढूंढा यार, बहुत ढूंढा है मैंने स्वराज फंड के ऊपर क्वेश्चन मैंने बहुत ढूंढा, क्योंकि दो लोग दो चीजें बोली जाती हैं, एक तो क्या कि उनकी मूर्त बनाने के लिए, और काफी बोलते हैं नॉन कॉपरेशन मूवमेंट को ऑर्गेनाइज करवाने के लिए। तो actually reason was to organise the non cooperation movement, असहयोग आंदोलन को जो है आपका फंड देने के लिए ये बात करी गई थी। तो आंसर इसमें क्या बनने वाला है आपका? ए ऑप्शन बनेगा correct answer. Organising the non cooperation movement, Swaraj fund किया गया था। और स्वराज की बात करता हूं तो स्वराज से बहुत सारे क्वेश्चन आते हैं। स्वराज वर्ड दिया किसने था? दयानंद सरस्वती जी ने दिया था। और स्वराज वर्ड आईएनसी में पहली बार यूज किया था 1906 कलकत्ता सेशन में। Swaraj is my birth right and I shall have it किसने बोला था? ये बोला था बाल गंगाधर तिलक जी ने। स्वराज पार्टी 1923, 1 जनवरी 1923, प्रेसिडेंट वाज सी आर दास, और मोतीलाल नेहरू जो थे आपके वाइस प्रेसिडेंट थे और जनरल सेक्रेटरी थे वहां पे। तो आंसर इसमें क्या बनने वाला है आपका? ए ऑप्शन बनेगा, करेक्ट आंसर बनेगा। समझ आया जी? A option. Non cooperation movement launch कब करी गई थी? 1 अगस्त 1920 को, और इसी दिन बाल गंगाधर तिलक जी की डेथ हुई थी। बाल गंगाधर तिलक जी को बोला जाता है फादर ऑफ इंडियन अनरेस्ट। ये किसने स्टेटमेंट दी थी? फादर ऑफ इंडियन अनरेस्ट मतलब भारत में असंतोष के जनक, क्योंकि असंतोष इसीलिए कहते हैं कि वो अंग्रेजों के अगेंस्ट थे, तो इसीलिए ऑब्वियसली बात है उनके लिए तो असंतोष ही हो गया ना। तो वैलेंटाइन शिरोल ने बोला था कि वैलेंटाइन शिरोल ने बोला था कि जब तक ये व्यक्ति है, लोकमान्य तिलक जी हैं, तो देश चुप नहीं रह सकता, मतलब ये कुछ ना कुछ एक्टिविटी होती रहेगी। और ये पूरे देश को इकट्ठा लेके चलते थे। महाराष्ट्र के अंदर जो आपका जो फेस्टिवल होता है गणेश फेस्टिवल और शिवाजी फेस्टिवल जो होते हैं, शिवाजी महाराज के बारे में बात कर रहा हूं मैं, शिवाजी फेस्टिवल होते हैं, तो वहां पे आपको पता है कि लोगों को बोलने की जरूरत नहीं पड़ती, लोग सड़कों पे कैसे निकल आते हैं, कितनी भीड़ होती है। तो इसीलिए इन्होंने बोला था कि ये शिवाजी फेस्टिवल, गणेश फेस्टिवल जो है, इसको हम एज ए टूल यूज कर सकते हैं फ्रीडम स्ट्रगल के लिए, क्योंकि लोग इकट्ठे आएंगे और हम उनके उनको बातें बोलेंगे और पूरे की पूरी एक बात एंड तक पहुंच जाएगी। हमें भी कोई ऐसा नहीं पर्चे छपवाने पड़ेंगे, कुछ भी बात बोलोगे भीड़ में एंड तक अपने आप पहुंच जाएगी। तो ये इन्होंने बात बोली थी। तो this is very very important. Clear हो गया आप लोगों को?
जी आंसर इसमें ए ऑप्शन बनेगा, करेक्ट आंसर। यह है जी स्वराज तिलक की जी की मूर्त। अगला देखिए जी, वाइकॉम सत्याग्रह जो लॉन्च किया गया था 1924 के अंदर, किसने किया था? मन्नातु पद्मावम, इन्होंने स्टार्ट किया था। ये क्यों किया गया था? Why it it was started, क्यों स्टार्ट किया गया था? जी इन्होंने स्टार्ट किया था ताकि जो है टेम्पल्स की ओपनिंग कर दी जाए, खास करके लो कास्ट हिंदूज के लिए। आंसर इसमें ए ऑप्शन बनेगा। मंदिरों में लो जाति हिंदुओं के लिए दरवाजे खोलना, ये बात बात करता है। और वाइकॉम जो है ये कहाँ पे मंदिरों की बात करता है? त्रावणकोर केरल के अंदर। जी ये सत्याग्रह कहाँ पे हुआ था? त्रावणकोर के अंदर, केरल के अंदर देखने को मिला था, त्रावणकोर केरल के अंदर। तो आंसर इसमें ए ऑप्शन बनेगा, करेक्ट आंसर बनेगा ए ऑप्शन। ये बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपका। पहला पर्सन कौन था जिसने इंडियन नेशनल फ्लैग जो है अनफर्ल किया था पहली बार? मैडम बीकाजी कामा। मैडम बीकाजी कामा ने कहां पे 1907 स्टटगर्ट, स्टटगर्ट के अंदर किया था, जर्मनी के अंदर, जहां पे आपकी सेकंड सोशलिस्ट कॉन्फ्रेंस चल रही थी, सेकंड सोशलिस्ट कॉन्फ्रेंस चल रही थी जर्मनी के अंदर, वहां पे इन्होंने किया था। एक चीज आपको और बताना चाहूंगा जी, हाँ, मैडम बीकाजी कामा के साथ जो है एक पर्सन थे सरदार सिंह राणा। सरदार सिंह राणा और मैडम बीकाजी कामा, ये दो ऐसे पर्सन हैं हिस्ट्री के अंदर जो एक्सप्लोजिव स्मगल करते थे इंडिया को उस टाइम पे। स्मगल का मतलब ये है कि हमारे इंडिया को पहुंचाना कि हाँ भाई लड़ने के लिए तैयार रहना चाहिए, तो ये वो पर्सन थी। समझ आया? लिटरेचर भी देते थे, बिल्कुल रेवोल्यूशनरी लिटरेचर भी ये आगे देते थे, मतलब जो पर्चे छपते थे वो भी इंडिया को भेजते थे, एक्सप्लोजिव भी देते थे। आंसर इसमें वन ऑप्शन बनेगा। मैडम बीकाजी कामा को बोला जाता है mother of revolutionary in India, mother of revolutionary in India बोला जाता है इनको। और ये प्राइवेट सेक्रेटरी हैं दादा भाई नौरोजी जी की। दादा भाई नौरोजी जो हैं, जिनको आप grand old man of India कहते हैं, poverty and un British rule India पुस्तक इन्होंने लिखी थी, ड्रेन ऑफ वेल्थ का कॉन्सेप्ट इन्होंने दिया था, फिंसबरी से इलेक्ट हुए थे 1892 में। और दादा भाई नौरोजी ने 1906 के कलकत्ता सेशन में स्वराज वर्ड यूज किया था। दादा भाई नौरोजी जी का पेपर है आपका रस्त गोफ्तार, ये भी आपको पता होना चाहिए, ठीक है। और उसके बाद आ जाओ तारकनाथ दास जी की। तारकनाथ दास जी ने इंडि, इंडियन इंडिपेंडेंस लीग जो है स्थापित स्थापित करी थी, इंडियन इंडिपेंडेंस लीग 1907 में इन्होंने स्टार्ट करी थी यूएस के अंदर। समझ आया तुम्हें? आंसर इसमें ए ऑप्शन बनेगा, करेक्ट आंसर बनेगा मैडम बीकाजी कामा।
Exim bank, export import bank जो है कब स्थापित किया गया था? जो हमारे देश के एक्सपोर्ट और इंपोर्ट के बारे में देखता है, बिल्कुल जनवरी 1 1982 के अंदर, 1 जनवरी 1982 के अंदर जो है ये स्टार्ट किया गया था एक्सपोर्ट इंपोर्ट बैंक। बस इतना ही याद रखेंगे। गवर्नमेंट ऑफ इंडिया द्वारा है सेटअप किया गया था, पार्लियामेंट द्वारा एक्ट बनाया गया था 81 में और स्थापित किया गया था 82 में। Export import bank headquarter is in Mumbai, Mumbai के अंदर हेडक्वार्टर है। Variation in margin requirement, what is this? Marginal requirement word का मतलब क्या होता है कि अगर आप क्या आप प्रॉपर्टी गिरवी रखते हो बैंक के पास, तो 1 करोड़ की प्रॉपर्टी है सपोज, वो आपको लोन 1 करोड़ नहीं देगी, 60 लाख 70 लाख कुछ दे देगी। वो 30 लाख का गैप मार्जिन रख के चलती है। क्यों? क्योंकि कल को अगर आप भाग गए तो आपकी वो प्रॉपर्टी को सेल करके वो 60-70 लाख पूरे कर सके। तो इस तरीके से मार्जिनल रिक्वायरमेंट रखी जाती है और ये बैंक का क्वालिटेटिव तरीका है, क्वालिटेटिव कंट्रोल होता है। आंसर इसमें बी ऑप्शन बनेगा। क्वालिटेटिव में बहुत सारी चीजें और भी होती हैं, डू और डू एंड डोंट होता है, moral suasion, direct action, priority sector lending, ये सारा कुछ किस में आता है? क्वालिटेटिव में। क्वांटिटेटिव में कौन सा आता है आपका? Repo rate, reverse repo rate, bank rate, CRR, SLR, open market operation, LAF, MSF, marginal standing facility, ये सारे कॉन्सेप्ट आते हैं आपके क्वांटिटेटिव में। तो आंसर इसमें क्या बनने वाला है आपका? B option is the correct answer, qualitative control. ये भी क्वेश्चन बहुत बार आता है पेपर में, जो एसएससी का पेपर है खास करके उसमें ये क्वेश्चन पूछा जाता है, एमआईसीआर में ये सी की फुल फॉर्म क्या है, पता नहीं कुछ ऐसा सा आता है क्वेश्चन। सी का मतलब क्या है यहाँ पे? तो यहाँ पे सी वर्ड का मतलब पहली बात तो कैरेक्टर, और ये होता क्या है, ये एक 9 डिजिट कोड होता है, 9 डिजिट कोड होता है, वो मैं आपको दिखाता हूं। आंसर इसमें क्या बनेगा? थर्ड ऑप्शन बनेगा। और ये 9 डिजिट कोड ये होता है जिसमें तीन तीन का एक आपका ग्रुप होता है, पहला तीन city, then bank, then branch, जो बारे में बताता है। कोई भी चेक कहीं से भी आता है तो बैंक को कैसे पता लग जाता है कि वहां से आया है, क्योंकि पर्टिकुलर कोड लिखा हुआ है, सिटी बैंक ब्रांच ऐसे कोड लिखे गए हैं जिससे हमें पता लग जाता है। समझ आया जी? ये आपको ध्यान रखना है। Growth and repair of the damage cell tissue involves, जब भी किसी डैमेज टिश्यू की ग्रोथ होती है, रिपेयर होती है, उस चीज़ के अंदर क्या चीज़ देखने को आपको मिलती है। देखिए ग्रोथ वर्ड का और रिपेयर वर्ड का मतलब क्या होगा? ग्रोथ का मतलब हो गया सेल का ग्रोथ होना। ग्रोथ का मतलब एक सेल टूटेगा, दो बनाएंगे, दो से पूरे बॉडी बनेगी, इस तरीके से। अब सेल बना के टिश्यू बनाते हैं, टिश्यू बना के आपकी जो है ऑर्गन, ऑर्गन के बना ऑर्गन सिस्टम, इस तरीके से आपका पूरा का पूरा जो है सिस्टम चलता है, आपको सबको पता है।
अब हमारे दे हमारे बॉडी के अंदर क्या होता है कि ग्रोथ होती है, एक सेल, दो सेल, दो चार ऐसे बनते हैं, लेकिन कंट्रोल्ड वे में होता है। अगर हमारी अनकंट्रोल्ड हो जाएगी तो तो कैंसर हो जाएगा, लेकिन कंट्रोल्ड वे में हम हमारी ग्रोथ होती है। जैसे आपने देखा होगा आपकी हाइट जो है एक पर्टिकुलर एज तक बढ़ती है। एक प्रॉपर जो आपका कोई भी बॉडी पार्ट है, कोई भी बॉडी ऑर्गन है, तो वो भी एक पर्टिकुलर एज तक जो है डेवलप होता है। अगर आपका वो आ, मतलब और भी टूटता जाए और भी टूटता जाए तो उसका मतलब उस पर्टिकुलर जगह के ऊपर कैंसर होने के चांसेस बन जाते हैं। बट यहाँ पे क्वेश्चन क्या है, ग्रोथ एंड रिपेयर। सो यहाँ पे आपकी क्या चीज़ देखने को मिलेगी, that is a mitotic cell division. Answer इसमें क्या बनेगा, ए ऑप्शन बनेगा, करेक्ट आंसर बनेगा। और माइटोटिक सेल डिवीजन को हम इक्को इक्वेटोरियल डिवीजन भी कहा जाता है, क्योंकि एक सेल दो इक्वल डिवीजन में टूट जाता है यहाँ पे। और हमारी बॉडी ग्रोथ जो होती है, बॉडी ग्रोथ उसमें भी माइटोटिक सेल डिवीजन होती है, लेकिन उसमें कौन सी होती है, अन सॉरी कंट्रोल्ड वे में होती है। अगर आपकी अनकंट्रोल्ड वे में हो जाए, अगर वो अनकंट्रोल्ड वे में हो जाए तो क्या हो जाएगा, अनकंट्रोल्ड वे में हो जाए तो वो कैंसर हो जाएगा। ये आपको ध्यान रखना है। तो आंसर इसमें one option is the correct answer. Clear हो गया आप लोगों को जी? सो आंसर इसमें क्या बनेगा आपका जी, आंसर इसमें क्या बनेगा आपका, ए ऑप्शन बनेगा, करेक्ट आंसर बनेगा ए ऑप्शन। ठीक है, इस तरीके से आपकी पूरी की पूरी डिवीजन चलती है। सोमैटिक सेल डिवीजन का मतलब क्या होता है कि जो आपकी बॉडी ग्रोथ में होती है, जो माइटोटिक होती है, और एक सेक्सुअल डिवीजन होती है। सेक्सुअल डिवीजन जो होती है उसे हम क्या कहते हैं, मियोसिस, मियोसिस कहा जाता है। सेक्सुअल डिवीजन, क्लियर, मियोसिस कहते हैं क्योंकि उसमें नंबर रिड्यूस होता है, that is called reduction division उसको कहा जाता है। सो आंसर इसमें क्या बनने वाला है आपका, माइटोटिक सेल डिवीजन। अगला देखो, 2016 का एक डेटा रिलीज हुआ था आपका सैंपल रजिस्ट्रेशन सिस्टम का, जिसमें इन्फेंट मोर्टेलिटी रेट जो है इंडिया के अंदर क्या था। Infant mortality rate, what is the meaning of infant mortality rate? Ji infant mortality rate का मतलब ये होता है कि जैसे बच्चा नवजात बच्चा है, जन्म लेते ही वो मर जाता है, उसको हम क्या कहते हैं, इन्फेंट मोर्टेलिटी रेट कहा जाता है। और ये जो है इस रिपोर्ट के अकॉर्डिंग कितना है, that is a thirty four per thousand live birth. जैसे हज़ार बच्चे पैदा होते हैं उसके अंदर चौंतीस बच्चों का देहांत हो जाता है, उसे हम क्या कहते हैं, इन्फेंट मोर्टेलिटी रेट कहते हैं। आंसर इसमें बी ऑप्शन बनेगा, करेक्ट आंसर बनेगा, थर्टी फोर पर थाउजेंड लाइव्स, और answer is B option is the correct answer, B option thirty four per thousand live birth. यहाँ पे देखो 2016 का जो डेटा है वो क्या है आपका 34, और 2015 में कितना था, 37 था। क्लियर हो गया आप लोगों को? तो ये आपको देखने को मिलता है। और highest IMR infant mortality rate कहाँ पे देखने को मिला, मध्य प्रदेश में 47, और लोएस्ट गोवा में that is the 8 only. Clear? हम्म अगला देखिए, कौन सी ऐसी डायनेस्टी थी, कौन सा ऐसा वंश था जिसको मौर्य डायनेस्टी के बाद जिसने राज किया था, मौर्य डायनेस्टी के बाद जिसने राज किया था मगध किंगडम के ऊपर, तो वो कौन था? देखिए मौर्य डायनेस्टी के लास्ट राजा जो थे वो थे आपके बृहद्रथ। वो कौन थे? बृहद्रथ, ठीक है, बृहद्रथ थे। बृहद्रथ का एक कमांडर इन चीफ था जिसका नाम था पुष्यमित्र शुंग। पुष्यमित्र शुंग, समझ आया, जो शुंग वंश का राजा था। तो पुष्यमित्र शुंग ने किसको मार दिया था? आपका बृहद्रथ को मार दिया था और एट the end Shunga वंश स्थापित कर लिया था। तो इसका आंसर क्या बनने वाला है आपका? शुंग वंश is the correct answer, Shunga वंश। पुष्यमित्र शुंग शुंग वंश के राजा हैं और इनका एक बेटा है, इनका एक बेटा है that is Agnimitram. और इनके ऊपर इनकी लव स्टोरी थी मालविका, मालविका अग्निमित्रम पुस्तक लिखी गई थी, आपको याद होगा। और मालविका अग्नि अग्निमित्रम पुस्तक जो किसने लिखी थी? मालविका अग्निमित्रम लिखी थी that is Kalidas ji ने। और कालिदास जी को हम क्या कहते हैं? शेक्सपियर ऑफ इंडिया भी कहा जाता है। आंसर इसमें बी ऑप्शन बनेगा, करेक्ट आंसर बनेगा। अब एक चीज़ और आए, जैसे इंडिया में नॉर्थ इंडिया में मौर्य वंश का रूल चल रहा था, तो साउथ इंडिया में उस टाइम पे रूल चल रहा था सातवाहन वंश का। This is very important. Satavahana को हम आंध्रास कहा जाता था, आंध्रास, ठीक है। और एक चीज़ और बताता हूँ, सतवाहना में गौतमी पुत्र सतकर्णी बड़े फेमस राजा थे, गौतमी पुत्र सतकर्णी, क्लियर। अब यहाँ पे एक चीज़ ध्यान रखिए, अब इसमें ध्यान रखिए गौतमी पुत्र वर्ड यूज़ किया गया, मतलब इसकी इनकी माता का नाम जो है आगे आया। That means उस टाइम पे सोसाइटी क्या थी, मेट्रियार्कल, जो इन्होंने करी थी। क्लियर, याद रखना। नंदवंश की बात करते हैं तो नंदवंश को हराया किसने था? नंदवंश को हराया था चंद्रगुप्त मौर्य ने और मौर्य साम्राज्य स्थापित किया था। किसकी मदद से? चाणक्य, कौटिल्य, इंडियन माइकेवेली, विष्णुगुप्त, सारे नाम सेम है। इनको इनकी मदद से जो है धनानंद को हराया और चंद्रगुप्त मौर्य राजा बना। क्लियर, ये आपको ध्यान रखना है। तो आंसर इसमें क्या बनने वाला है आपका? बी ऑप्शन बनेगा, करेक्ट आंसर बनेगा जी जी, B option is the correct answer, Shunga वंश। The power to inquire into and decide all the doubts and dispute arising out of the election of the president is vested in the। जितने भी आपके डिस्प्यूट होते हैं राष्ट्रपति के इलेक्शन के लिए, तो वो सारी चीज़ें कौन सॉल्व करता है? देखिए राष्ट्रपति का जो इलेक्शन है, पहली बात तो आर्टिकल 54 में लिखा गया है, क्लियर, कि उसमें इलेक्शन होता है। और इलेक्शन में तो चलो बाद में देखते हैं कि कौन-कौन पार्टिसिपेट करता है, लेकिन जितने भी डाउट्स होते हैं वो आर्टिकल 71 के अकॉर्डिंग जो है सुप्रीम कोर्ट संभालती है, सुप्रीम कोर्ट। तो आंसर इसमें क्या बनेगा आपका? फोर्थ ऑप्शन बनेगा correct answer, supreme court is the correct answer. अब यहाँ पे एक चीज़ ध्यान रखना है आपको, क्या कि जो सुप्रीम कोर्ट है, सुप्रीम कोर्ट क्या करती है, जितने भी ये सारी चीज़ें होती हैं, डाउट्स, डिस्प्यूट्स, जितनी भी सारी चीज़ें, वो सुप्रीम कोर्ट संभालती है प्रेसिडेंट और वाइस प्रेसिडेंट का। और प्रेसिडेंट और वाइस प्रेसिडेंट का जो इलेक्शन करवाता है वो चीफ इलेक्शन कमिश्नर यानी कि इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया करवाते हैं और वो चेक करते रहते हैं टाइम टू टाइम। लेकिन अगर डिस्प्यूट पड़ जाए तो वो हमेशा सुप्रीम कोर्ट के पास ही जाएगा। अब बात करते हैं कि इलेक्शन ऑफ द प्रेसिडेंट में कौन कौन पार्टिसिपेट करता है। सिर्फ चुने हुए लोग वोट करते हैं, that is elected member, elected member, only elected member. Elected member किसके? लोकसभा के, राज्यसभा के, स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली जिसे हम क्या कहते हैं विधानसभा के, और ये ही लोग पार्टिसिपेट करते हैं। और आपकी दो यूनियन टेरिटरी पार्टिसिपेट करती हैं, वो कौन सी? दिल्ली और पुडुचेरी। दिल्ली और पुडुचेरी पार्टिसिपेट करती हैं, जो आपका सेवेंटियथ अमेंडमेंट एक्ट 1992 द्वारा जो है ऐड किए गए थे। तो this is very important part, clear, याद रखिए। तो आंसर इसमें फोर्थ ऑप्शन बनेगा, करेक्ट आंसर बनेगा जी। समझ आया तुम्हें जी? आंसर इसमें फोर्थ ऑप्शन बनेगा, करेक्ट आंसर बनेगा फोर्थ ऑप्शन। अगला देखो, in his instance we could not play off the Mohammedans against the Hindu. मतलब ये जो है इस उदाहरण में हम हिंदुओं के खिलाफ मोमडन को नहीं खेल सकते, तो ये किसके रिमार्क थे? Did his remarks of Aitchison relate. मतलब एचिसन एक पर्सन है, तो उनके एक ये वर्ड थे, मोमडन को हम जो मुस्लिम पीपल हैं उनको हम हिंदूज़ के अगेंस्ट नहीं कर सकते, तो ये वर्ड जो हैं किस चीज़ के लिए लागू किए गए थे जी बताएंगे? ये रिमार्क्स किसके थे? बिल्कुल ये रिवोल्ट ऑफ द 1857 के लिए थे। आंसर इसमें ए ऑप्शन बनेगा। अब यहाँ पे देखिए रिवोल्ट ऑफ 1857 का मतलब क्या था, यहाँ पे आपको पता है कि हिंदू मुसलमान उस टाइम पे इकट्ठे थे। रीज़न क्या था आपके एनफील्ड राइफल्स। एनफील्ड राइफल्स में क्या था, what is the meaning of Enfield rifles? उसमें जो है काऊ की चर्बी और पिग की चर्बी जो है लगी होती थी, फैट जिसे हम कहते हैं। और काऊ हिंदुओं के लिए जो है बड़ी इंपॉर्टेंट है, वो कभी भी काऊ का मांस नहीं खा सकते, और पिग फैट जो है वो जो मुस्लिम लोग हैं वो नहीं खाते, ठीक है। तो इस it means it means क्या है, वही जो है ये इन्होंने इस इस चीज़ के लिए वर्ड यूज़ किया था आपका कि हम इनको अगेंस्ट नहीं कर सकते, कभी भी अगेंस्ट नहीं कर सकते। समझ आया? तो इसका आंसर क्या बनेगा आपका, ए ऑप्शन बनेगा, करेक्ट आंसर बनेगा ए ऑप्शन। अब यहाँ पे लिखा हुआ है जो है आपका चंपारण सत्याग्रह। चंपारण सत्याग्रह गांधी जी का पहला सत्याग्रह था इंडिया में इंडिगो कल्टीवेशन के लिए। राजकुमार शुक्ला इनको बुलाने लेके आए थे और बिहार में किया था ये, ठीक है। तीन कथिया लगान भी कहते हैं, तीन बटा बीस, तीन कथिया लगान भी इसको कहा जाता है। खिलाफत मूवमेंट की बात करें तो ये मोहम्मद अली एंड शौकत अली ने स्टार्ट करी थी। नॉन कॉपरेशन मूवमेंट की बात करें तो 1 अगस्त 1920 को स्टार्ट की गई थी बाय द गांधी जी जलियांवाला बाग हत्याकांड के लिए। 1942 के अगस्त मूवमेंट जो थी that is quit India movement, Bharat छोड़ो आंदोलन। यहाँ पे गांधी जी ने एक नारा दिया था डू और डाई, करो या मरो, और ये एक वायलेंट मूवमेंट थी, हिंसाजनक मूवमेंट थी ये, ठीक है, हिंसाजनक मूवमेंट थी, तो ये भी आपको याद रखना है।
क्लियर हो गया आप लोगों को जी? आंसर इसमें ए ऑप्शन बनेगा, करेक्ट आंसर बनेगा 1857 का रिवोल्ट। अगला देखिए जी, सिल्क रूट जो है आपका इंडियंस का ओपन किया गया था किसके द्वारा? सिल्क रूट, सिल्क रूट जो है हाँ यहाँ पे देखिए, यहाँ पे देखिए इंडिया है, ठीक है, और ऊपर है आपका चाइना, ये वाला पार्ट, ठीक है, और ये किसके साथ कनेक्ट हो रहा है? यहाँ पे सेंट्रल एशिया के साथ कनेक्ट हो रहा है, ईरान वगैरह के साथ। तो ये जो है पूरा का पूरा आपका सिल्क रूट है। और सिल्क रूट के ऊपर कंट्रोल किसका था? That is Kanishka का कंट्रोल था। आंसर इसमें ए ऑप्शन बनेगा। कनिष्क को हम दूसरा अशोक कहा जाता है क्योंकि इन्होंने बुद्ध धर्म का प्रचार किया था चाइना, जापान और कोरिया के अंदर। कनिष्क ने फोर्थ बुद्धिस्ट काउंसिल करवाई थी, that is in the 78 AD, कहाँ पे? कश्मीर में। और यहाँ पे चेयरपर्सन थे वासुमित्र और डिप्टी चेयरपर्सन थे अश्वघोष। और यहाँ पे बुद्धिज़्म जो है दो हिस्सों में डिवाइड हो गया, हीनयान और महायान में डिवाइड हो गया। और कनिष्क ने जो है आपका शक ईरा, शक ईरा भी स्टार्ट किया था 78 एडी के अंदर। और इनके टाइम पे जो है गंधार स्कूल ऑफ आर्ट्स और मथुरा स्कूल ऑफ आर्ट्स बड़े फेमस बड़े हुए थे। मथुरा स्कूल ऑफ आर्ट्स में रेड सैंडस्टोन यूज़ किया जाता था, जो एक बड़ी एग्जाम्पल है, बड़ी इंपॉर्टेंट एग्जाम्पल है, that is का headless statue of Kanishka. Headless statue of Kanishka जो है वो किसके में बना हुआ है? मथुरा स्कूल ऑफ आर्ट्स में बना हुआ है। गंधार स्कूल ऑफ आर्ट्स में क्या होता था, पूरी की पूरी बॉडी स्ट्रक्चर जो है, स्माइलिंग फेस, प्रॉपर मतलब बाइसेप्स वगैरह बना के तो प्रॉपर बॉडी इस तरीके से बनाई जाती थी यहाँ पे गंधार स्कूल ऑफ आर्ट्स में, जो ग्रीक लेके आए थे इंडिया में। अशोक की बात करते हैं तो अशोक ने 261 बीसी के अंदर जो है कलिंग का युद्ध लड़ा था और कलिंग का युद्ध जो है जीत गया था, लेकिन जीत के भी हार गया था। उसके बाद जो है बुद्ध धर्म को बहुत अच्छे से फॉलो करने लग गया और लड़ाइयाँ नहीं करी। और बुद्ध धर्म में इनको किसने कन्वर्ट करवाया था? उपागुप्त ने कन्वर्ट करवाया था। उपागुप्त और मोगालीपुत्तिस, जिसे जो आपके थर्ड बुद्धिस्ट काउंसिल के चेयरपर्सन थे, जो अशोक ने करवाई थी, कहाँ पे? पाटलिपुत्र में। और यहाँ पे एक पुस्तक लिखी थी अभिधाम पिटक। अभिधाम पिटक किसने लिखी थी? अगेन उपागुप्त मोगालीपुत्तिस ने लिखी थी पाली लैंग्वेज में। और इसके अलावा दो आपकी और पाली लैंग्वेज में पुस्तकें हैं बुद्ध भगवान की, बुद्ध बुद्धिस्ट धर्म के लिए, और वो हैं विनय पिटक और एक है सुत पिटक। विनय पिटक जो लिखी थी वो लिखी थी उपाली ने और सुत पिटक लिखी थी आनंद ने। ये तीनों पुस्तकें जो हैं आपकी पाली लैंग्वेज में देखने को मिलती हैं। क्लियर, याद रखना। और this is very important part. और हर्षवर्धन की बात करें तो हर्षवर्धन हर्षचरिता याद कर लीजिए। हर्षचरिता लिखी थी बाणभट्ट ने, इनके ऊपर बायोग्राफी। और हर्षवर्धन जो है खुद एक लेखक हैं। रत्ना रत्नावली, नागानंद और प्रियदर्शिका, ये पुस्तकें जो हैं ये अशोक हर्षवर्धन ने खुद लिखी हैं। हर्षवर्धन साउथ इंडिया चला गया था रूल करने के लिए और इनको हराया था किसने? पुलाकेशिन टू ने। पुलाकेशिन टू जो है चालुक्यन वंश का राजा है और इसकी एक इंस्क्रिप्शन में लिखा गया है, ये रवि कृति की इंस्क्रिप्शन में लिखा गया है, दैट इज आहियोल इंस्क्रिप्शन में लिखा गया है कि हर्षवर्धन ने, हर्षवर्धन को हराया गया था पुलाकेशिन टू द्वारा। पुलाकेशिन टू को किसने हराया था? हराया था नरसिम्हा वर्मन वन ने, जो आपका पल्लव वंश का राजा है, पल्लव वंश का राजा है। और पल्लव वंश के राजा ने इनको हरा के एक टाइटल लिया था वातापी कोंडा, क्योंकि वातापी, वातापी जो थी वो कैपिटल किसकी थी? आपके चालुक्यन वंश की थी, तो वातापी कोंडा टाइटल लिया था। फाहियान की बात करते हैं तो फाहियान जो है पहला चाइनीज पिलग्रिम है जो किसके दरबार में आया था? चंद्रगुप्त सेकंड के टाइम पे देखने को आपको मिला था, पहला चाइनीज पिलग्रिम। तो these are very important. Answer इसमें क्या बनेगा? वन ऑप्शन बनेगा, करेक्ट आंसर बनेगा, Kanishka is the correct answer. अगला देखो, एक जो है वूंड जिसे हम जख्म कहते हैं, ठीक है, उसमें ब्लीडिंग हो रही है, वो स्टॉप करने के लिए क्लाउड क्लॉट फॉर्मेशन चाहिए, तो उस प्रोसेस को हम क्या कहते हैं? अब क्या होता है, देखिए क्लॉट के लिए आपको चार चीज़ें चाहिए होती हैं, मैंने आपको हमेशा बताया है। एक मिनरल अगर पूछा तो आपका क्या चाहिए? कैल्शियम चाहिए। विटामिन पूछा तो विटामिन के चाहिए। दो आपको प्रोटीन चाहिए, और दो प्रोटीन में कौन कौन से हैं? एक तो है प्रोथ्रोम्बिन और एक होता है फाइब्रिनोजन। सो, इनमें दोनों में से कंपलसरी प्रोटीन कौन सा है आपका? फाइब्रिनोजन जो है कंपलसरी प्रोटीन है, कंपलसरी प्रोटीन है ये, समझ आया? सो, आंसर इसमें आपका इस चीज़ के प्रोसेस को हम क्या कहते हैं? डेट इज़ का कोएगुलेशन कहा जाता है, जमावट कहा जाता है। आंसर इसमें बी ऑप्शन बनेगा। और ट्रांसफ्यूज़न की मैं बात करूं तो ब्लड ट्रांसफ्यूज़न का जो प्रोसेस है वो किसने स्टार्ट किया था? जेम्स ब्लंडेल ने, जेम्स ब्लंडेल ने वो बताया था। ब्लड ब्लड ग्रुप किसने बताए थे? लैंडस्टीनर ने बताए थे, लैंडस्टीनर ने। ब्लड क्या होता है? Blood is a fluid connective tissue और 7.4 पीएच वैल्यू होती है, जिसे हम क्या कहते हैं? एल्कलाइन, ठीक है। फर्मेंटेशन की बात करते हैं तो इसमें क्या होता है, किन्वन का प्रोसेस होता है ये, और इसमें ग्लूकोज को सड़ा के, ग्लूकोज को सड़ा के in the absence of air ये बनाई जाती है इथाइल अल्कोहल, शराब बनाई जाती है, इथाइल अल्कोहल। तो ये या, याद रखना है। आंसर इसमें क्या बनेगा आपका? बी ऑप्शन बनेगा, करेक्ट आंसर बनेगा B option. B option is the correct answer, that is coagulation उसको कहा जाता है। Very important again. Hathi Gumpha inscription, Hathi Gumpha और एलिफेंट केव जो है उदयगिरी हिल्स उड़ीसा के अंदर हैं, और ये किसके लिए हैं? उदयगिरी और खंडगिरी ये जो दोनों हैं, ये जो हिल्स हैं ये खारवेल के लिए दर्शाई गई हैं, खारवेल राजा, ठीक है, और जैन धर्म के लिए, जैन धर्म के साथ ये संबंधित हैं, जैन धर्म के साथ। आंसर इसमें क्या बनेगा? सी ऑप्शन बनेगा करेक्ट आंसर। उड़ीसा की मैं बात करता हूं तो उड़ीसा में आपका सिमलीपाल टाइगर रिजर्व है, यहाँ पे सिमलीपल, सिमलीपल टाइगर रिजर्व है यहाँ पे, और गाहिर माथा बीच है यहाँ पे, गाहिर माथा बीच है, यहाँ पे जो है ऑलिव रिडले टर्टल आते हैं, ऑलिव रिडले टर्टल आते हैं जो यहाँ पे मास नेस्टिंग करते हैं, मास नेस्टिंग। और इस मास नेस्टिंग के पूरे पूरे के पूरे प्रोसेस को हम क्या कहते हैं, अरिबदा कहा जाता है, अरिबदा कहा जाता है यहाँ पे, ठीक है। और यहाँ पे चिलिका लेक भी है आपका, चिलिका लेक है जो आपकी लेगून लेक है। और भितरकनिका नेशनल पार्क भी है यहाँ पे, Bhitarkanika national park. So these are very important facts. तो आंसर इसमें क्या बनेगा, थर्ड ऑप्शन बनेगा, करेक्ट आंसर बनेगा, ठीक है। आंसर इसमें सी ऑप्शन बनेगा, correct answer C option. During the colonial rule in India the permanent settlement was introduced by, permanent settlement ji, permanent settlement स्थायी बंदोबस्त जिसे हम क्या कहते हैं, या फिर आप जमींदारी प्रथा भी कहा जाता है, जमींदारी सिस्टम। ये स्टार्ट हुआ था 1793 में और स्टार्ट किसने किया था, लॉर्ड कॉर्नवालिस ने स्टार्ट किया था, on the recommendation of John Shore, John Shore की रिकमेंडेशन से किया था, ठीक है। और आंसर इसमें बी ऑप्शन बनेगा, करेक्ट आंसर बनेगा लॉर्ड कॉर्नवालिस। लॉर्ड कॉर्नवालिस को हम क्या कहते हैं, the father of civil services in India, father of civil services in India. एक होता है all India services, father of all India services is Vallabh Bhai Patel, Vallabh Bhai Patel. और ऑल इंडिया सर्विसेज आर्टिकल 312 में लिखा गया है, जब भी ऑल इंडिया सर्विसेज बनेंगे तो हमेशा राज्यसभा से बिल उठेगा, और क्रिएट तो आपका पार्लियामेंट ही करेगा, लेकिन बिल आपका उठेगा कहाँ से, राज्यसभा से उठेगा। और ऑल इंडिया सर्विसेज में आपकी तीन सर्विसेज आती हैं, आईएएस, आईपीएस और IFS. I Indian administrative service, Indian police service, Indian forest service इसको कहा जाता है। क्लियर? तो आंसर इसमें बी ऑप्शन बनेगा, करेक्ट आंसर बनेगा। विलियम बेंटिक की अगर मैं बात करता हूं तो विलियम बेंटिक वो पर्सन है जिन्होंने सती प्रथा को खत्म किया था अठारह सौ उनतीस में। और इंग्लिश एजुकेशन को इंट्रोड्यूस किसने किया था, इंट्रोड्यूस किसने किया था, और अगेन विलियम बेंटिक ने किया था। इंग्लिश इंट्रोड्यूस इसने किया था 1835 में, लेकिन लेकिन किसकी रिकमेंडेशन से, रिकमेंडेशन थी मैकॉले की, मैकॉले की रिकमेंडेशन थी। That's why Macaulay is called the father of English education in India, father of English education in India कहा जाता है। लॉर्ड कर्जन की बात करते हैं तो लॉर्ड कर्जन वही हैं जिन्होंने 16 अक्टूबर अठारह सौ उन्नीस सौ पाँच में क्या करवाया था, बंगाल पार्टीशन करवाया था। बंगाल पार्टीशन कैंसिल कब किया गया था, 1911 में, जिस दिन अनाउंस हुआ था कि पार्टीशन कैंसिल, कैपिटल शिफ्ट करेंगे, कलकत्ता से दिल्ली कैपिटल शिफ्ट करेंगे, लेकिन हुई कब थी, 1912 में। और इस इस टाइम पे लॉर्ड कौन थे, लॉर्ड हार्डिंग थे, लॉर्ड हार्डिंग सेकंड थे उस टाइम पे, ठीक है। और इनके ऊपर बम फेंका गया था, किसने फेंका था, रास बिहारी बोस ने बम फेंका था इनके ऊपर। रास बिहारी बोस आगे जाके जो है इंडियन नेशनल आर्मी के साथ जुड़ जाते हैं। लॉर्ड वेलेस्ले की बात करते हैं, आर्थर आर्थर वेलेस्ले अगर मैं बात करता हूँ, आर्थर वेलेस्ले, तो इन्होंने 1799 के अंदर जो है इन्होंने टीपू सुल्तान को मारा था फोर्थ फोर्थ एंग्लो मैसूर वॉर के अंदर। और लॉर्ड वेलेस्ले ने 1798 में आपकी चलाई थी सब्सिडरी अलायंस, सहायक संधि, जिसमें पहली स्टेट जो ऐड हुई थी that was Hyderabad. Nizam of Hyderabad ने साइन किया था सब्सिडरी अलायंस के ऊपर। तो आंसर इसमें क्या बनने वाला है? बी ऑप्शन बनेगा, करेक्ट आंसर बनेगा। समझ आया जी? Lord Cornwallis is the correct answer. Lord Cornwallis. President may resign from his office by writing under his hand address to. देखिए राष्ट्रपति जो है आपका कभी भी अगर रिजाइन देना होता है तो किसको देगा? तो ये हमेशा वाइस प्रेसिडेंट को आपका रिजाइन देता है। वाइस प्रेसिडेंट रिजाइन देता है राष्ट्रपति को, वाइस वर्सा करते हैं। स्पीकर देता है डिप्टी स्पीकर को और डिप्टी स्पीकर स्पीकर को। चीफ इलेक्शन कमिश्नर प्रेसिडेंट को इस्तीफा देते हैं। प्राइम मिनिस्टर ऑफ इंडिया और council of minister again president को इस्तीफा देते हैं। तो आंसर इसमें बी ऑप्शन बनेगा, करेक्ट आंसर बनेगा बी ऑप्शन। क्लियर। और जो है प्रेसिडेंट को शपथ कौन दिलाता है? Chief justice of India, that is called senior most जज of Supreme Court, senior most जज ऑफ सुप्रीम कोर्ट। ठीक है, सो आंसर इसमें बी ऑप्शन बनेगा, करेक्ट आंसर बनेगा। क्लियर हो गया आपको? क्वेश्चन देखिए क्या कहते हैं, chemical component that is invariably found in all the viruses. सभी वायरसेस के अंदर कौन सा कंपोनेंट मेन देखने को आपको मिलता है? यहाँ पे देखिए जी वायरस का स्ट्रक्चर है, बाहर जो है स्पोक्स देखने को मिलते हैं, ये ऐसे वाली चीज़ें, and that is called protein. ये क्या होते हैं? प्रोटीन होते हैं, प्रोटीन की मेम्ब्रेन्स होती हैं ये वाली, और अंदर होता है आपका न्यूक्लियोकैप्सिड और आपका आरएनए देखने को आपको मिलता है, न्यूक्लिक एसिड वगैरह देखने को मिलता है। तो सभी जगह के ऊपर, सभी वायरसेस में मेनली आपको देखने को मिलेगा प्रोटीन। आंसर इसमें ए ऑप्शन बनेगा। जो आपका बाहर कैप्सिड है ये क्या है आपका प्रोटीन है, ये याद रखना। आंसर इसमें ए ऑप्शन बनेगा, करेक्ट आंसर बनेगा। वायरसेस के ऊपर बहुत सारे क्वेश्चन हैं। वायरस की स्टडी को हम क्या कहते हैं? वायरोलॉजी। और हमारा इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ वायरोलॉजी कहाँ पे headquarter? That is in the Pune. और पुणे के अंदर आपका film and television institute of India भी देखने को आपको मिलता है। और दूसरी बात करते हैं यहाँ पे वायरस की। वायरस के who is the father of virology? That is Ivanovsky. इन्होंने पहला वायरस ढूंढा था tobacco mosaic virus. Tobacco mosaic virus, tobacco जो है, टोबैको जो है सबसे पहला इंडिया में लेके कौन आया था? पोर्तुगीज। किसके टाइम पे? जहांगीर के टाइम पे। लेकिन जहांगीर ने कंजम्पशन बैन किया हुआ था, यहाँ पे ध्यान रखना है आपको, क्लियर। और उसके बाद बात करते हैं virus. Virus are the connective link between the living and the non living. Non living, clear. अगर हम हवा में देखें तो वायरस होंगे तो ये नॉन लिविंग हो गए, जैसे हमारी बॉडी में चले जाएंगे तो ये लिविंग हो जाएंगे, डिवाइड करने लग जाएंगे और आपके बॉडी के अंदर जो है डीएनए को आरएनए में कन्वर्ट करने लग जाएंगे, जो आपके लिए हार्मफुल होगा। तो आंसर इसमें क्या बनने वाला है आपका? ए ऑप्शन बनेगा correct answer. A option is a right answer, protein. अगला देखिए, British Crown assume the sovereignty over the Indian from the English East India Company in the year. सीधी सी बात है, ब्रिटिश क्राउन का मतलब रानी ने सारा कारोबार जो है अपना कब संभाल लिया था कि हाँ इंग्लिश ईस्ट इंडिया का रूल का ख़त्म, अब क्वीन के पास आएगा, क्वीन के पास आएगा, तो ये 1858 में बोला गया था। आंसर इसमें बी ऑप्शन बनेगा। अब ये क्वीन ने एक्चुअली 1858 में एक आपका एक्ट आया था, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1858, जिसे आप क्या कहते हैं, good governance act. Good governance act कहा जाता है, सुशासन का नियम कहते हैं। इसमें तीन कानून, तीन चीज़ें बोली गई थी। इन्होंने तीन चीज़ें क्या बोली थी कि हम इक्वालिटी देंगे, सबको बराबर अधिकार मिलेगा, डॉक्ट्राइन ऑफ लैप्स जो है आपका वो ख़त्म किया जाएगा, ठीक है, इक्वालिटी दी जाएगी, डॉक्ट्राइन ऑफ लैप्स खत्म किया जाएगा, और रिलीजियस इंटरफेरेंस भी आपकी बिल्कुल नहीं करी जाएगी। तो ये बात बोली गई थी। ये तीन चीज़ें बोलने के लिए बोला था, इक्वालिटी देंगे, डॉक्ट्राइन ऑफ लैप्स खत्म करेंगे और रिलीजियस इंटरफेरेंस नहीं करेंगे। इन तीनों में लेकिन सबसे ज़्यादा जो पूरी हुई थी वो आपकी वो कौन सी हुई थी, रिलीजियस, क्योंकि इनको पता लग गया था कि धर्म में इनको ना बोलो नहीं तो फिर ये मतलब 1857 का रिवोल्ट जैसे किया है तो ऐसे ही चलेगा, ठीक है। तो ये आपके रिलीजियस इंटरफेरेंस करनी बंद कर दी थी इन्होंने। गुड गवर्नेंस एक्ट इसको कहते हैं। और यहाँ पे क्वीन ने गवर्नर जनरल को एक एडिशनल टाइटल दे दिया था, वो क्या था, वाइसरॉय का। और वाइसरॉय जो है ये किसके लिए, वाइसरॉय जो है किसको जवाब देगा, सेक्रेटरी ऑफ स्टेट को जवाब देगा, जो बैठेगा इंडियन हाउस में। ये इंडिया हाउस कहाँ पे है, लंदन में, जो क्वीन के अंडर आता है। समझ आया? तो मतलब जो वाइसरॉय है वो जवाब देगा सेक्रेटरी को, और सेक्रेटरी जवाब देगा क्वीन को जवाब देगा। तो 1858 के एक्ट में बोला गया था। अब आपका क्वेश्चन क्या है, एक क्वेश्चन लिखिए और आप मुझे कमेंट सेक्शन में लिख के बताएंगे, जब आपका 1857 का रिवोल्ट हुआ था तो ब्रिटिश प्राइम मिनिस्टर कौन थे, ठीक है। और दूसरा क्वेश्चन ये है, उस टाइम पे क्वीन का नाम क्या था, क्वीन विक्टोरिया थी या क्वीन एलिजाबेथ थी, ये आपको कमेंट सेक्शन में लिख के बताना है। समझ आया? सो आंसर इसमें क्या बनेगा आपका, 1858 is the correct answer. Clear? 1857 में तो रिवोल्ट हुआ ही था। चलते हैं जी आगे की तरफ। अगला देखिए जी क्वेश्चन क्या कहता है, during the occurrence of thunder and lightning. Thunder मतलब गड़गड़ाहट सी होती है, ठीक है, और लाइटनिंग मतलब लाइट आना। अब दोनों में क्या होगा, देखिए जब भी मैंने आपको बताया कि थंडर मतलब साउंड, साउंड, साउंड की स्पीड कितनी होती है, 332 मीटर पर सेकंड स्क्वायर, ठीक है। और यहाँ पे लाइटनिंग की स्पीड कितनी होती है, लाइट की स्पीड कितनी होती है, that is three into ten to power eight metre per second, ठीक है, three into three into ten to power eight metre per second. अब दोनों की स्पीड में सबसे ज़्यादा किसकी है, लाइटनिंग की। तो पहले हमें लाइट दिखेगी, बाद में हमें सुनाई देगा, तो यही आपका डिफरेंस होता है। That means lightning is seen before the thunder is heard. Answer इसमें फोर ऑप्शन बनेगा correct answer, fourth option is the right one, ठीक है। ये देखो ये क्वेश्चन देखो जी, What will happen if a glass bottle is completely filled with water, sealed with a lid and put in a, put into a freezer? What will happen if a glass bottle is completely filled with water, sealed with a lid and put in, into a freezer? ध्यान से समझे क्या कह रहे हैं। ग्लास को हमने बंद कर दिया, लिड मतलब उसके ऊपर कुछ ढक्कन लगा दिया कि इसमें हवा पास ना कर पाए, फिर हमने उसको फ्रीज़र में डाल दिया। तो उससे क्या होगा? उससे क्या होगा कि इतना आपका जो है, आई मीन टू से अंदर जो है आपका वेट इतना बढ़ जाएगा, इतना बढ़ जाएगा आइस का, तो वो आगे इवेंचुअली जो है फट जाएगा। मतलब इवेंचुअली जो है आइस है वो फट जाएगी, क्योंकि आपका जो मतलब एक्सपेंशन है वो देखने को आपको मिलेगी। That is eventually the ice will burst the glass bottle. Answer इसमें ए ऑप्शन बनेगा करेक्ट आंसर। और ये आपने देखा होगा, जैसे आपने मूवीज़ वगैरह में देखा होगा, जब आप देखो कभी बर्फ़ वगैरह इलाके में अगर बैठे हो तो वहाँ पे गिलास मतलब कुछ भी बॉटल वगैरह बाहर रख दो, ठीक है, तो सुबह को आपको ना टूटी हुई मिलेगी। रीज़न क्योंकि उसके अंदर प्रेशर इतना बढ़ जाएगा कि जिसके कारण जो है बर्स्ट हो जाएगा। तो आंसर इसमें क्या बनेगा, ए ऑप्शन बनेगा करेक्ट आंसर। बर्स्ट हो जाएगा, बिल्कुल टूट जाएगा ये। अगला बताइए, Which of the following statement is true regarding the disinflation? Disinflation के लिए जो है इनमें से कौन सा कथन सही है? देखिए दो टर्म्स होते हैं, एक होता है डिसइन्फ्लेशन और एक होता है डिफ्लेशन। दोनों में आपको समझना बहुत ज़रूरी है क्योंकि टर्म्स बहुत इंपॉर्टेंट है ये। देखिए क्या होता है जो डिसइन्फ्लेशन होता है, पहले तो आपको इन्फ्लेशन और डिस बताता हूं मैं, दोनों कॉन्सेप्ट आपको क्लियर हो जाएंगे। देखिए इन्फ्लेशन क्या होता है कि किसी चीज़ की प्राइस एक थी, तीन हो गई, पाँच हो गई, so this is called inflation. समझ आया? ये क्या कहते हैं, इसको हम क्या कहते हैं, इन्फ्लेशन कहते हैं। लेकिन डिसइन्फ्लेशन क्या कहते हैं, देखिए आपको पता है कि फोर प्लस माइनस टू परसेंट जो है आपका टारगेट है, जाने के आपका टू टू सिक्स परसेंट अगर इन्फ्लेशन हो रही है तो वो हमारे देश के लिए अच्छा होती है। लाइक फॉर एग्जाम्पल कोई चीज़ सौ रुपये की थी, ठीक है, सौ रुपये की चीज़ थी, तो सौ रुपये की चीज़ थी, कल को वो एक सौ दो की होगी, फिर एक सौ छः की होगी, फिर उसके बाद एक सौ बीस की होगी, एक सौ बीस से एक सौ चालीस होगी, बहुत ज़्यादा बढ़ती गई, तो इन्फ्लेशन होता गया। तो सपोज करो कि गवर्नमेंट ने गवर्नमेंट ने क्या किया, एक सौ बीस रुपये की कुछ ऐसी पॉलिसीज लगाई, एक सौ बीस रुपये की प्राइस जो है उन्होंने एक सौ छः रुपये तक कर गई या एक सौ दो रुपये तक कर दी, तो दैट इज कॉल्ड डिसइन्फ्लेशन। मतलब कि किसी चीज़ का प्राइस जो है आपने कम करवा दिया, गवर्नमेंट ने पॉलिसीज ऐसी लगाई कुछ टाइम तक कि आपकी वो रेट जो है वो नीचे आ गया। रेट नीचे आने का मतलब ये नहीं है कि वो सौ से भी नीचे चला जाएगा, सौ से जाने का नीचे जाने का मतलब ये नहीं है कि वो जीरो पे भी आ जाएगा, मतलब खरीदेंगे नहीं लोग। इसका मतलब ये भी नहीं है कि वो नेगेटिव में चला जाएगा। समझ आया? So this is called disinflation. Disinflation का मतलब ये होता है किसी चीज़ के रेट का कम होना कुछ टाइम के लिए, स्पेसिफिक पीरियड के लिए। लेकिन इन चीज़ों पे जब आप रेट कम करोगे तो ना ही आपकी इंप्लॉयमेंट के ऊपर असर पड़ेगा, ना ही पैसे के ऊपर फर्क पड़ेगा, किसी चीज़ के ऊपर फर्क पड़ने वाला नहीं है। लेकिन दूसरी साइड देखते हैं डिफ्लेशन। डिफ्लेशन का कॉन्सेप्ट जो है उल्टा होता है। क्या कि आपकी जो है एक सौ बीस रुपए की जो है प्राइस है, मतलब ये वाला कॉन्सेप्ट ही करते हैं, ये एक सौ छह आ गया, एक सौ दो आ गया, सौ आ गया, मतलब चीज़ों के रेट इतने गिरते गए गिरते गए, ये नाइन्टी चला गया, पचास चला गया, फोर्टी चला गया और इवन जीरो, इवन नेगेटिव। तो ये हो जाता है डिफ्लेशन। मतलब जब आपकी चीज़ों के रेट इतने गिर जाएं गिर जाएं गिर जाएं तो कि कोई भी चीज़ खरीद नहीं रहा और एट the end आपकी मंदी आ जाती है प्रॉपर तरीके से देश में, तो that is called deflation. So अब क्वेश्चन ये आता है कि what is the difference between the deflation and disinflation. Disinflation में आपके किसी भी कामकाज के ऊपर, पैसे के ऊपर कोई फर्क नहीं पड़ने वाला और ये एक आपका एक पॉजिटिव टर्म है, ये एक आपका पॉजिटिव टर्म है। क्यों? क्योंकि एक सौ दो, एक सौ छह पे रहेगी, जीरो भी नहीं आएगी, नेगेटिव भी नहीं होगी। लेकिन डिफ्लेशन जो है एक नेगेटिव टर्म है, जीरो माइनस कुछ भी हो सकती है, इसमें चीज़ों के रेट तो गिरेंगे गिरेंगे और आपकी इंप्लॉयमेंट के ऊपर असर पड़ेगा, कामकाज के ऊपर फर्क पड़ेगा, बहुत ज़्यादा देश में मंदी चली जाएगी। समझ आया आप लोगों को? तो ये कॉन्सेप्ट आपका डिसइन्फ्लेशन एंड डिफ्लेशन में। तो इस क्वेश्चन का आंसर बताइए क्या होगा जी। इसका क्वेश्चन का मतलब है it's a decrease in the rate of inflation in a specific period. Rate of inflation का कम होना, इसको हम क्या कहते हैं, आपका डिसइन्फ्लेशन कहा जाता है। समझ आया? रेट ऑफ इन्फ्लेशन का पहले छः छः परसेंट से बढ़ रही थी, फिर उसके बाद बीस दस परसेंट से, फिर बीस परसेंट से बढ़ रही थी। उस रेट ऑफ इन्फ्लेशन को आपने कम किया है, ना कि आपने चीज़ों को जीरो पे ले आए, ना कि आप चीज़ों को नेगेटिव पे ले आए। तो आंसर इसमें क्या बनेगा आपका, थर्ड ऑप्शन बनेगा, करेक्ट आंसर बनेगा। समझ आया? तो आंसर इसमें क्या बनेगा आपका, सी ऑप्शन बनेगा, करेक्ट आंसर बनेगा सी ऑप्शन। अगला देखिए, ये बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। हम्म महुरी जो है एक ट्रेडिशनल म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट है, ये वाला, ठीक है। ये कौन सी स्टेट के साथ संबंधित है? ये कौन सी स्टेट के साथ संबंधित है? तो ये संबंधित है उड़ीसा के साथ। आंसर इसमें बी ऑप्शन बनेगा, राइट आंसर, उड़ीसा। और उड़ीसा की कैपिटल क्या है? भुवनेश्वर। और उड़ीसा के लिए मैंने इतने सारे फैक्टर भी आपको बताए थे। केरल की बात करते हैं, केरल का डांस फॉर्म है यहाँ पे भरतनाट्यम, और उड़ीसा में जो है आपका उड़ीसी डांस फेमस है यहाँ पे, ठीक है, और छौ डांस फेमस है। हिमाचल प्रदेश में आपका that is Himachal Pradesh की जो कैपिटल है वो शिमला है। Shimla is the summer capital of India. और किसने बनवाई थी? लॉर्ड डलहौजी ने बनवाई थी। अरुणाचल प्रदेश की बात करते हैं तो मौलिंग नेशनल पार्क है, नामडाफ नेशनल पार्क यहाँ पे देखने को मिलता है। आंसर इसमें बी ऑप्शन बनेगा, करेक्ट आंसर बनेगा। Orissa is a correct answer, Orissa. अगला बताओ जी, Part 4 of the Constitution of India does not explicitly expect the state to secure. Question ध्यान से समझिए क्या कह रहा है कि आपका जो पार्ट 4 है संविधान का, उसमें कौन सी चीज़ जो है आपको नहीं दे रखी, सीधा का सीधा नहीं बता रखी। क्वेश्चन देखिए जी, कौन सी चीज़ नहीं बता रखी ये बता रहा है डज not, ठीक है। पहली बात आपको पता होना चाहिए पार्ट 4 है क्या, that is called directive principle of state policy, राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांत, जो आपका आर्टिकल 36 से लेके 51 तक नंबर आते हैं और जो हमने बोरो किए थे आयरलैंड से। और डीपीएसपी इसका उद्देश्य क्या होता है, वेलफेयर ऑफ द स्टेट, हमारे स्टेट की वेलफेयर करना। दूसरा उद्देश्य ये होता है social and economic democracy provide करना, social and economic democracy, this is important one. समझ आया? तो अब क्वेश्चन यहाँ पे देखिए जी, कौन सी चीज़ जो है आपको नहीं दर्शाती। तो यहाँ पे लिखा हुआ है no concentration of wealth and means of production, ये बिल्कुल लिखा गया जी आपका आर्टिकल 39 सी में लिखा गया है। फिर उसके बाद लिखा हुआ है adequate means of livelihood, adequate means of livelihood जो है आर्टिकल 39 ए में लिखा गया है, 39 ए में। उसके बाद है equal pay for equal work, ये लिखा गया है आपका 39 डी में। समझ आया? और फोर्थ में लिखा हुआ है maternity leave for unemployed, employed, employed women, ये आपका एक्सप्लिसिटली नहीं लिखा गया, ध्यान रखना, ये लिखा नहीं गया, जो है प्रॉपर तरीके से नहीं लिखा गया। इसमें ये लिखा गया है आर्टिकल 42 में ये लिखा गया है कि आपको प्रॉपर तरीके से कंडीशंस प्रोवाइड करनी है जो आपकी मैटरनिटी रिलीफ आपको प्रोवाइड कर सके और वर्क कल्चर वैसा प्रोवाइड कर सके। लीव के बारे में आपको नहीं प्रोवाइड की गई यहाँ पे, तो आंसर इसमें फोर्थ ऑप्शन बनेगा, करेक्ट आंसर बनेगा फोर्थ ऑप्शन। क्लियर हो गया जी। आर्टिकल जो है डी, सॉरी आर्टिकल क्वेश्चन क्या बनेगा, answer is D option is the correct answer, D. In the context of capital market the abbreviation FPO stands for. FPO का मतलब क्या होता है, दो चीजें आपको याद रखनी है। कैपिटल मार्केट जो है आपकी हमेशा लॉन्ग टर्म फंड्स के लिए होती है और कैपिटल मार्केट जो होती है जिसमें हम शेयर की बात करते हैं, शेयर सेल परचेज की बात करते हैं यहाँ पे। और capital market is under the control of SEBI, security exchange board of India, जो 88 में बना था और आपको स्टैट्यूटरी पावर मिली थी 92 में। Mumbai is the headquarter, Ajay Tyagi is the chairperson right now. Clear. अब क्वेश्चन यहाँ पे देखिए, कैपिटल मार्केट में दो चीजें आती हैं, एक तो एफपीओ, एक आता है आईपीओ। क्या होता है कि कोई भी कंपनी होती है जब भी शेयर मार्केट में आती है, सबसे पहली बार, मैं कह रहा हूं सबसे पहली बार जब आपका फ्रेश शेयर इशू करती है, सबसे पहली बार fresh issue, share issue for the first time, जो पहली बार इशू करती है share, that is called IPO. समझ आया? That is called IPO, initial public offering उसको कहा जाता है। लेकिन अगर मैं कहूं, क्योंकि बाद में तो सेल परचेज होता रहेगा, लेकिन एक बार इशू कर दिए, लेकिन आ, मतलब कंपनी को दोबारा इशू करने पड़े, ध्यान से समझना, ये पहले क्या किए, दस परसेंट इशू कर दिए सपोज करो, अब दस परसेंट आपका मार्केट में इधर उधर घूमते रहेंगे, लेकिन कंपनी ने फंड और रेज करना है, पैसा और लेके आना है, तो वो दस परसेंट और कंपनी डाइल्यूट कर देगी मार्केट के अंदर। तो दस परसेंट डाइल्यूट करने का मतलब क्या हो गया कि जब आपकी पहली बार उन्होंने किए थे that is called IPO, और दूसरी बार जब आपके फ्रेश इशू कर रहे हैं अगले दस परसेंट कर रहे हैं that is called FPO, that is called follow on public offer. तो आंसर इसमें क्या बनेगा आपका, सी ऑप्शन बनेगा correct answer, follow on public offer. Answer is third option is the correct answer. Ji, third option is the correct answer. अगला बताओ, इनमें से कोर इंडस्ट्रीज में कौन सी चीज़ नहीं आती? जो हमारी आठ कोर इंडस्ट्रीज हैं इंडिया के अंदर, तो उसमें आपकी कौन सी इंडस्ट्री नहीं आती? फर्टिलाइजर्स आता है, स्टील आता है, नेचुरल गैस आता है, कॉटन नहीं आता। Cotton is not the eight core industries के अंदर नहीं आता। और uh, यहाँ पे जो मैं आपको बात करूँ फर्टिलाइजर के लिए ग्रे ग्रे रेवोल्यूशन इनके लिए हुआ था। स्टील के लिए मिशन प्रबोध्य आपको याद होगा, वो स्टील की प्रोडक्शन के लिए है। नेचुरल गैस में सबसे ज़्यादा होता है आपका मीथेन, सबसे ज़्यादा होता है मीथेन। तो आंसर इसमें क्या बनेगा आपका, थर्ड ऑप्शन बनेगा, cotton is the correct answer. So now is the eight industries कौन कौन सी हैं? ये है coal, coal industry, crude oil, natural gas, refinery, steel, cement, fertiliser और electricity. So these are eight industries, these are eight core industry जो हमारा देश की कोर इंडस्ट्रीज है। यहाँ पे आपका सब कुछ चीज़ें निर्भर करती हैं। समझ आया आप लोगों को जी? आंसर इसमें आपका जो है कॉटन बनना था। कोल की मैं बात करता हूं तो कोल आपका मिलता है सेडिमेंट्री रॉक से, अवसादी चट्टानों से। क्रूड ऑयल को जब हम अलग अलग करते हैं, केरोसिन, पेट्रोल, डीजल वगैरह, तो वो कौन से मेथड से किया जाता है? फ्रैक्शनल डिस्टिलेशन से। नेचुरल गैस मैंने बता दिया। और रिफाइनरी दिग्बोई जो है आपका सबसे ज़्यादा ओल्ड रिफाइनरी है, आ, सबसे ज़्यादा जो है जब हमने पेट्रोल निकाला था पहली बार दिग्बोई से, ठीक है। सर प्रबोधिया मैंने आपको बता दिया स्टील के लिए था। सीमेंट के अंदर लाइमस्टोन और क्ले आपका बेसिक मटेरियल्स होते हैं। Grey revolution is for electricity, grey revolution for the fertiliser, electricity कैसे भी आप प्रोड्यूस कर सकते हैं। अगला देखिए, the infrastructure development project with the aim of promoting port led development in the India has been named. Port led development, ports को डेवलप करने की बात चल रही है, पोर्ट्स को डेवलप करना है, उसको प्रोजेक्ट को आप क्या कहते हैं? That is called आपका सागरमाला प्रोजेक्ट। सागरमाला प्रोजेक्ट कहते हैं कि पोर्ट्स को डेवलप करो, ज़्यादा से ज़्यादा इंपोर्ट एक्सपोर्ट करने की तैयारी करो। आंसर इसमें फोर्थ ऑप्शन बनेगा, करेक्ट आंसर बनेगा।
जी फोर्थ ऑप्शन क्लियर हो गया आप लोगों को जी, फोर्थ ऑप्शन। और इसमें मिनिस्ट्री ऑफ शिपिंग आपका काम करती है, मिनिस्ट्री ऑफ शिपिंग कि पोर्ट्स को आगे बढ़ाइए। सागर माथा की अगर मैं बात करता हूं तो माउंट एवरेस्ट को सागर माथा भी कहते हैं। माउंट एवरेस्ट जो है हिमालय की सबसे ऊंची चोटी है, 8848.86 मीटर। और हिमालयस का ओरिजिन कहाँ से देखने को मिला? टेथिस सी से। और Himalayas are the youngest fold mountain, youngest fold mountain होती हैं ये। समझ आया तुम्हें? तो भारतमाला प्रोजेक्ट की अगर हम बात करते हैं तो ये रोड कनेक्टिविटी के लिए है, इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट रोड कनेक्टिविटी के लिए ये संबंधित है आपका जी। क्लियर हो गया आप लोगों को? तो आंसर इसमें फोर्थ ऑप्शन बनेगा correct answer. Port led development, जो ये वाले एरिया है इनको डेवलप करना है ताकि ज़्यादा से ज़्यादा आपका बिजनेस हो, that is called Sagarmala project, port led development of the country. This is very very important, clear. और हमारी कोस्टल स्टेट्स कितनी है, ये वाले, ये कोस्टल एरिया कितना है यहाँ पे 6100 किलोमीटर का एरिया है। और अगर मैं बात करता हूँ यहाँ पे लक्षद्वीप और अंडमान निकोबार को ले लेता हूँ तो 7516.6 किलोमीटर आपका बन जाएगा। और अगर आपसे मैं पूछूँ लैंड एरिया कितना है तो 15,200 किलोमीटर का एरिया है, ये भी आपको याद रखना है, clear. So these are very important question. The headquarter of the East India Company were located at. देखिए ईस्ट इंडिया कंपनी के जो हेडक्वार्टर हैं वो कहाँ पे लोकेटेड हैं, ये आपसे क्वेश्चन पूछ रहा है। ईस्ट इंडिया कंपनी के हेडक्वार्टर बंगाल के अंदर जो लोकेटेड थे वो थे आपके फोर्ट विलियम के अंदर। आंसर इसमें सी ऑप्शन बनेगा, फोर्ट विलियम। फोर्ट विलियम जो है ये एक फोर्ट है, एक किला है, इसका जो नाम है वो आपका विलियम थ्री के नाम पे रखा गया है। विलियम थ्री, विलियम थ्री जो थे ये आपके किंग थे इंग्लैंड के, तो उनके नाम के ऊपर ये रखा गया है। तो this is very important part, clear. Bengal की अगर मैं बात करता हूं तो आपको पता होगा जो है फारूक शायर, फारूक शायर ने जो है इनको ड्यूटी फ्री ट्रेड करने के लिए जो है राइट्स दे दिए थे, दस्तक राइट्स जिसे आप कहते थे, और वो उसको जो है ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी के लिए ये क्या था, मैग्ना कार्टा था। अब उसके बाद फिर उसके बाद जो है धीरे धीरे जब दस्तक राइट मिले इंग्लिश ईस्ट इंडिया कंपनी को, फिर आपको पता होगा कि प्लासी का युद्ध आपने देखा 1757 के अंदर, फिर आपने उसके बाद जो है 1764 का जो है बक्सर का युद्ध देखा। तो इसके एट द एंड जो है इन्होंने पूरा का पूरा जो है कैप्चर कर लिया बंगाल को, और पूरा नॉर्थ इंडिया भी इन्होंने कैप्चर कर लिया, क्योंकि बक्सर की लड़ाई में मुगल राजा शाह आलम टू भी थे और अवध का नवाब भी था शुजादौला, और मीर कासिम भी था जो आपका नवाब था बंगाल का। तो मतलब इतने एरियाज को कैप्चर कर लिया, तो it means completely तरीके से नॉर्थ इंडिया को इन्होंने कैप्चर कर लिया। So this is very important part. तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या बनेगा आपका, सी ऑप्शन बनेगा right answer. Fort William is the correct answer. Fort William, ये है जी फोर्ट विलियम, कैलकाटा। अगला आंसर बताइए। जी हाँ, रिवर हुगली के किनारे पे है।
क्वेश्चन है, इनमें से मेजर कॉज बताइए साइक्लिकल अनएम्प्लॉयमेंट का क्या है। देखिए अनएम्प्लॉयमेंट और साइक्लिकल अनएम्प्लॉयमेंट, पहली बात मैं करूंगा कि हमारे देश में किस तरीके की अनएम्प्लॉयमेंट है। स्ट्रक्चरल अनएम्प्लॉयमेंट है। स्ट्रक्चरल अनएम्प्लॉयमेंट का मतलब ये होता है कि जहां पे आपके देश के पास रिसोर्सेज ना हो, अगर आपके पास के आपके पास जो है रिसोर्सेज ना हो, रिसोर्सेज नहीं है आपके देश के पास और आप जो है हमारे पास रिसोर्सेज नहीं है सारे लोगों को काम दे सकें, तो that is called structural, संरचनात्मक जिसे हम कहते हैं। नाउ द क्वेश्चन इज कि साइक्लिकल अनएम्प्लॉयमेंट कैसे होती है। साइक्लिकल का मतलब एक साइकिल चल रहा है, वो साइकिल क्या, जो कहते हैं ना कि हाँ आपकी जो है महंगाई चल रही है और जो है गिरा गिरावट चल रही है, महंगाई चल रही है, अगर इस तरीके का साइकिल चलता रहता है तो इससे आपकी जो अनएम्प्लॉयमेंट होती है वो साइक्लिकल अनएम्प्लॉयमेंट देखने को आपको मिलती है। और ये देखने को मिलेगी, मैंने आपको बताया कि चीज़ों की महंगाई, चीज़ों का गिरावट, वो किसके ऊपर बात करेगा, डिमांड और सप्लाई के ऊपर। जब आपकी चीज़ों की डिमांड ज़्यादा बढ़ जाती है तो ऑब्वियसली बात है एम्प्लॉयमेंट का जो है चांस सबसे ज़्यादा उस टाइम पे होता है। जब डिमांड कम हो जाएगी तो अनएम्प्लॉयमेंट आपकी बढ़ेगी। तो this is very important part. तो इसमें क्या होगा, ये आपकी साइक्लिकल अनएम्प्लॉयमेंट कैसे बनेगी, a general decrease in the demand for goods and services. अगर आपके डिमांड गुड्स और सर्विसेज की कम हो जाती है तो आपका साइक्लिकल अनएम्प्लॉयमेंट बनता है। आंसर इसमें ए ऑप्शन बनेगा, करेक्ट आंसर बनेगा। One option is the correct answer. समझ आया तुम्हें? जी जी, ए ऑप्शन बनेगा। ठीक है सौरभ, अपनी मर्यादा में रहिए, ठीक है, जो आप बात कर रहे हैं मर्यादा में रहिए, और आपके घर में भी कोई होगा ऐसा। तो साइक्लिकल अनएम्प्लॉयमेंट की बात करते हैं तो general decrease in the demand for goods and services. Clear हो गया। अब एक चीज़ मैं आपको और बताना चाहूँगा, हमारे देश में मैंने आपको बताया स्ट्रक्चरल होती है, लेकिन हम हमारे आपके एग्रीकल्चर फील्ड में देखने को मिलती है डिस्गाइज्ड अनएम्प्लॉयमेंट, जिसे हम कहते हैं प्रच्छन्न बेरोजगारी। इसमें क्या होता है कि जितने लोग काम कर रहे हैं उतने लोगों की जरूरत ना होके उससे ज़्यादा लोग काम कर रहे हैं, मतलब जितने लोगों की जरूरत थी उससे ज़्यादा काम कर रहे हैं। इसमें क्या होगा, प्रोडक्शन जो होगी वो तो सेम होगी, चाहे दस लोग काम कर रहे हैं चाहे बीस लोग काम कर रहे हैं, लेकिन जो प्रोडक्टिविटी होती है और वो मार्जिनल प्रोडक्टिविटी, प्रोडक्टिविटी जो होती है यहाँ पे मार्जिनल प्रोडक्टिविटी वो क्या हो जाती है, यहाँ पे जीरो हो जाती है। मार्जिनल प्रोडक्टिविटी यहाँ पे क्या हो जाती है, जीरो हो जाती है डिस्गाइज्ड अनएम्प्लॉयमेंट में। This is again very very important part. Clear हो गया आप लोगों को? जी समझ आया आप लोगों को? जी। तो प्रोडक्टिविटी यहाँ पे आपकी जीरो हो जाती है डिस्गाइज अनएम्प्लॉयमेंट की। एक आपका है frictional unemployment. Frictional unemployment, frictional का मतलब क्या होता है, घर्षण। ये तब होता है जब आप अपनी नई जॉब्स तैयार, नई जॉब्स, नई कंपनियां आती हैं तो अपनी अपनी जॉब शिफ्ट करते हो उस तरीके से, that is frictional unemployment. Open unemployment होती है एक, ओपन का मतलब क्या है कि आप काम करने को तैयार हो लेकिन आपके पास काम ही नहीं है, तो that is called open. Educated, पढ़ी लिखी, पढ़े लिखे हो लेकिन काम ही नहीं है आपके पास, दैट इज कॉल्ड एजुकेटेड, जो खास करके शहरी एरियाज में देखने को आपको मिलती है। So these are the types of the unemployment, ये आपको ध्यान रखनी है, ठीक है। चलिए जी अगला आंसर बताइए।
WTO basically promote, WTO जो है ये क्या प्रमोट करता है? जल्दी से जल्दी आंसर बताओ। WTO वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन जो है वो क्या प्रमोट करता है? देखिए वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन जो है, पहला इसका नाम क्या था? GATT. What is the meaning of GATT? This is the general agreement on, general agreement on tariff and trade, tariff and trade, समझ आया? टैरिफ और ट्रेड में टी टी कॉमन आएगा, पहले एबीसी में ए आएगा, टैरिफ आएगा, देन ट्रेड आएगा। तो this is called GATT. GATT बना था 1948 में और इसके हेडक्वार्टर थे आपके जिनीवा के अंदर, समझ आया? और गैट का आपका आठवां राउंड चल रहा था, एट्थ राउंड चल रहा था, जिसे आप क्या कहते थे? रुग्वे राउंड, रुग्वे राउंड कहते थे। रुग्वे राउंड चल रहा था और उसके बाद जो है आपका डब्ल्यूटीओ बना। आठवें राउंड के बाद, गैट के आठवें राउंड, रुग्वे राउंड के बाद जो है आपका डब्ल्यूटीओ बना। और डब्ल्यूटीओ जो हेडक्वार्टर हैं वो कहाँ पे हैं? आपके जिनेवा के अंदर हैं। 1948 में गैट बना था, 1 जनवरी 1995 को आपका बना था डब्ल्यूटीओ। और इसके बाद ही आपने इंडिया ने पार्टिसिपेट किया था यहाँ पे 1995 में ही। और ये जो है एक अकॉर्ड था, एक आपका एग्रीमेंट था, जिसे हम क्या कहते हैं डंकल अकॉर्ड, क्योंकि उस टाइम पे रुग्वे राउंड के जो प्रेसिडेंट थे वो थे डंकल, तो डंकल अकॉर्ड से बना था। अब क्वेश्चन यहाँ पे यह है कि डब्ल्यूटीओ प्रमोट क्या करता है? डब्ल्यूटीओ प्रमोट करता है आपका मल्टीलेटरल ट्रेड। मल्टीलेटरल ट्रेड का मतलब क्या हो गया कि आप एक एक देश जो है वो विभिन्न देशों के साथ जो है आपका ट्रेड कर रहा है, तो दैट इज कॉल्ड आपका मल्टीलेटरल ट्रेड। तो आंसर इसमें क्या बनेगा आपका? डी ऑप्शन बनेगा, करेक्ट आंसर बनेगा D option. Fourth option is the correct answer, very important answer is fourth option. Clear? So fourth option बनेगा, बहुपक्षीय व्यापार को ये प्रमोट करता है डब्ल्यूटीओ। सो यू बायलेटरल क्या होता है? दो देशों के बीच में। मल्टीलेटरल क्या होता है? बहुत सारे देशों के बीच में। तो हमेशा डब्ल्यूटीओ बात करता है आपका मल्टीलेटरल ट्रेड के बारे में। क्लियर हो गया आप लोगों को? जी करें आगे, अगला बताओ। क्वेश्चन देखिए ध्यान से क्या बोल रहा है। Highest percentage of Muslim people in India वो कहां पे है? Highest percentage, percentage word use कर रहा है वो मुस्लिम पीपल की अकॉर्डिंग टू द 2011 सेंसस। देखिए सबसे ज्यादा जो है असम में है। असम में अप्रोक्सीमेटली 30.9% जो है वो जितनी मुस्लिम पॉपुलेशन है उसके इतने रहते हैं। दूसरे नंबर पे आता है आपका वेस्ट बंगाल, अप्रोक्सीमेटली 28, 28 के आसपास, 28% के आसपास। तो परसेंटेज वाइज पूछ रहा है तो आंसर इसमें क्या बनेगा आपका? Answer Assam is the correct answer.
असम के अंदर जनसंख्या है जो परसेंटेज वाइज जो है असम के अंदर देखने को मिलती है। आंसर इसमें ए ऑप्शन बनेगा। वहाँ यहाँ पे परसेंटेज वाइज आ रही है पूरी की पूरी, ये नहीं पूछ रहे कि रिलीजन वाइज बताइए, जगह पे नंबर बताइए, परसेंटेज वाइज पूछ रहा है तो असम। अगर आपसे जगह की बात पूछी जाए तो दो जगह हैं जहां पे सबसे ज़्यादा पॉपुलेशन रहती है, लक्षद्वीप में और आपका जम्मू कश्मीर में, जहां पे सबसे ज़्यादा पॉपुलेशन रहती है मुस्लिम पीपल की। लेकिन यहाँ पे परसेंटेज वाइज पूछ रहा है तो इसमें क्या आंसर बनेगा आपका, ए ऑप्शन बनेगा। और बेवकूफ़ो, यहाँ पे उन्होंने स्टेट वर्ड भी यूज़ किया हुआ है, यूनियन टेरिटरी वर्ड भी यूज़ किया हुआ है, दोनों यूज़ किए हुए हैं। तो इसका मतलब क्या बन सकता है कि स्टेट और यूनियन टेरिटरी कौन सा है, मतलब ऑप्शन के अकॉर्डिंग चलना पड़ेगा आपको। तो यहाँ पे आपको आंसर टिक करना पड़ेगा परसेंटेज वाइज। तो परसेंटेज वाइज है आपका क्या, Assam is the correct answer. Answer इसमें ए ऑप्शन बनेगा राइट आंसर। समझ आया तुम्हें? जी हाँ, जी जी जी, क्लियर हो गया आप लोगों को? हाँ, नो डाउट। देखो मैं आपको एक चीज़ बताता हूँ, देखिए एक चीज़ है, आपके दिमाग में ना चीज़ें काफ़ी आती हैं जो इस क्वेश्चन के रिगार्डिंग गलत हो सकती हैं, ध्यान से समझना मैं क्या कह रहा हूँ। अगर उसने परसेंटेज वाइज पूछा तो आपका असम टिक करोगे, परसेंटेज वाइज असम टिक करोगे। अगर आपसे पूछा कि जो मुस्लिम पीपल हैं जो इस्लाम को फॉलो करते हैं वो सबसे ज़्यादा पॉपुलेशन कहाँ पे है, तो that is in the Lakshadweep and the Jammu Kashmir. Clear हो गया, ये क्वेश्चन हो गया। अगर आपसे पूछा कि सबसे ज़्यादा पॉपुलेशन कहाँ पे रहती है आपकी मुस्लिम पीपल की, मैंने परसेंटेज नहीं बोला, ना ही इस्लाम की बात करी है, कुछ की बात नहीं करी, मैंने बोला मुस्लिम पीपल कहाँ पे सबसे ज़्यादा रहते हैं, तो आपका आंसर आएगा उत्तर प्रदेश। अप्रॉक्सीमेटली 35 मिलियन पीपल वहाँ पे रहते हैं। समझ आया? तो इसका जो आंसर बनेगा वो बनेगा आपका ए ऑप्शन बनेगा right answer, Assam is the correct answer. समझ आया आप लोगों को? जी, Assam is the correct answer. अब कुछ आपको फैक्ट्स आपको मैं यहाँ पे बताना चाहूँगा जो इंपॉर्टेंट हैं। असम के अंदर जो हैं आपके चार नेशनल, चार टाइगर रिजर्व हैं और पांच नेशनल पार्क हैं। देखिए जी कौन कौन से, नामेरी टाइगर रिजर्व है, Orang national, Orang, Orang tiger reserve है यहाँ पे, डिब्रू साइखोवा और काजीरंगा मानस, ये चार जो हैं आपके जो हैं टाइगर रिजर्व और नेशनल पार्क हैं। और पांचवा नेशनल पार्क यहाँ पे डिब्रू साइखोवा नेशनल पार्क भी यहाँ पे देखने को मिलता है। तो इसमें आंसर इसमें ए ऑप्शन बनेगा। और जम्मू कश्मीर में आपको पता है कि जो है दैट इज़ जम्मू कश्मीर का जो मतलब जो दैट इज़ एनिमल है, state animal, that is hangul, hangul is a state animal, clear. और केरल की अगर मैं बात करता हूं तो केरल में आपको पता है कि अनाईमुड़ी जो आपकी वेस्टर्न घाट की सबसे ऊंची चोटी है वो देखने को आपको मिलती है। और यहाँ पे केरल में आपकी तीन हिल्स देखने को मिलती है, मैंने आपको बताया था। कैप वर्ड से याद करना है आपको, कार्डेमम, अन्नामलाई और आपकी पालनी। बिल्कुल सदर्न मोस्ट जो सबसे साउथ मोस्ट है वो है कार्डेमम, केरल के अंदर देखने को मिलती है। लक्षद्वीप की कैपिटल है आपकी कावरत्ती। तो इसका आंसर क्या बनेगा आपका, ए ऑप्शन बनेगा right answer, Assam is the correct answer, Assam. अगला बताओ, अगला क्वेश्चन बताइए, न्यू कंज्यूमर प्रोटेक्शन एक्ट जो है इंप्लीमेंट कब किया गया हमारे देश के अंदर? कंज्यूमर प्रोटेक्शन एक्ट, एक्ट का मतलब क्या है? कंज्यूमर के ग्रीवेंसेस को सॉल्व करना, उनको प्रोटेक्ट करना, उसको मिसगाइड करने से बचाना। कंज्यूमर प्रोटेक्शन एक्ट 1986 में आया था। लेकिन यहाँ पे बात क्या है न्यू कंज्यूमर प्रोटेक्शन एक्ट की, जो आपका बिल आया था 2019 में, लेकिन इसको इंप्लीमेंट लागू कब कर दिया गया था? 2020 में लागू कर दिया गया था। और इसके अंदर बात करी गई थी कि अगर कोई जो है सेलिब्रिटी, अगर कोई सेलिब्रिटी पेड व्यूज़ के लिए और जो है गलत इंफॉर्मेशन आपको प्रोवाइड कर रहा है तो उसके अगेंस्ट केस भी जो है जारी किया जा सकता है न्यू कंज्यूमर प्रोटेक्शन एक्ट के अकॉर्डिंग। तो इस क्वेश्चन का जो आंसर बनेगा वो बनेगा 2020। आंसर इसमें बी ऑप्शन बनेगा, करेक्ट आंसर बनेगा। समझ आया जी? B option is the correct answer. Yes, B option 2020। यहां पे देखिए प्रोविजंस हैं, इसको स्क्रीनशॉट लेना, ले लेना, ठीक है। कंज्यूमर प्रोटेक्शन एक्ट 1986 में कोई सेपरेट जो है आपका रेगुलेटर नहीं था। कंज्यूमर कंप्लेंट जो थी वो फाइल करी जाती थी कंज्यूमर कोर्ट के अंदर, जहां पे जो सेलर होता था उसका ऑफिस लोकेटेड होता था। नो प्रोविजन प्रोडक्ट लाइबिलिटी की no provision, consumer could approach a civil court but not the consumer court. Clear, consumer court में नहीं जा सकता था। और डिस्ट्रिक्ट के ऊपर 20 लाख तक का केस था, स्टेट के अंदर 20 लाख से 1 करोड़ तक जा सकते थे और सेंट्रल लेवल के ऊपर आप 1 करोड़ से ऊपर जा सकते थे। ई कॉमर्स की कोई प्रोविजन नहीं थी, मेडिएशन सेल्स इसमें कोई भी लीगल प्रोविजन नहीं थी और ये सारी प्रोविजन यहाँ पे आपको कर दी गई थी। और इसमें आपको ना अमाउंट याद रखनी है, यहाँ पे जो न्यू वाला जो है आपका न्यू कंज्यूमर प्रोटेक्शन एक्ट है, इसके अंदर डिस्ट्रिक्ट के ऊपर जो है आप 1 करोड़ तक का केस डाल सकते हो, स्टेट में 1 करोड़ से 10 करोड़ का और नेशनल लेवल के ऊपर 10 करोड़ से ऊपर का केस डाल सकते हो। तो these are very important part, clear, ये आपको ध्यान रखना है। So this is very very important part, समझ आया? ठीक है। अगला देखिए, Vajasaneyi is related to which of the Vedas. आपको पता लग रहा है ये सारे जो क्वेश्चन है ना, ये ऑलरेडी मैं कहीं ना कहीं आपके जो बच्चे आप में से पढ़ रहे होंगे, 10,000 एमसीक्यू कोर्स वाले बच्चे पढ़ रहे होंगे मेरे से, तो आपको पता होगा कि हमने ये चीज़ें डिस्कस करी हुई हैं कहीं ना कहीं आपके पेड कोर्स के अंदर। तो उसको जगाओ अपनी चीज़ को कि हाँ आपने पढ़ा हुआ है, सिर्फ ऐसे मत पढ़ो कि हाँ बेसिक चीज़ें से पढ़ रहे हैं। जो बच्चे यूट्यूब से पढ़ते हैं उनके लिए शायद चीज़ें नहीं होंगी, लेकिन जो पेड कोर्सेज वाले हैं ऑलरेडी हम उनमें से काफ़ी चीज़ें डिस्कस कर चुके हैं ऑलरेडी, ठीक है। तो पढ़ो इनको और आंसर देने की कोशिश करो जी। चले, Vaja, it's called Vajasaneya is related to which of the following Veda of the following. इनमें से कौन से वेद के साथ ये संबंधित है, जल्दी से जल्दी बताओ।
जी नहीं, ये संबंधित है यजुर्वेद के साथ। ये ये वजह सेना जो होता है ये प्रेयर्स के ऊपर बात करता है, तो ये आपका यजुर्वेद के साथ संबंधित है। आंसर इसमें सी ऑप्शन बनेगा, करेक्ट आंसर बनेगा। ऋग्वेद की बात करें <coughs> तो ओल्डेस्ट वेद है आपका, oldest text of the world है। इसको पढ़ने वाला पंडित था आपका होत्री, और इसमें दस मंडल हैं, और दसवां मंडल जो है, टेंथ मंडल जो बात करता है आपका, वो पुरुषुक्ता मंडल के बारे में बात करता है, पुरुषुक्ता मंडल। और पुरुषुक्ता मंडल जो बात है वर्णा सिस्टम के बारे में, ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य, शूद्र के बारे में बात करता है। और ऋग्वेद का थर्ड मंडल जो है जिसके अंदर लिखा हुआ है गायत्री मंत्र, गायत्री मंत्र जो है ये संबंधित है सावित्री, सावित्री जी के लिए संबंधित है। समझ आया? तो ये आपको ध्यान रखना है। और उसके बाद जो यजुर्वेद की बात आते हैं, ये प्रेयर्स के लिए है, और इसको पढ़ने वाला जो पंडित है उसको हम क्या कहते हैं, अध्वर्यु, अध्वर्यु कहा जाता है, अध्वर्यु। सामवेद की अगर हम बात करते हैं तो ये म्यूजिक के लिए बात करता है, और इसको पढ़ने वाला जो पंडित है वो कहते हैं उसको उद्गात्री, उद्गात्री। अथर्ववेद की बात करते हैं तो ये आपके जो है मैजिकल मैजिकल चार्म्स, स्पेल्स की बात करता है, जो जादू टोना माना जो होता है वो अथर्ववेद के अंदर संबंधित होता है। ऋग्वेद का उपवेद है आपका आयुर्वेद, आयुर्वेद, आयुर्वेद होता है मेडिसिन के लिए, समझ आया। सामवेद का उपवेद है आपका धनुर्वेद, सॉरी सामवेद का है उपवेद गंधर्ववेद, म्यूजिक के लिए बात करता है। यजुर्वेद का जो है वो है आपका धनुर्वेद, धनुर्वेद जो आपका रिचुअल्स और सेक्रीफाइसेस के लिए बात करता है। अथर्ववेद का उपवेद है आपका that is Shilpaveda, Shilpaveda, समझ आया। और शिल्पवेद बात करता है आर्किटेक्चर के लिए, शिल्पकारी के लिए। तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या बनेगा आपका, थर्ड ऑप्शन बनेगा, करेक्ट आंसर बनेगा, that is Yajurveda is a right answer, Yajurveda, ठीक है। यजुर्वेद उसको कहते हैं वजसनेय। क्वेश्चन ध्यान से समझिए, बहुत ध्यान से क्वेश्चन समझने वाला है, टिक मत करना, ऐसे ही समझ के टिक करना। क्वेश्चन क्या बोल रहा है, लिस्ट दे रखी है और उसके कंटेंट दे रखे हैं, तो इनमें से करेक्टली मैच आपको बताना है कि कौन सा करेक्टली मैच है। ध्यान से समझिए, इनमें से कौन सा करेक्टली मैच है ये आपको ध्यान रखना है। देखिए जी क्या है, स्टेट लिस्ट, यूनियन लिस्ट और कंकरेंट लिस्ट के ऊपर बात कर रहा है। स्टेट लिस्ट में क्या होता है, स्टेट कानून बनाती है और सब कुछ स्टेट का चलता है। जैसे कि एग्जांपल हेल्थ, पब्लिक हेल्थ बिल्कुल स्टेट का सब्जेक्ट है, पुलिस स्टेट सब्जेक्ट है बिल्कुल, एजुकेशन नहीं, एजुकेशन नहीं है, एजुकेशन तो आपका कंकरेंट लिस्ट में आता है, समवर्ती सूची में आता है, तो ये तो नहीं बनेगा। तो मतलब पहला ऑप्शन आपका गलत हो गया। पब्लिक हेल्थ और पुलिस आपका स्टेट लिस्ट में आते हैं, ये ध्यान रखना है। यूनियन लिस्ट में सेंटर कानून बनाएगा जिसमें सिटीजनशिप के बारे में बात होगी, एटॉमिक एनर्जी के बारे में बात होगी, तो ये तो आपका बिल्कुल पॉइंट आपका सही है। कंकरेंट लिस्ट की बात करते हैं तो यहाँ पे सेंटर और स्टेट दोनों मिलकर कानून बनाते हैं और जिसमें आपका मैरिजेस और सिविल प्रोसीजर के लिए बात आती है, ये भी आपका पॉइंट बिल्कुल सही है, तो ये भी आपका सही है। बी और सी आपके करेक्ट हैं, तो इसलिए आंसर बनेगा आपका सी ऑप्शन बनेगा, that is third only. B and C is the correct answer, only B and C, तो आंसर इसमें थर्ड ऑप्शन बनेगा, करेक्ट आंसर बनेगा। ए ऑप्शन गलत है और बी और सी आपका बिल्कुल राइट है, तो आंसर इसमें थर्ड ऑप्शन बनेगा, करेक्ट आंसर बनेगा, right answer, third option, clear. और एजुकेशन जो है मैंने आपको बताया कंकरेंट लिस्ट में है, इसको ऐड किया गया था कंकरेंट लिस्ट में फोर्टी सेकेंड अमेंडमेंट एक्ट 1976 के अकॉर्डिंग ऐड किया गया था, जिसमें पांच सब्जेक्ट ऐड किए गए थे। वो कौन कौन से थे? एजुकेशन था, वेट एंड मेजर था, एजुकेशन था, वेट एंड मेजर था, एजुकेशन, वेट एंड मेजर, और, और क्या था यहाँ पे, administration of justice, protection of wild life, और कौन सा रह गया, एक रह गया फॉरेस्ट। तो ये हमने पांच सब्जेक्ट चेंज किए थे आपका स्टेट लिस्ट से कंकरेंट लिस्ट में। तो this is very important answer. तो आंसर इसमें क्या बनेगा, third option is the correct answer, third option. समझ आया तुम्हें? यहां पे देखो यूनियन लिस्ट में सेंटर कानून बनाती है सिर्फ और सिर्फ, जिसमें defence, banking, currency, foreign affairs, communication, ये सारे फैक्टर किसमें आते हैं, सेंटर गवर्नमेंट में आते हैं। कंकरेंट लिस्ट में देखो क्या बनता है, कंकरेंट लिस्ट मतलब समवर्ती सूची। समवर्ती सूची में देखो जिसमें दोनों कानून बनते हैं, education, forest, trade, marriage, adoption, succession, ये आपका कंकरेंट लिस्ट में होता है, जिसमें आपका सेंटर और स्टेट दोनों मिलकर कानून बनाती है। स्टेट लिस्ट में स्टेट गवर्नमेंट आपका कानून बनाती है, जैसे कि आपका पुलिस हो गया, ट्रेड हो गया, एग्रीकल्चर हो गया और इरिगेशन का कॉन्सेप्ट हो गया। तो यहाँ पे आपका स्टेट गवर्नमेंट कानून बनाती है। So these are very important, centre, state और यहाँ पे दोनों कंकरेंट लिस्ट में दोनों बनाते हैं। क्लियर हो गया आप लोगों को? तो these are very important question. अगला बताओ जी, डेमोक्रेसी जो होती है एक आपका सिस्टम होता है गवर्नमेंट का, जिसमें फाइनल पावर किसके पास होती है, किसके पास फाइनल पावर होती है। डेमोक्रेसी वर्ड का जो मतलब होता है वो होता है government to the people, by the people, for the people. ये वर्ड यूज किया था अब्राहम लिंकन जी ने, जो आपके यूएस के प्रेसिडेंट थे। तो ऑब्वियसली बात है यहाँ पे जो डेमोक्रेसी की बात आएगी तो सारी अल्टीमेट पावर किसके पास चली जाएगी, लोगों के पास चली जाएगी, to the people of India के पास चली जाएगी, जनता के पास पावर होंगी सारी की सारी। आंसर इसमें क्या बनेगा, बी ऑप्शन बनेगा। ऐसे ही आपको एक क्वेश्चन आता है प्रियम्बल के ऊपर। सो प्रियम्बल जो है, हमने प्रस्तावना जो है ये हमने किसको दिया है, तो ये भी आंसर क्या बनेगा, to the people of India. ये इसमें ऑप्शन डालेंगे कॉन्स्टिट्यूशन, प्रेसिडेंट, ऐसे ऑप्शन डालेंगे नहीं, प्रियम्बल भी हमने किसको दिया है, to the people of India को दिया है। तो इसका आंसर क्या बनेगा, बी ऑप्शन बनेगा, करेक्ट आंसर बनेगा, to the people of India. Answer इसमें बी ऑप्शन बनेगा, correct answer. Democracy, government to the people, by the people, for the people. <clears throat> अगला बताओ, मॉनेटरी पॉलिसी जो होती है हमारे देश में, ये क्या कौन फॉर्मुलेट करता है? मॉनेटरी पॉलिसी मतलब मौद्रिक नीति। पहली बात तो हर दो महीने बाद बनती है और इसका जो उद्देश्य होता है, दो उद्देश्य होते हैं, एक तो इकोनॉमिक ग्रोथ, आर्थिक विकास, और एक आपका प्राइस स्टेबिलिटी। प्राइस स्टेबिलिटी का मतलब क्या हो गया यहाँ पे आपका इन्फ्लेशन कंट्रोल, इन्फ्लेशन कंट्रोल, समझ आया? तो ये दोनों ऑब्जेक्टिव किसके होते हैं? मॉनेटरी पॉलिसी के। और मॉनेटरी पॉलिसी बनाता है मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी, जो अंतर्गत होती है आपके आरबीआई के। और मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी में छह लोग होते हैं, छह में तीन आपके गवर्नमेंट की साइड से होते हैं और तीन आपके जो होते हैं आरबीआई की साइड से अपॉइंट होते हैं। और तीन लोगों में से एक होता है आपका गवर्नर होता है इसमें से, और इस पूरी कमेटी का चेयरपर्सन भी कौन होगा? गवर्नर होगा। गवर्नर के पास एक वोट होती है, तीन मतलब छह लोगों के पास एक एक वोट होती है। कई बार क्या होता है वोट टाई हो जाते हैं। टाई मतलब क्या हो गया, तीन यस करके तीन नो करके या कुछ भी इस तरीके से। जैसे टाई हो जाती है तो टाई ब्रेकर अगेन गवर्नर होता है। गवर्नर के पास यहाँ पे वोट होती है कास्टिंग वोट, ये आपको ध्यान रखना है। तो इसमें आपकी मॉनेटरी पॉलिसी कौन फॉर्मुलेट करेगा, इसका आंसर क्या बनेगा आपका reserve bank of India, RBI करेगा। आंसर इसमें थर्ड ऑप्शन बनेगा, करेक्ट आंसर बनेगा। RBI is the correct answer, answer is C option. और आरबीआई का जो लोगो है वो कौन सा है? Tiger under palm tree. Palm मतलब ताड़ का पेड़, टाइगर है और पीछे आपका ताड़ का पेड़ है, तो आंसर इसमें थर्ड ऑप्शन बनेगा, करेक्ट आंसर बनेगा थर्ड ऑप्शन। ये है twenty fifth governor of RBI Shaktikanta Das ji, और ये है टाइगर और पीछे है ताड़ का पेड़। This is very important. और आरबीआई का जो आपका हिल्टन यंग कमीशन ने रिकमेंडेशन दी थी, हिल्टन यंग कमीशन 1926 में आया था और फर्स्ट अप्रैल 1935 को जो है आपका क्या बना था, आरबीआई बना था according to the government of India act 1934। समझ आया? और so this are very important part. चलिए जी आगे देखते हैं, अगला क्वेश्चन बताइए। हम्म क्वेश्चन देखिए जी क्या कहते हैं। क्वेश्चन कहते हैं यूएस ने यूएस ने कब ज्वाइन किया था सेकंड वर्ल्ड वॉर को? यूएस ने कब ज्वाइन किया था सेकंड वर्ल्ड वॉर को, द्वितीय युद्ध को? सेकंड वर्ल्ड वॉर हुई थी 1939 में और 1945 के बीच में लड़ाई हुई थी और 45 में इसका एंड किया गया था। यूएस पहले आपका सेकंड वर्ल्ड वॉर का पार्ट नहीं था, लेकिन ये पार्ट तब बना था जब जापान ने अटैक किया था किसके ऊपर, पर्ल हार्बर के ऊपर। पर्ल हार्बर क्या है, जो आपका नेवल बेस है किसका, यूएस का। तो अगर इसके ऊपर अटैक करेगा तो यूएस नहीं मानता, फिर तो यूएस तो मतलब क्या करके आएगा आपको पता ही है। तो यूएस ने सीधा क्या किया, यूएस ने बम गिरा दिए। किसके ऊपर बम गिरा दिए? आपके जापान के ऊपर, हिरोशिमा और नागासाकी में। लेकिन यूएस कब ज्वाइन कर गया था, 1941 में ज्वाइन कर गया था। तो आंसर इसमें क्या बनेगा, थर्ड ऑप्शन। काफी बच्चे इसमें ए ऑप्शन टिक करेंगे, वो गलत होगा, इसका आंसर 1941 होगा, क्योंकि 1941 में इन, इन्होंने अटैक किया था पर्ल हार्बर के ऊपर। यूएस उससे पहले दो साल आपकी लड़ाई में नहीं था, 41 में आया था। बात यह है यूएस ने फिर बम फेंके थे जापान के ऊपर, हिरोशिमा और नागासाकी में। हिरोशिमा में फेंका था 6 अगस्त को 1945 को, और नागासाकी में फेंका था 9 अगस्त 1945 को। और हिरोशिमा के अंदर जो बम फेंका गया था वो था लिटिल बॉय, और नागासाकी में फैट मैन। तो these are the bomb names, clear, ये ध्यान रखना, वेरी इंपॉर्टेंट पार्ट है। तो आंसर इसमें क्या बनेगा, थर्ड ऑप्शन बनेगा राइट आंसर। 1941 is the correct answer, 1941। अच्छा, सेकंड वर्ल्ड वॉर को जीतने वाले लोग कौन थे? आपका फ्रांस था, ठीक है, और रशिया था, यूएस था, चाइना था और यूके था। और ये पांचों देश ही आपके क्या बने थे, पांचों देश ही इन्होंने क्या बनाया था आपका आगे यूएन बनाया था, यूनाइटेड नेशन, जो आपके ये पांच ही परमानेंट मेंबर बने थे जिनके पास वीटो पावर है। तो आंसर इसमें क्या बनेगा, सी ऑप्शन बनेगा, करेक्ट आंसर बनेगा। C option is the correct answer. समझ आया तुम्हें? देखो जी, सेकेंड वर्ल्ड वॉर बहुत बुरा हाल था उस टाइम पे। अगला देखिए जी क्या कहता है, अगला क्वेश्चन देखिए, इनमें से कौन सी जो रॉक है वो मेटामॉर्फिक रॉक नहीं है, नॉट ए मेटामॉर्फिक रॉक। मैंने आपको बताया था तीन टाइप की रॉक होती है, एक होता है इग्नियस रॉक्स, जिसे हम क्या कहते हैं आग्नेय चट्टानें, जो आपका बनता है मैग्मा को सॉलिडिफाई करके, मैग्मा कूल हो गया, ठंडा हो गया, जम गया। उसके बाद बनते हैं इसके सेडिमेंट छोटे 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 छोटे, तो that is called sedimentary rocks, जिसे हम कहते हैं अवसादी चट्टानें, जहां पे आपको मिलते हैं आपके फॉसिल फ्यूल्स जैसे नेचुरल गैस, ऑयल वगैरह देखने को मिलता है। फिर इनके ऊपर, दोनों के ऊपर हीट और प्रेशर पड़ता है तो आपकी रॉक चेंज हो जाती है, जिसे हम क्या कहते हैं मेटामॉर्फिक रॉक उसको कहा जाता है। और इसमें मेटामॉर्फिक रॉक में जो है कौन सी जो है नॉट ए मेटामॉर्फिक रॉक, इनमें से कौन सी जो है मेटामॉर्फिक रॉक नहीं है वो आपको बताना है। लेकिन मैं आपको एक चार्ट दिखाना चाहूँगा। यहाँ पे देखिए ये इग्नियस और सेडिमेंट्री रॉक्स हैं। ग्रेनाइट चेंज हो जाती है नीस के अंदर मेटामॉर्फिक में, क्ले और शेल चेंज होती है शिस्ट में, सैंडस्टोन चेंज हो जाता है क्वार्ट्जाइट में, क्ले और शेल चेंज हो जाती है आपकी स्लेट में और फाइलाइट में, कोल चेंज हो जाता है आपका एंथ्रासाइट ग्रेफाइट में, लाइमस्टोन चेंज हो जाता है मार्बल में। तो these are all the metamorphic rocks और these are the igneous and the sedimentary rocks. समझ आया आप लोगों को? तो ये आपको पता होना चाहिए। ये क्वेश्चन पूछ रहा है कि इनमें से कौन सी मेटामॉर्फिक रॉक नहीं है, तो ये सारे ऑप्शन आपको देख लीजिए और यहाँ पे आप टिक कर दीजिए आंसर। मार्बल तो है ही है, ठीक है, क्वार्ट्जाइट भी है और ग्रेफाइट भी है, तो गैब्रो नहीं है। तो आंसर इसमें क्या बनेगा आपका, फोर्थ ऑप्शन बनेगा, करेक्ट आंसर बनेगा। Fourth option is the correct answer. समझ आया जी? D is the correct answer, D is the correct answer, D is the right one. चलो अगला देखो, अगला देखिए जी, हम्म क्वेश्चन ये है, क्वेश्चन ये कह रहा है, ये देखो यार, बॉम्बे को, बॉम्बे को जो है कैपिटल, बॉम्बे प्रेसिडेंसी का कैपिटल कब घोषित किया गया था? When was a Bombay declared the capital of Bombay presidency? Bombay presidency जिसमें आपका प्रेसिडेंसी वहां पे होती थी जहां पे आपके गवर्नर अपॉइंट होते थे, तो गवर्नर होते थे, गवर्नर सॉरी गवर्नर होते थे, फिर बाद में गवर्नर जनरल अपॉइंट होने लगे, तो वो उनको हम प्रेसिडेंसी कहते थे। लेकिन क्वेश्चन यहाँ पे किया है कि बॉम्बे को, बॉम्बे को कैपिटल घोषित किया गया था बॉम्बे प्रेसिडेंसी का, ये कब घोषित किया गया था? जब इन्होंने एंग्लो मराठा वॉर हुई थी और मराठास हार गए थे। एंग्लो मराठा वॉर के बाद इसमें मराठा हार गए थे और कैपिटल घोषित किया गया था 1819 में। आंसर इसमें क्या बनेगा आपका? थर्ड ऑप्शन बनेगा करेक्ट आंसर। 1819 is the correct answer. Yes, very good, very good. 1819 is the correct answer. 1829 आपको पता है क्या है? सती प्रथा को बैन किया गया था, सती सिस्टम को खत्म किया गया था, विलियम बेंटिक ने किया था। और इसमें जो मेजर रोल था आपका राजा राम मोहन राय जी का भी था, राजा राम मोहन राय। और राजा राम मोहन राय जो हैं ये इंग्लिश को भी सपोर्ट करते थे। राजा का टाइटल इनको दिया था अकबर द्वितीय ने, अकबर सेकंड ने दिया था। और इनको फादर ऑफ इंडियन रेनेसा भी कहा जाता है, फादर ऑफ इंडियन रेनेसा यानी कि रीबर्थ, हमारे जो है हमारे पूरे देश का रीबर्थ, पुनर्जन्म के दाता, that is Raja Ram Mohan Roy. Clear. और ये ब्रह्मो समाज से संबंधित है, 1828 में बनाया था कैलकाटा के अंदर। वेरी इंपॉर्टेंट पार्ट। तो आंसर इसमें सी ऑप्शन बनेगा, करेक्ट आंसर बनेगा सी ऑप्शन। चलिए जी आंसर बताइए। Who presided over the special session of the Calcutta? Special session हुआ था कैलकाटा का 1920 में, और in in which the resolution of non cooperation movement was passed. देखिए जी क्या है, असहयोग आंदोलन पास किया गया था। कौन सा स्पेशल सेशन था आपका कैलकाटा का 1920 का, जिसमें प्रेसिडेंट कौन थे? इसमें प्रेसिडेंट कौन थे जल्दी से जल्दी बताइए। देखिए अगर हम बात करें तो आपका लॉन्च हो गया था 1 अगस्त 1920 को, जब गांधी जी ने लॉन्च कर दिया था non cooperation movement. Non cooperation movement launch इसीलिए किया गया था क्योंकि जलियांवाला बाग हत्याकांड हुआ था, मैसेकर हुआ था, और इसमें जनरल डायर को दोषी मान के इनको वापस भेज दिया गया था लंदन में, लेकिन कुछ उनके ऊपर कार्रवाई नहीं हुई। तो गांधी जी ने नॉन कॉपरेशन मूवमेंट लॉन्च किया। नॉन कॉपरेशन मूवमेंट के अंदर जो है पूरी की पूरी जनता, एक पूरी की पूरी जनता इकट्ठी हो गई थी, मास बेस्ड मूवमेंट बनी थी। और पहली बार ऐसा हुआ था पूरा देश इकट्ठा हुआ हुआ था। और गांधी जी ने यहाँ पे बोला था कि हम एक साल में आज़ादी ले लेंगे। तो आपसे पूछा जाता है कि इंडिपेंडेंस इन वन ईयर, ये स्लोगन किसने दिया था? गांधी जी ने। कब दिया था? नॉन कॉपरेशन मूवमेंट में। और इसमें बोला था बायकॉट कर दो, उस बच्चों को बोला था स्कूल मत जाओ, और जो जितने भी फॉरेन गुड्स हैं उसको बायकॉट कीजिए, स्वदेशी के ऊपर बात कर दी गई थी, स्वदेशी चीज़ें अपॉइंट करें करी गई थी और जो खादी है उसको नेशनल ड्रेस बनाया गया था, चरखा जो हमारा नेशनल सिंबल बन गया था। तो बात यहाँ पे ये है कि ये स्पेशल सेशन में प्रेसिडेंट कौन थे? That was Lala Lajpat Rai. Answer इसमें क्या बनेगा आपका? थर्ड ऑप्शन बनेगा correct answer, Lala Lajpat Rai. Lala Lajpat Rai वही हैं लाल बाल पाल, आपको पता होगा तीन लोग हैं, एक्सट्रीमिस्ट लोग हैं ये। लाला लाजपत राय की जो डेथ हुई थी वो हुई थी आपके जब साइमन कमीशन देश में आया था और सॉन्डर्स ने लाठी चार्ज किया था, ऑर्डर दिया था स्कॉट ने, तब इनकी जो है डेथ करी गई थी और बाद में बदला लिया गया था, भगत सिंह ने बदला लिया था इसका, लाला लाजपत राय जी की डेथ का, और किस किसको मार के, साइमन जो है सॉन्डर्स को मार के बदला लिया था। तो this is very important, answer इसमें थर्ड ऑप्शन बनेगा। मोतीलाल नेहरू जी, आपको दो पॉइंट याद रखने हैं मोतीलाल नेहरू जी के लिए। एक तो स्वराज पार्टी ये बनी थी 1923 में, जिसके प्रेसिडेंट कौन थे? सी आर दास थे, और मोतीलाल नेहरू जो थे वो जनरल सेक्रेटरी थे। और मोतीलाल नेहरू ने एक कॉन्स्टिट्यूशन रिपोर्ट प्रस्तुत करी थी 1928 की, जिसे आप कहते हैं नेहरू रिपोर्ट, वो आपके मोतीलाल नेहरू जी ने दी थी। जवाहरलाल नेहरू जी की बात करते हैं, 29 में आपका स्वरा, पूर्ण स्वराज सेशन था, लाहौर सेशन रिवर रावी के किनारे पे, और 26 जनवरी 1930 को पहला इंडिपेंडेंस डे भी इन्होंने सेलिब्रेट किया था। गांधी जी पहली और आखिरी बार प्रेसिडेंट थे 1924 में बेलगांव सेशन में, बेलगांव सेशन कर्नाटक में पहली और आखिरी बार। तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या बनेगा आपका? Third option, Lala Lajpat Rai is the correct answer, Lala Lajpat Rai. समझ आया तुम्हें? लाला लाजपत राय। तो यहाँ पे लाला लाजपत राय जी के बारे में देख लीजिए, ये आपको मैंने लाल बाल पाल के बारे में बता दिया। पंजाब नेशनल बैंक जो आप, आपका है उनको स्टार्ट इन्होंने करवाया था। इनको पंजाब केसरी के नाम से भी जानते हैं, शेरे पंजाब के नाम से भी इनको जाना जाता है। और इन्होंने 1897 में हिंदू ऑर्फन रिलीफ मूवमेंट चलाई थी, जिसके अंदर जो है क्रिश्चियन मिशंस जो है उनको उनकी मतलब बच्चों की कस्टडी को क्रिश्चियंस के पास जाने से रोका जाता था। और this is very important, untouchability के लिए इन्होंने जो है आपका लड़ाई लड़ी थी। और जब इनको लाठी चार्ज किया गया था तो इन्होंने क्या, इन्होंने एक वर्ड यूज किए थे, I declare that the blows struck at me today will be the last nails in the coffin of the British rule in India. मतलब मेरे ऊपर जो एक लाठी भी चार्ज करी गई है तो वो हर एक लाठी का जवाब अंग्रेजों को मिलेगा, और ये जो है उनका पतन होने के लिए ये लाठियां चला रहे हो, जितनी लाठियां चलेंगी उतना जल्दी आपका पतन होगा। तो ये वर्ड इन्होंने यूज किए थे आपके, that is the Lala Lajpat Rai ji ने। समझ आया? तो आंसर इसमें आपका Lala Lajpat Rai is the correct answer. चलिए जी अगला आंसर बताइए। अगला देखिए क्वेश्चन देखिए जी क्या कहता है, who publish the human development index, HD index. HD index के बारे में पहली बार किसने बात करी थी? महबूबुल हक ने बात करी थी। ये कौन है? महबूबुल हक कौन है? महबूब महबूबुल हक हैं जो है पाकिस्तान के इकोनॉमिस्ट हैं, तो उन्होंने ये बात करी थी। और ये जो है डेटा कौन देता है? यूएनडीपी देता है, यूनाइटेड नेशन डेवलपमेंट प्रोग्राम, जिसके हेडक्वार्टर कहाँ पे हैं? न्यूयॉर्क के अंदर हैं। और ये एचडी इंडेक्स में हम तीन चीज़ों को काउंट करके चलते हैं। वो तीन चीज़ें कौन सी हैं? हेल्थ, वेल्थ और एजुकेशन, ये तीन चीज़ों को हम कैलकुलेट करके चलते हैं। तो आंसर इसमें सी ऑप्शन बनेगा। और आपका यूएनडीपी और ह्यूमन, जो है ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स के अंदर जो इनइक्वालिटी होती है उसके बारे में बात करता है, जेंडर, जेंडर इनइक्वालिटी इंडेक्स के बारे में बात करता है। तो ये सारी बातें जो है आपकी कौन करता है? यस जी बिल्कुल यूएनडीपी करता है। तो आंसर इसमें सी ऑप्शन बनेगा, करेक्ट आंसर बनेगा। UNDP is the correct answer. समझ आया तुम्हें जी? 1990 में पहली बार बात करी गई थी ये। अगला बताइए। हम्म जी जी जी, अब देखिए जी क्या कहता है। तारकुंदे कमेटी, तारकुंदे कमेटी बिठाई गई थी 1975 में। 1975 की बात चल रही है, ध्यान रखना। ये किस चीज के लिए थी? तारकुंदे कमेटी ने बोला था आपकी किस चीज के लिए बोला था? इलेक्टोरल रिफॉर्म्स के लिए बोला था, निर्वाचन सुधारों के लिए बोला था। आंसर इसमें क्या बनेगा? फोर्थ ऑप्शन बनेगा करेक्ट आंसर। अब इलेक्टोरल रिफॉर्म में इन्होंने क्या बातें करी थी? इन्होंने बात करी थी कि जो इलेक्शन कमीशन है वो आपका तीन मेंबर बॉडी बना दिया जाए, क्योंकि उस टाइम पे एक ही होता था। और तीन मेंबर बॉडी कब बनी थी? जब आपको मैंने बताया था सिक्सटी फर्स्ट अमेंडमेंट एक्ट 1988 हुआ था, जो इंप्लीमेंट हुआ था 89 में, तब जाके ये तीन मेंबर बॉडी यहाँ पे बनी गई थी। और इन्होंने बताया था कि मिनिमम एज जो होगी वो 18 साल कर दी जाए वोटिंग की। और ये बात भी कब पूरी हुई थी? सिक्सटी फर्स्ट अमेंडमेंट के अकॉर्डिंग पूरी हुई थी। और इनका दूसरा उद्देश्य क्या था? फ्री एंड फेयर इलेक्शन करवाओ, और जिसके अकॉर्डिंग जो है फ्री एंड फेयर इलेक्शन करवाओ और आपके जो है लोगों को बिठाओ उस चीज़ के लिए, काउंसिल बनाओ कि आपका प्रॉपर तरीके से इलेक्शन अच्छे तरीके से हो जाए। और एक क्वेश्चन आपका और पूछा, अच्छा एक इन्होंने एक और पॉइंट इन्होंने और दिया था तारकुंदे कमेटी ने, और इन्होंने बोला था कि आप जितने भी आपके ये टीवी पे जितने भी प्रोग्राम्स आते हैं, आपको इलेक्शन वगैरह का सब कुछ करते हैं, तो ये एक इसके लिए कानून बनना चाहिए, स्टैट्यूटरी बॉडी बननी चाहिए। और ये इन्होंने वर्ड यूज़ किए थे तारकुंदे कमेटी ने। That is the fourth option is the correct answer. समझ आया जी? हम्म हाँ, एक ये पूछा जा सकता है तारकुंदे कमेटी में चेयरपर्सन तो तारकुंदे ही हैं, और इनके दूसरे पर्सन कौन थे यहाँ पे? एम आर एम आर मसाई, ये दूसरे पर्सन थे। एम आर मसाई भी यहाँ पे इन्वॉल्व थे। तो आंसर इसमें डी ऑप्शन बनेगा राइट आंसर, इलेक्टोरल रिफॉर्म। चलिए जी अगला आंसर बताइए। नाबार्ड का मतलब क्या होता है? What is the meaning of NABARD? NABARD का मतलब क्या है? National Bank for Agriculture and Rural Development. National Bank for Agriculture and Rural Development ये कब बना था? 12 जुलाई 1982 को बना था। और ये किसकी कमेटी की रिकमेंडेशन से? क्रैफी कार्ड कमेटी की रिकमेंडेशन से।
और क्रैफी कार्ड कमेटी के चेयरपर्सन कौन थे? शिवरमन। तो आप ऐसे भी कह सकते हो कि शिवरमन कमेटी की रिकमेंडेशन से बना था। और इनका जो उद्देश्य होता है वो एग्रीकल्चर और रूरल डेवलपमेंट इनका मेन उद्देश्य होता है। तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या बनेगा? National Bank for Agriculture and Rural Development. Answer इसमें बी ऑप्शन बनेगा, करेक्ट आंसर बनेगा। और नाबार्ड जो है ये लोन किसको प्रोवाइड करती है? आरआरबी को। और मेनली सीधी सी बात है, एग्रीकल्चर और रूरल डेवलपमेंट में हेल्प करवाएगी, कोऑपरेटिव सोसाइटीज को ये लोन प्रोवाइड करती है। So these are very important. और इसके हेडक्वार्टर कहाँ पे है? मुंबई के अंदर है, मुंबई के अंदर है। और अच्छा, नाबार्ड के पास एक फंड होता है जिसे हम क्या कहते हैं? RIDF. What is this RIDF? This is called Rural Infrastructure Development Fund. जो आपके रूरल एरियाज के अंदर इंफ्रास्ट्रक्चर को बिल्डअप करने के लिए फंड होता है, ये किसके पास होता है? अगेन नाबार्ड के पास होता है। आंसर इसमें बी ऑप्शन बनेगा, करेक्ट आंसर बनेगा NABARD. NABARD is known as National Bank for Agriculture and Rural Development, 1982 में बना था। अगला बताओ, आरआरबी के ऊपर क्वेश्चन है, RRBs are sponsored by, RRBs are sponsored by. देखिए आरआरबी जो है वो तीन चीजों से बनता है। वो तीन चीजें कौन सी हैं? सेंट्रल गवर्नमेंट है, स्टेट गवर्नमेंट है और एक आपका स्पॉन्सर बैंक है। समझ आया? आपका प्रॉफिट हो नुकसान हो, सेंट्रल गवर्नमेंट के पास आपका 50% है, स्टेट गवर्नमेंट जो है आपका 15% रखती है और उसके बाद स्पॉन्सर बैंक के पास आपका 35% हिस्सा आता है। जाने के नुकसान हो फायदा हो, स्पॉन्सर बैंक 35% देंगे। और ये स्पॉन्सर बैंक जो होते हैं ये हमेशा आपके नेशनलाइज्ड बैंक होते हैं, नेशनलाइज्ड बैंक होते हैं। तो इसमें देखिए जी स्पॉन्सर बात कर रहा है तो आपका आंसर क्या बनेगा? Nationalised commercial bank. आंसर इसमें क्या बनेगा? ए ऑप्शन बनेगा। अगेन मैंने आपको बताया हुआ है कि आरआरबी को मतलब पैसे कौन देता है? आपका नाबार्ड, अभी मैंने आपको बताया था। समझ आया? और एक चीज आपको और बताता हूं, हमारे देश में दो बार नेशनलाइजेशन हुई थी बैंकों की। एक तो हुई थी 19 जुलाई 1969 को, जब आपके 14 बैंकों का राष्ट्रीयकरण किया गया था और जिसमें पेड अप कैपिटल रखी गई थी 50 करोड़ ईच बैंक के अंदर। दूसरा था 15 अप्रैल 1980 के बीच में, और जहां पे आपके 6 मोर बैंकों का नेशनलाइजेशन किया गया और पेड अप कैपिटल रखी गई थी 200 करोड़ रुपए ईच, 200 करोड़ रुपए हर बैंक में रखा गया था। तो इस क्वेश्चन का आंसर इसमें ए ऑप्शन बनेगा, करेक्ट आंसर बनेगा। समझ आया आप लोगों को जी? A option is the correct answer, nationalised bank is the right answer. अगला बताओ, ये बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपका, आंसर बताओ इसमें।
In which economy system do we found the consumer sovereignty? Consumer sovereignty का मतलब क्या होता है कि कंज्यूमर भगवान है। जैसे कंज्यूमर के पास चॉइसेस होंगी कि वो करना क्या चाहता है। जैसे कि आज हमारे देश में, आज तो मैं हमारे देश की तो मैं बात नहीं करूंगा, बहुत सारे जैसे यूएस वगैरह के अंदर हैं, ठीक है, हमारा देश भी आधा आधा जो है कंज्यूमर सॉवरेनिटी की तरफ आता है और आधा सोशलिज्म में आता है। कंज्यूमर सॉवरेनिटी वहाँ पे होती है जहाँ पे आपकी कैपिटलिस्ट इकोनॉमी होती है। आंसर इसमें सी ऑप्शन बनेगा, क्योंकि यहाँ पे क्या होता है, प्राइवेट प्लेयर्स का काम होता है, यहाँ पे गवर्नमेंट का कंट्रोल कोई भी नहीं होता। गवर्नमेंट कंट्रोल कोई नहीं है तो मतलब क्या हो गया, लेजेस फेयर का फिनोमिना इसमें देखने को आपको मिलेगा, लेजेस फेयर का। तो गवर्नमेंट का कोई कंट्रोल नहीं है, प्राइवेट सेक्टर का कंट्रोल है। लेजेस फेयर का फिनोमिना है जिसमें आपका कंज्यूमर जो है भगवान है, कंज्यूमर सॉवरेनिटी is there. समझ आया? Consumer sovereignty is there, consumer sovereign है वहां पे, कंज्यूमर जो है आपका सी ऑप्शन बनेगा, करेक्ट आंसर बनेगा। Consumer sovereignty is there, clear. इसमें गवर्नमेंट का कोई कंट्रोल नहीं है और इसमें सारा जो कंट्रोल है वो है आपका प्राइवेट सेक्टर का, प्राइवेट सेक्टर का। तो आंसर इसमें क्या बनेगा आपका, थर्ड ऑप्शन बनेगा, capitalism is the correct answer. Very very important part, clear. Laissez faire का फिनोमेना भी कैपिटलिज्म में देखने को मिलता है। सोशलिज्म वेलफेयर सोसाइटी के लिए काम करता है और गवर्नमेंट का कंट्रोल सारा होता है। और हमारे देश में इकोनॉमी जो है वो कौन सी है, मिक्स्ड इकोनॉमी देखने को मिलती है। तो इसका आंसर क्या बनेगा आपका, सी ऑप्शन बनेगा, करेक्ट आंसर बनेगा। समझ आया तुम्हें जी? ये देखिए जी, ठीक है, ये देख लो, प्योर प्लान्ड इकोनॉमी जिसमें आपका कम्युनिज्म आता है। फॉर एग्जांपल आगे चलते हैं मिक्स्ड इकोनॉमी में जिसमें सोशलिस्ट और कैपिटलिस्ट दोनों आते हैं। और फिर आ गया प्योर मार्केट कंपटीशन जो आपका जो है आपका that is free market का कॉन्सेप्ट आ गया जिसमें कंपटीशन है, कैपिटलिज्म की तरफ चला जाता है। तो these are very important part जो आपकी इकोनॉमीज के साथ संबंधित हैं। चलिए जी अगला आंसर बताइए। हाँ, आरआरबी जो बने थे वो 1975 में बने थे, आरआरबी 1975 में बने थे, वो तो मैंने कितने बार आपको याद होगी होंगी चीज़ें अब तो ये। चलिए जी अगला आंसर बताइए। क्वेश्चन देखिए जी क्या कहता है, फेडरल गवर्नमेंट का, फेडरल गवर्नमेंट का बारे में बात कर रहा है। फेडरल गवर्नमेंट का मतलब क्या होता है, संघीय सरकार का मतलब क्या होता है। मैंने आपको बताया था संघीय सरकार का मतलब क्या होता है कि आपका तीन जगह के ऊपर पावर डिवाइडेड होती हैं, सेंटर की अपनी पावर है, स्टेट की अपनी पावर है, लोकल गवर्नमेंट की अपनी पावर है, जिसमें पंचायत और म्युनिसिपैलिटी आती हैं, जिसमें आपकी division of power, decentralisation of power की बात आती है। तो ये तो आपका पॉइंट पहला तो सही बनेगा, पहला पॉइंट सही बना। दूसरा बात करते हैं सुप्रीमेसी ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन, बिल्कुल आपका कॉन्स्टिट्यूशन जो है हमेशा सुप्रीम रहेगा। फ्लेक्सिबल कॉन्स्टिट्यूशन, फ्लेक्सिबल कॉन्स्टिट्यूशन नहीं बनेगा। इंडिपेंडेंट जुडिशरी, बिल्कुल इंडिपेंडेंट जुडिशरी यहां पे बनेगी। समझ आया जी हाँ। अब आप कुछ फैक्ट लिखिए जो मैं आपको बताना चाहूँगा कि आपका जो फेडरल गवर्नमेंट के अंदर रिटर्न कॉन्स्टिट्यूशन तो होता ही होता है, रिटर्न कॉन्स्टिट्यूशन यहाँ पे लिख देते हैं जो ऑप्शन है, रिट, आ, लिख लो, ये रिटर्न कॉन्स्टिट्यूशन होता है, ये आपके फैक्टर होते हैं यहाँ पे फेडरल गवर्नमेंट के। रिटर्न कॉन्स्टिट्यूशन तो होगा, डिवीजन ऑफ पावर भी होगा, फ्लेक्सिबल ना होके वहां पे क्या होता है, रिजिड कॉन्स्टिट्यूशन होता है। रिजिड कॉन्स्टिट्यूशन यहाँ पे देखने को आपको मिलेगा, समझ आया। डिवीजन ऑफ पावर भी आपको देखने को यहाँ पे मिलती है, इंडिपेंडेंट जुडिशरी भी आपको देखने को मिलती है, और प्लस बाई कैमरल लेजिस्लेचर भी देखने को आपको मिलेगा, यानी कि आपके दो हाउसेज होंगे वहां पे जो कंट्रोल कर रहे होंगे। समझ आया आप लोगों को जी। सो ये आपके जो है फैक्टर आपको देखने को मिलते हैं जी। तो आंसर इसमें क्या बनेगा आपका, one two four is the correct answer, one two four answer इसमें थर्ड ऑप्शन बनेगा। और गलती करोगे पेपर में आप इसको भी टिक कर जाओगे तो ये नहीं है, ये फ्लेक्सिबल की जगह के ऊपर क्या है हमारा रिजिड कॉन्स्टिट्यूशन है, ये ध्यान रखना। आंसर इसमें थर्ड ऑप्शन बनेगा, करेक्ट आंसर बनेगा, third option is the correct answer. अगला बताओ, अगला बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, प्रोफेसर मोहम्मद यूनुस जो हैं ये फाउंडर हैं किस बैंक के? मोहम्मद यूनुस जो हैं वो किस बैंक के फाउंडर हैं, ये आपका क्वेश्चन है। तो ये बैंक है आपका ग्रामीण बैंक, जो बांग्लादेश में कॉन्सेप्ट स्टार्ट हुआ था। जो रीजनल रूरल बैंक का कॉन्सेप्ट हुआ था वो इनके थ्रू ही स्टार्ट हुआ था, मोहम्मद यूनुस के through. Grameen bank Bangladesh is the correct answer. Answer इसमें third option is the correct answer, third option is the right answer, third option clear हो गया आप लोगों को। ये आपका ग्रामीण बैंक का कॉन्सेप्ट इन्होंने दिया था मोहम्मद यूनुस जी ने, तभी आपका आरआरबी का कॉन्सेप्ट पूरे वर्ल्ड वाइड फेमस हुआ था। कमर्शियल बैंक की अगर मैं बात करूं, ये मैं कंट्री की बात नहीं करूंगा अभी, कमर्शियल बैंक की अगर मैं बात करूं तो हमारे देश में कमर्शियल बैंक सबसे बड़ा कौन सा है, एसबीआई, क्योंकि वो करता है प्रॉफिट के लिए काम, बिजनेस करता है। कोऑपरेटिव बैंक्स होते हैं वो तीन लेवल के ऊपर है हमारे देश के अंदर, एक होता है विलेज लेवल के ऊपर, एक होता है आपका डिस्ट्रिक्ट लेवल के ऊपर, और एक होता है आपका स्टेट लेवल के ऊपर। और इसमें एपेक्स बैंक जो होगा वो स्टेट होगा, स्टेट कोऑपरेटिव बैंक आपका एपेक्स बैंक देखने को आपको मिलता है, स्टेट कोऑपरेटिव बैंक, ठीक है। डिस्ट्रिक्ट वाला जो होता है उसको हम क्या कहते हैं, सेंट्रल कोऑपरेटिव बैंक। पर विलेज वाला जो होता है उसको हम क्या कहते हैं, प्राइमरी कोऑपरेटिव बैंक। और इसमें एपेक्स बैंक है आपका स्टेट कोऑपरेटिव बैंक। और कोऑपरेटिव बैंक्स को पैसा कौन देता है, NABARD. State Bank of India is the आपको बताया था। और स्टेट बैंक ऑफ इंडिया बना कब था, 1 जुलाई 1955 को, ठीक है। और इससे पहले इसका नाम क्या था, Imperial Bank of India. Imperial Bank of India 1921 में बना था, समझ आया। उसके बाद जो है 1 जुलाई 1955 को इसका नाम चेंज हो गया था आपका स्टेट बैंक ऑफ इंडिया। तो आंसर इसमें क्या बनेगा जी आपका, थर्ड ऑप्शन बनेगा। Who is called the Indian Napoleon? Indian Napoleon किसे कहते हैं? इंडियन नेपोलियन देखिए, देखिए नेपोलियन की अगर मैं बात करूं तो इसको जो पर्सन है नेपोलियन जो आपके वर्ल्ड वाइड हैं, तो ये the child of French revolution भी कहते हैं नेपोलियन को। लेकिन अदरवाइज इंडियन नेपोलियन किसे कहते हैं, तो वो कहा जाता है समुद्रगुप्त को। आंसर इसमें बी ऑप्शन बनेगा। समुद्रगुप्त को किसने बोला था, वी ए स्मिथ ने बोला था। वी ए स्मिथ ने बोला था समुद्रगुप्त को, दैट इज इंडियन नेपोलियन. और समुद्रगुप्त की बात करते हैं तो इनको कविराज भी कहते हैं, कविराज। और वीणा के ऊपर सिक्का, वीणा जो है, वीणा, वीणा बजाते हुए सिक्कों के ऊपर इनकी पिक्चर भी थी। बहुत सारे कवि इनके राम, अ, दरबार में रहते थे। समुद्रगुप्त की एक इंस्क्रिप्शन थी, that is Prayag Prashasti inscription. जो ये इंस्क्रिप्शन थी ये किसकी थी? हरिसेन की, हरिसेन की। और ये इसे हम इलाहाबाद पिलर इंस्क्रिप्शन के नाम से भी जानते हैं। इलाहाबाद पिलर इंस्क्रिप्शन प्रयाग प्रशस्ति हरिसेन की थी, जो समुद्रगुप्त के बारे में हमें बताती है। Answer is D option is the correct answer. Chandragupta Vikramaditya की अगर हम बात करते हैं, विक्रमादित्य, विक्रमादित्य जिसे कहते हैं हम चंद्रगुप्त सेकंड, चंद्रगुप्त सेकंड। और इनके टाइम पे पहला चाइनीज पिलग्रिम आया था फाहियान, जो हमारे देश में आया था पहला चाइनीज। और इनके नाम पे आयरन पिलर मेहरौली के अंदर, आयरन पिलर मेहरौली के अंदर जो संबंधित है वो चंद्रगुप्त विक्रमादित्य के साथ संबंधित है। अशोक की बात करते हैं, अशोक को बुद्ध धर्म में कन्वर्ट किसने करवाया था? उपागुप्त ने। उपागुप्त जिसे आप मोगालीपुत्तिस भी कहते हैं। और इन्होंने थर्ड बुद्धिस्ट काउंसिल करवाई थी वो अशोक ने पाटलिपुत्र में। और चेयरपर्सन कौन थे? मोगालीपुत्तिस। और इन्होंने एक पुस्तक लिखी थी, that is, that is Abhidhamma Pitaka, जो आपके बुद्धिज्म में पिटक मशहूर है, आपकी फेमस तीन होली बुक्स हैं, विनय पिटक, उदय, अ, विनय पिटक, अ, विनय पिटक और, अ, विनय पिटक, सुत्त पिटक, अभिधाम पिटक। तो ये थर्ड बुक जो है अशोक के टाइम पे लिखी गई थी, ये वाली, समझ आया। और उसके बाद जो है पाली लैंग्वेज में लिखी गई है। अशोक ने जो है बुद्ध धर्म का प्रचार करवाया साउथ में, that is in the, that is in the Sri Lanka, Thailand and Indonesia वगैरह देशों के अंदर। चंद्रगुप्त मौर्य की अगर हम बात करते हैं तो मौर्य वंश के संस्थापक हैं। कौटिल्य, विष्णुगुप्त और चाणक्य की मदद से इन्होंने किसको हराया था? नंद वंश के राजा धनानंद को हराया था। नंद वंश को हरा के इन्होंने अपना रूल स्थापित कर लिया था यहाँ पे इंडिया में मौर्य वंश। और मौर्य जो है, चंद्रगुप्त मौर्य जो है जैन धर्म को फॉलो करते हैं और ये भद्रबाहु के साथ चले गए थे साउथ इंडिया में। और वहाँ पे चंद्रगिरी हिल्स जो इंडिया में आया था वो सेल्यूकस निकेटर ने भेजा था। किसके दरबार में? मौर्य के दरबार में, चंद्रगुप्त मौर्य के दरबार में। And person was Megasthenes, Megasthenes भेजा था। और मेगस्थनीज ने पुस्तक कौन सी लिखी थी? इंडिका, इंडिका पुस्तक लिखी थी। तो आंसर इसमें बी ऑप्शन बनेगा, करेक्ट आंसर बनेगा बी ऑप्शन। अगला बताइए, कोई दिक्कत देखो? नहीं नहीं, उसमें यूट्यूब में देखो, है ना, चेक करते रहा करो, बीच में है ना क्रिएचर्स आ रहे हैं बीच में ऐसे। अगला क्वेश्चन देखिए जी, after every, after every general election which house of the parliament are reconstituted.
हर इलेक्शन के बाद कौन सा हाउस ऑफ द पार्लियामेंट है जो दोबारा से पुनर्गठित किया जाता है? After each election ji, after every general election जो है आपका कौन सा हाउस पार्लियामेंट का रिकॉन्स्टिट्यूट किया जाता है? देखिए हम पार्लियामेंट की बात करें तो लोकसभा है, राज्यसभा है और उसके बाद जो है आपका प्रेसिडेंट होता है। इसके तीन पार्ट होते हैं, दो हाउसेज हैं, इसको हम क्या कहते हैं, bicameral legislature. Bicameral legislature की पहली बात हुई थी 1919 में, लेकिन इसका पूरा प्रावधान जो आ गया था 1935 के एक्ट में आया था। और बाई कैमरल लेजिस्लेचर हमने ब्रिटेन कॉन्स्टिट्यूशन से हमने बोरो किया है ये आइडिया। अब बात है जब इलेक्शन होता है तो कौन सा हाउस द्वारा से बनाया जाता है? Only the Lok Sabha, only the Lok Sabha. Rajya Sabha जो होता है परमानेंट हाउस होता है, इसके एक बटा तीन सदस्य जो होते हैं हर दो साल बाद रिटायर होते हैं, दो साल बाद इनकी फिलिंग करी जाती है। और राज्यसभा के सदस्यों को चुनते कौन है? स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली, यानी कि आपके विधानसभा के चुने हुए लोग, यानी कि इलेक्टेड लोग, जिसे हम क्या कहते हैं एमएलएज, वो चुनते हैं। समझ आया? बट हाँ ये याद रखना कि मेंबर्स का कार्यकाल छः साल होता है, परमानेंट हाउस होता है राज्यसभा, लेकिन लोकसभा द्वारा से रिकॉन्स्टिट्यूट किया जाता है हर इलेक्शन के बाद। तो इसमें आंसर क्या बनेगा? बी ऑप्शन बनेगा, करेक्ट आंसर बनेगा। राज्यसभा का आर्टिकल नंबर है 81 और राज्यसभा की सीट्स के बारे में कहाँ पे लिखा गया है? फोर्थ शेड्यूल में लिखा गया है, चौथी अनुसूची में लिखा गया है। और लोकसभा का आर्टिकल नंबर, सॉरी, राज्यसभा का आर्टिकल नंबर है 80 और लोकसभा का आर्टिकल नंबर है 81 और पार्लियामेंट का आर्टिकल नंबर है 79, ये भी आपको याद रखना है। तो आंसर इसमें बी ऑप्शन बनेगा, करेक्ट आंसर बनेगा बी ऑप्शन। चलिए जी अगला देखिए, Who was the founder of Qutb Shahi dynasty? Qutb Shahi dynasty के फाउंडर कौन है? हम्म, इनका जो नाम है मालकी, इनका जो नाम है मालकी भारामा, इनका दूसरा नाम है तेलुगु में। और इनको जो है पहला पर्सन जिनको सुल्तान का टाइटल मिला था, बट ये ऐसे नहीं है, ये कुतुब शाही डायनेस्टी से बिलोंग करते हैं, बट ये राजा नहीं है, मतलब पहले राजा नहीं है, ये ध्यान रखना है, ठीक है। और उसके बाद आदिल शाह की बात करूं तो ये सुल्तान ऑफ बीजापुर हैं, आदिल शाही डायनेस्टी के राजा, सुल्तान ऑफ बीजापुर, आदिल शाही डायनेस्टी के राजा, समझ आया। लेकिन यहाँ पे क्वेश्चन क्या पूछ रहे हैं, फाउंडर बताइए। तो फाउंडर हैं यहाँ पे Quli Qutb Shah. Quli Qutb Shah is the correct answer. Answer इसमें डी ऑप्शन बनेगा राइट आंसर। इब्राहिम आदिल शाह जो है ये भी आपके किंग हैं, किसके? ये आपकी इस डायनेस्टी के, यानी कि आदिल शाह डायनेस्टी के राजा, राजा हैं। बट इस क्वेश्चन का जो आंसर बनेगा वो कुली कुतुब शाह बनेगा right answer. D option is the correct answer, Quli Qutb Shah. समझ आया? चलिए, Quli Qutb Shah is the correct answer. अगला बताओ, यूनेस्को के हेडक्वार्टर कहाँ पे हैं? United Nation Educational Scientific and Cultural Organisation के हेडक्वार्टर कहाँ पे हैं? ये हैं फ्रांस की कैपिटल पेरिस में। आंसर इसमें सी ऑप्शन बनेगा। पेरिस में हेडक्वार्टर और किसके हैं? ओईसीडी के, Organisation of Economic Cooperation and Development के हेडक्वार्टर हैं यहाँ पे। समझ आया? न्यूयॉर्क में किसके हैं? यूनाइटेड नेशन के, यूनाइटेड नेशन डेवलपमेंट प्रोग्राम के, और जो है ये सारे हेडक्वार्टर हैं यहाँ पे न्यूयॉर्क के अंदर। और हेग के अंदर कहाँ पे हैं? हेग के अंदर है इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस के। International court of justice UN का पार्ट है और कोर्ट ऑफ जस्टिस के अंदर पंद्रह जजेस होते हैं। हर जज का जो कार्यकाल होता है नौ साल का होता है, नाइन ईयर्स का होता है। और uh, हमारे जो इंडियन जज हैं that is Dalveer Bhandari, यहाँ पे देखने को आपको मिले हैं दलबीर भंडारी, और पहले नागेंद्र सिंह थे जो गए थे। और आंसर इसमें क्या बनेगा आपका? सी ऑप्शन बनेगा right answer, that is Paris is the correct answer. समझ आया तुम्हें? Paris is the correct answer ji, Paris. अगला बताओ, परम्बिकुलम अलियार प्रोजेक्ट जो है ये कहाँ पे है? जी हाँ, ये इसका इशू है वो किसके साथ है? हम्म, परम्बिकुलम अलियार प्रोजेक्ट जो है ये इशू है किसके बीच में? ये है आपका परम्बिकुलम अलियार प्रोजेक्ट जो है तमिलनाडु और केरल के बीच में डिस्प्यूट चल रहा है, इशू चलता है इनके बीच में, तमिलनाडु एंड केरल। इसमें पानी के ऊपर डिस्प्यूट है आपका, इंटर स्टेट डिस्प्यूट है वाटर शेयरिंग के लिए। परम्बिकुलम अलियार प्रोजेक्ट, आंसर इसमें डी ऑप्शन बनेगा, करेक्ट आंसर बनेगा डी। अब यहाँ पे एक चीज आपको दिखाता हूं मैं आपको। So this is the Paliyam, uh, Paliyam, uh, Parambikulam Aliyar project, the signed between the Tamil Nadu and Kerala on the twenty ninth of May 1970। इसमें एक शेयर uh, हुआ था 1970 में कि हाँ कि हम इसका पानी शेयर करेंगे, और रेट्रोस्पेक्टिवली किया गया था, यानी कि 1958 से जग किया गया था। और इन्होंने बोला था कि शेयर किया जाएगा भारत, uh, ये पानी शेयर किया जाएगा, that is called Bharatha Puzha Chalakudy Periyar and implementation of the project by the two state. जो भी आपके स्टेट के दो प्रोजेक्ट होंगे सारे के सारे, और पानी शेयरिंग करी जाएगी यहाँ पे। और केरल ने शेयर किया पर वाटर, जो भी अपना वाटर शेयर किया यहाँ पे इतना, ठीक है। तो ये आपका जो है परम्बिकुलम अलियार प्रोजेक्ट एग्रीमेंट है between the Tamil Nadu and the Kerala है, वाटर डिस्प्यूट के बीच में चलता है, ठीक है। अगला देखिए, this is very important question. ये थोड़ा सा इकोनॉमिक्स और बैंकिंग को मिक्स करके लिखा गया है, लेकिन आता है पेपर में क्वेश्चन ये। A loan offered by a group of lender who work together to provide fund for a single borrower is called. क्या होता है कि अगर हम बात करेंगे हमें बहुत ज़्यादा बड़ा लोन लेना लेना पड़े बैंक से, ठीक है, तो बैंक के पास जाएंगे तो बैंक अगर सपोज करो कि कैपेबल नहीं है वो उतना लोन देने के लिए, तो बैंक दो तीन बैंक मिलके उस पर्सन को लोन दे देते हैं। And that is called, that type of loan is called syndicate loan उसको कहा जाता है। इसको क्या कहते हैं हम? सिंडिकेट लोन उसको कहते हैं। आंसर इसमें डी ऑप्शन बनेगा, करेक्ट आंसर बनेगा, D option is the correct answer.
ओवरड्राफ्ट पूछा जाता है। ओवरड्राफ्ट क्या होता है कि जैसे आपका करंट अकाउंट होता है, चालू खाता, अब क्या होता है कि उसमें आपके पास पैसे पड़े हैं लेकिन आपको उससे ज़्यादा पैसों की ज़रूरत होती है, तो ओवरड्राफ्ट फैसिलिटी होती है आपकी, वहाँ पे जाइए और अपना ओवरड्राफ्ट करके आप एक्स्ट्रा पैसे भी ले सकते हैं। और ये बैंकिंग और पर्सन के साथ संबंधित है, एक पर्सन एक जो जिसका अकाउंट है वो ही जाके सारी चीज़ें कर सकता है, वहाँ पर साइनिंग वगैरह करनी होती है, तो ओवरड्राफ्ट फैसिलिटी आपको मिल जाती है। तो ये होता है ओवरड्राफ्ट। और ब्रिज लोन का मतलब क्या होता है? ब्रिज लोन का मतलब जैसे ब्रिज कहते हैं ना कि धीरे धीरे बन रहा है, तो क्या हुआ कि पहले कुछ एक, एक कुछ पैसे दे दिए, फिर दूसरे पैसे दे दिए, तो धीरे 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 पैसे देना, मतलब ऐसे नहीं एकदम से पैसे देना नहीं, सारे के सारे कुछ कुछ अमाउंट में पैसे देना, that is called bridge loan. तो इसका आंसर क्या बनेगा आपका? फोर्थ ऑप्शन बनेगा राइट आंसर जी, डी ऑप्शन बनेगा, syndicate loan is the correct answer. अगला आंसर बताइए। हमारे देश में नेशनल पार्टी जो इंडिया के अंदर रिकॉग्नाइज करी जाती है, political party would be automatically eligible if it enjoy the status of state party in at least. Question क्या कहता है, किसी भी देश, किसी भी हमारे देश के अंदर नेशनल पार्टी घोषित करना हो तो उसकी जो पॉलिटिकल पार्टीज होती हैं उनको स्टेटस मिलना चाहिए आपका आ, स्टेट पार्टीज़ का। वो कितने राज्यों में स्टेट पार्टी होनी चाहिए तो उसको हम नेशनल पार्टी घोषित कर सकते हैं। ये बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, सिंपल भी क्वेश्चन है और बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नेशनल पार्टी जब घोषित करी जाती है तो बहुत सारे क्राइटेरिया होते हैं, उसमें से एक क्राइटेरिया ये है कि स्टेट पार्टी वो कम से कम चार या चार से ज़्यादा राज्यों में होनी चाहिए, स्टेट और यूनियन टेरिटरी में होनी चाहिए, चार या चार से ज़्यादा में। आंसर इसमें क्या बनेगा आपका? सी ऑप्शन बनेगा करेक्ट आंसर। मिनिमम चार तो होने ही चाहिए, चार या चार से ज़्यादा। एक तो ये स्टेटस है आपका अगर वो स्टेट पार्टी है, और कुछ आपके ऑब्जेक्टिव और भी है। पहले तो आप थर्ड वाला पॉइंट पढ़ें, थर्ड वाले पॉइंट में ही लिखा हुआ है the party is recognised as state party in at least four state, चार राज्यों में है तो उसको नेशनल पार्टी घोषित कर दिया जाएगा। और नेशनल पार्टी कैसे घोषित कर सकते हैं कि जो असेंबली के इलेक्शन होते हैं उसमें से उसके पास जितनी वोट हुई हों उसमें छः परसेंट वोटें उसको मिली हों, या फिर लोकसभा जनरल इलेक्शन में चार और चार से ज़्यादा राज्यों में और और उसने एटलीस्ट चार सीट जीती हो आपकी लोकसभा के इलेक्शन की, तो ये होता है आपका नेशनल पार्टी का status. Six percent of the valid vote, जितनी वोट हुई हैं उतनी, और चार लोकसभा की सीटें चार या चार से ज़्यादा राज्यों में। दूसरा पॉइंट क्या कहता है कि उसने कम से कम दो परसेंट सीट जीती हो, टू परसेंट जो है आपका आ, होनी चाहिए लोकसभा सीट उसके पास होनी चाहिए तीन राज्य में, मिनिमम तीन राज्यों में होनी चाहिए, एटलीस्ट थ्री स्टेट्स में होनी चाहिए, तब भी वो जो है आपका नेशनल पार्टी का स्टेटस उसको मिल जाएगा। So these are very important question.
समझ आया जी? तो ये आपको ध्यान रखना है, ये क्राइटेरिया आपको पता होने चाहिए। अगला देखिए, Buddhism split up into Hinayana and Mahayana sect at the Buddhist Council held during the reign of. देखिए जी क्या है कि जब आपका हीनयान और महायान में डिवाइड हुआ था बुद्धिज्म, तो ये कौन से टाइम पे हुआ था? ये हुआ था फोर्थ बुद्धिस्ट काउंसिल में। और फोर्थ बुद्धिस्ट काउंसिल कहाँ पे हुई थी? कश्मीर में, जिसके चेयरपर्सन कौन थे? वासुमित्र थे, वासुमित्र। और डिप्टी चेयरपर्सन कौन थे? अश्वघोष। और उसने करवाई किसने थी? कनिष्क ने करवाई थी। तो आंसर इसमें क्या बनेगा आपका? बी ऑप्शन बनेगा right answer. Kanishka is the correct answer. Kanishka, answer is B is the correct one. Kanishka is the right answer. समझ आया? बी। और कनिष्क ने जो है सिल्क रूट के ऊपर रूल किया हुआ है, सिल्क रूट को कंट्रोल किया हुआ है। कनिष्क जो है, कनिष्क ने सिल्क रूट के ऊपर कंट्रोल किया है। 78 एडी के अंदर जो है इन्होंने शक वंश, शक इरा भी स्टार्ट किया हुआ है, साका इरा, शक इरा, ठीक है। और दूसरी बात ये है कि कनिष्क की बात करते हैं तो कनिष्क जो है इनको दूसरा अशोक भी कहते हैं, क्योंकि इन्होंने बुद्ध धर्म का प्रचार किया था। कहाँ पे? चाइना, कोरिया और जापान के अंदर, नॉर्थ में किया था इन्होंने प्रचार। और कनिष्क जो है, कनिष्क के टाइम पे ही आपका जो है फेमस हुआ था Gandhara school of arts and Mathura school of arts. Mathura school of arts में रेड सैंडस्टोन यूज़ करते हैं और गंधार स्कूल ऑफ आर्ट्स में रेड सैंडस्टोन ना यूज़ करके, रेड सैंडस्टोन ना यूज़ करके वो क्या यूज़ करते हैं कि वहाँ पे जो नक्काशी करी जाती है और मूर्तियों की, तो वो ऐसे करी जाती है कि जैसे बुद्ध भगवान की जो प्रॉपर तरीके से बॉडी स्ट्रक्चर बनाया जाता है, फेशियल एक्सप्रेशंस के ऊपर जोर दिया जाता है। तो ये ग्रीक से, ग्रीक लोग लेके आए थे यहाँ पे Gandhara school of arts, clear. और चंद्रगुप्त मौर्य की अगर हम बात करते हैं, ऑलरेडी हम डिस्कस कर चुके हैं। अच्छा, एक क्वेश्चन और पूछा जाता है, headless statue of Kanishka, headless statue of Kanishka ये किस स्कूल ऑफ आर्ट्स में बना हुआ है? Headless of headless statue of Kanishka जो है मथुरा स्कूल ऑफ आर्ट्स में बना हुआ है, मथुरा स्कूल ऑफ आर्ट्स में बना हुआ है। समझ आया? मथुरा स्कूल ऑफ आर्ट्स में बना हुआ है ये। यार ये क्या हो गया ये, चलो मथुरा स्कूल ऑफ आर्ट्स में बना हुआ है। हर्षवर्धन की बात करता हूं तो हर्षवर्धन जो है आ, ये खुद लेखक हैं। इन्होंने जो है नागानंद, सॉरी, इन्होंने जो है रत्नावली, नागानंद, रत्नावली, नागानंद, प्रियदर्शिका, ये पुस्तकें जो हैं इन्होंने लिखी हैं। प्रियदर्शिका पुस्तकें जो हैं इन्होंने लिखी हैं यहाँ पे, ठीक है। प्रियदर्शिका पुस्तक इन्होंने लिखी है हर्षवर्धन ने। हर्षवर्धन के ऊपर लिखी गई है हर्षचरिता, वो किसने लिखी थी? भानभट्ट ने लिखी थी, भानभट्ट ने लिखी थी। अशोक की बात करते हैं तो अशोक ने तीसरी बुद्धिस्ट काउंसिल करवाई थी, ये तो सारा कुछ हम पढ़ चुके हैं। तो इस क्वेश्चन का जो आंसर बनेगा आपका वो बनेगा क्या? That is Kanishka is the right answer. Second option, second option ये है जी आपकी जो काउंसिल जो होती थी जी। अगला बताइए, हम्म capital of Somalia is, Somalia की कैपिटल कौन सी है? That is called Mogadishu. Answer इसमें क्या बनेगा? ए ऑप्शन बनेगा right answer, Mogadishu is the correct answer. Johannesburg जो है साउथ अफ्रीका में एक शहर है। दर दर सलाम ये तंजानिया के अंदर शहर है। अंकारा जो आपकी कैपिटल है टर्की की कैपिटल है, जिसकी करेंसी क्या है? लीरा। ये भी आपको याद रखना है। आंसर इसमें ए ऑप्शन बनेगा right answer, Mogadishu is the correct answer, Somalia की कैपिटल। सो यहाँ यहाँ है मोगादिशु और यहाँ पे है सोमालिया आपका जो देश है, तो कैपिटल यहाँ पे है। यहाँ पे देखिए जी कौन कौन सी कंट्री साथ में लगती हैं। यहाँ पे कीनिया है, इथोपिया है, जिबूती है, एरिट्रिया है और यमन है। और यहाँ पे आपका गल्फ ऑफ एडन भी लगता है और इंडियन ओशन भी लगता है यहाँ पे। So these are very important question जो आपको पेपर में पूछे जा सकते हैं। सोमालिया के साथ कौन कौन से देश लगते हैं जी। अगला देखिए, नादिर शाह हमारे देश में आया था किसके टाइम पे? नादिर शाह हमारे देश में आया था किसके टाइम पे आया था जी? नादिर शाह हमारे देश में कब आया था, किसके टाइम पे आया था? तो मोहम्मद शाह के टाइम पे आया था, मोहम्मद शाह के टाइम पे। नादिर शाह जो है 1739 में इंडिया में लूटपाट करके चला गया था। यहाँ से पीकॉक थ्रोन जो आपका मयूर सिंहासन था शाहजहाँ का, उठा के ले गया था और कोहिनूर हीरा वगैरह सब कुछ उठा के ले गए थे ये। तो आंसर इसमें सी ऑप्शन बनेगा right answer, Mohammad Shah is the correct answer. Mohammad Shah, very important question, Mohammad Shah is the right one. Clear हो गया आप लोगों को जी, मोहम्मद शाह। और एक चीज़ आपको बताता हूँ, सैयद ब्रदर, सैयद ब्रदर्स की मदद से, सैयद ब्रदर्स की मदद से जो आपका मोहम्मद शाह है ये राजा बना था सत्रह साल की एज में, याद रखना, सैयद ब्रदर्स की मदद से। शाह आलम, शाह आलम सेकंड जिसे हम कहते हैं, शाह आलम सेकंड जो मैंने आपको बताया था, इनकी लड़ाई हुई थी, बक्सर का युद्ध हुआ था 1764 में। ये मुगल एम्पायर शाह आलम द्वितीय हैं और इनके साथ शुजादौला नवाब ऑफ अवध और मीर कासिम जो नवाब ऑफ बंगाल था, इन्होंने लड़ाई लड़ी थी बक्सर की। किसके अगेंस्ट लड़ी थी? मुनरो के अगेंस्ट लड़ी थी और ये हार गए थे। उसके बाद आ जाओ बहादुर शाह। बहादुर शाह जफ़र की अगर मैं बात करता हूँ तो 1857 में 1857 में जो है रिवोल्ट लड़ा था दिल्ली से बहादुर शाह जफ़र ने, जिनको लोगों ने बोला था द एम्परर ऑफ इंडिया, और इनको भेज दिया गया था रंगून, रंगून भेज दिया गया था और वहीं पे इनकी कब्र है बहादुर शाह जफ़र की। फारूक शायर की अगर हम बात करते हैं, फारूक शायर, तो फारूक शायर वो पर्सन है जिन्होंने ड्यूटी फ्री ट्रेड करने के लिए बोला था अंग्रेजों को, और जो, जो राइट्स दिए गए थे दस्तक फ्री, यानी कि ड्यूटी फ्री ट्रेड करने के लिए बोला गया था, उसको जो है अंग्रेजों के अंदर क्या कहते हैं, मैग्ना कार्टा कहा जाता है, कि उनको राइट्स मिल गए सब चीज़ें करने के लिए यहाँ पे। तो इस क्वेश्चन का जो आंसर बनेगा जी, तो आंसर इसमें क्या बनेगा, सी ऑप्शन बनेगा राइट आंसर, मोहम्मद शाह रंगीला। चलिए जी अगला आंसर देखिए।
Headquarter of International Atomic Energy Agency, International Atomic Energy परमाणु ऊर्जा एजेंसी के जो है हेडक्वार्टर कहाँ पे हैं, यानी कि इंटरनेशनल आई ए ई के, ठीक है, आई ए ई के हेडक्वार्टर कहाँ पे हैं, that is in the Vienna, Vienna Austria के अंदर देखने को आपको मिलते हैं। सी ऑप्शन बनेगा, करेक्ट आंसर बनेगा वियना ऑस्ट्रिया। और जिनेवा की अगर मैं बात करता हूँ, W T O World Trade Organization, World Health Organization और W I P O World Intellectual Property Organization, International Labour Organization, सबके हेडक्वार्टर कहाँ पे हैं, जिनेवा के अंदर हैं। वॉशिंगटन के अंदर जो हैं आपके दैट इज़ वर्ल्ड बैंक और I am F के हेडक्वार्टर हैं। समझ आया। लंदन के अंदर हेडक्वार्टर हैं एमनेस्टी इंटरनेशनल जो आपके ह्यूमन राइट्स के लिए काम करती है, और यहाँ पे कॉमनवेल्थ ऑर्गेनाइजेशन के भी हेडक्वार्टर हैं, कॉमनवेल्थ के। तो आंसर इसमें सी ऑप्शन बनेगा, करेक्ट आंसर बनेगा। Atomic Energy Agency of India की बात करूँ मैं तो उसके चेयरपर्सन कौन होते हैं, आपके प्राइम मिनिस्टर होते हैं एटॉमिक एनर्जी एजेंसी के, ठीक है, डिपार्टमेंट के हेडक्वार्टर जो that is the prime minister is the chairperson. तो आंसर इसमें सी ऑप्शन बनेगा, राइट आंसर। अगला बताइए, अर्थ क्रस्ट में सबसे ज़्यादा जो मिलता है वो क्या मिलता है? अर्थ क्रस्ट में सबसे ज़्यादा जो मिलता है वो क्या मिलता है? मैंने आपको बताया था, जो अर्थ क्रस्ट की बात करें तो एलिमेंटल फॉर्म में पहले ऑक्सीजन मिलती है, then silicon, then aluminium, then iron और फिर आपका कैल्शियम। तो यहाँ पे ऑक्सीजन तो ऑप्शन में नहीं है, तो दूसरा क्या है, सिलिकॉन, सिलिका। तो आंसर इसमें क्या बनेगा आपका, बी ऑप्शन बनेगा right answer. Silica is the correct answer, silica is the correct answer, B option बनेगा, राइट आंसर बनेगा सिलिका। और यहाँ पे देखिए जी बॉक्साइट, बॉक्साइट क्या है, एल्यूमिनियम की ओर है। एल्यूमिनियम की ओर और कौन सी है, कोरंडम, ये भी और देखने को मिलती है। आयरन की बात करें तो आयरन जो है आपका दूसरा मेटल है जो सबसे ज़्यादा मिलता है, और पहला मेटल है आपका एल्यूमिनियम मिलता है सबसे ज़्यादा। और आयरन की बात करते हैं तो आयरन के hematite, limonite, siderite, iron pyrite, magnetite, तो these are the ores of the iron. और इसमें जो होता है आयरन पायराइट जो होता है इसको हम क्या कहते हैं, एफ ई एस टू, और इसको और क्या कहा जाता है, फूल्स गोल्ड के नाम से भी हम इसको जानते हैं, फूल्स गोल्ड के नाम से जानते हैं, याद रखना है। और एक चीज़ आपको और बताता हूँ, अर्थ क्रस्ट के साथ संबंधित चीज़ें जो होती हैं, अर्थ क्रस्ट के साथ संबंधित चीज़ें क्या हैं, यहाँ पे आपको पता होगा कि ये होता है ऊपर वाला पार्ट क्रस्ट, और उसके बाद होता है मेंटल, और थर्ड होता है आपका कोर वाला हिस्सा, क्रस्ट मेंटल कोर। और यहाँ पे ऐसे होता है आउटर क्रस्ट, इनर क्रस्ट, फिर होते हैं आपकी लाइनिंग आगे आती है upper mantle, lower mantle, core में भी आगे लाइनिंग आती है आउटर कोर, इनर कोर। समझ आया। क्रस्ट की अगर मैं बात करूँ तो क्रस्ट में मिलता है सियाल और सीमा, that is called silicon aluminium, silicon magnesium. और कोर में मिलता है हमें निफे, निकल और आयरन। समझ आया। तो ये देखने को मिलता है। क्रस्ट में जो आपकी डिवीजन है आउटर कोर और इनर कोर के बीच में, क्रस्ट में आउटर क्रस्ट और इनर क्रस्ट के बीच में जो लाइनिंग है यहाँ पे वो कौन सी है, कॉनराड डिसकंटिन्यूटी। इनर क्रस्ट और अपर मेंटल में यहाँ पे है Mohorovic discontinuity, Mohorovic discontinuity. Upper mantle lower mantle में यहाँ पे है रेपिटी, ठीक है। लोअर मेंटल आउटर क्रस्ट में है यहाँ पे Gutenberg, Gutenberg discontinuity. Outer core और इनर कोर के बीच में है यहाँ पे लेहमैन डिसकंटिन्यूटी, लेहमैन डिसकंटिन्यूटी। तो these are very important facts जो आपको पेपर में पूछे जाते हैं। समझ आया? चलिए अगला देखिए जी क्या कहता है, अगला देखिए जी क्या कहता है। देखिए अगर आपको किसी भी चीज़ के रिगार्डिंग, कोर्सेज के रिगार्डिंग जो बच्चा बीच में बात कर रहे हैं तो आप मुझे Instagram के ऊपर मैसेज कर देना, मेरे से पूछ लेना, ठीक है। सो अभी पढ़ने की तरफ ध्यान दीजिए, अगर आपको कोई डाउट होता है उस कोर्स के रिगार्डिंग तो मेरे से पूछ लेना। Position of the planet when it is nearest to the sun, ऐसे बताइए जब ऐसा प्लेनेट जो सन के नज़दीक होता है तो उस सिचुएशन को हम क्या कहते हैं। जब सन के नज़दीक होता है, सन मतलब सन मतलब हीलियो, हीलियो वर्ड आएगा सन के लिए, हीलियो, तो वो होता है पास होता है पेरीहिलियन उसको कहा जाता है, पेरीहिलियन कहा जाता है। और वैसे डिस्टेंस आपका 150 मिलियन किलोमीटर है और पेरीहिलियन में 147.1 समथिंग रह जाता है और एपीहिलियन में दूर हो जाता है 153 के समथिंग। एपोजी क्या होता है, जब मून और अर्थ जो है नज़दीक आ जाते हैं, सॉरी दूर चले जाते हैं, दूर चले जाते हैं। और पेरीजी होता है जब मून और अर्थ जो है बहुत ज़्यादा नज़दीक आ जाते हैं तो पेरीजी कहते हैं। यहाँ पे सन से अर्थ की बात चल रही थी तो पेरीहिलियन इसको वर्ड यूज़ किया जाएगा। आंसर इसमें वन ऑप्शन बनेगा राइट आंसर। अब मैं आपको सिचुएशन दिखाता हूँ, ये होता है आपका डिस्टेंसेस। देखिए पेरीहिलियन क्या होता है, जब अर्थ का डिस्टेंस नज़दीक आ जाता है सन के, that is called perihelion. और उसके बाद जो होता है आपका एपहीलियन। एपहीलियन क्या होता है, जब धरती का डिस्टेंस जो बढ़ जाता है सन से। और उसके बाद एवरेज डिस्टेंस कितना होता है, वन एस्ट्रोनॉमिकल यूनिट, जिसे हम क्या कहते हैं 150 मिलियन किलोमीटर के आसपास। अब दूसरी बात आती है आपका एपोजी। एपोजी होता है जब मून और अर्थ का डिस्टेंस दूर हो जाता है, और जब मून और अर्थ का डिस्टेंस नज़दीक हो जाता है तो उसको हम क्या कहते हैं, पेरीजी कहते हैं, जो अभी हमने आपको बताया था। समझ आया? और यहाँ पे आपको क्लियर बहुत ज़्यादा हो जाएगा। ये है पेरीजी वाली सिचुएशन, ये है पेरीजी वाली सिचुएशन। पेरीजी में क्या है, मून और अर्थ पास में आ गए हैं। अदरवाइज देखा जाए मून और अर्थ का जो डिस्टेंस होता है वो तीन लाख चौरासी हज़ार किलोमीटर होता है, ठीक है, तीन लाख चौरासी हज़ार किलोमीटर। लेकिन जब पेरीजी वाली सिचुएशन होती है तो मून और अर्थ का जो डिस्टेंस होता है वो कम रह जाता है, तीन लाख बासठ हज़ार के आसपास। ये होता है पेरीजी वाली सिचुएशन। दूसरा होता है एपोजी। तो मैंने आपको डिस्टेंस इतना बताया, और यहाँ पे एपोजी में डिस्टेंस मैक्सिमम हो जाता है चार लाख छः हज़ार किलोमीटर के आसपास। समझ आया? तो ये होता है दूर का डिस्टेंस हो जाता है। So this is called apogee. और अब आप देखेंगे यहाँ पे पेरीहीलियन और एपीहीलियन के बारे में। तो यहाँ पे देखिए मैंने आपको बताया कि अर्थ का डिस्टेंस होता है मिनिमम 150 मिलियन किलोमीटर के आसपास, लेकिन पेरीहीलियन वाली सिचुएशन जनवरी मंथ के अंदर बनती है तो 147.1 मिलियन किलोमीटर डिस्टेंस रह जाता है, यानी कि ये पास आ जाते हैं, यहाँ पे नज़दीक आ जाते हैं। और जुलाई के अंदर एपीलियन वाली सिचुएशन बनती है और ये दूर चले जाते हैं, 152.1 मिलियन किलोमीटर डिस्टेंस यहाँ पे बन जाता है। So these are very important question, clear, जो पेपर में पूछे जाते हैं आपसे। चलिए जी अगला देखिए क्वेश्चन क्या कहता है जी।
क्वेश्चन क्या कहता है? अच्छा ये बताइए, इंडिया की जो बाउंड्री होती है, लॉन्गेस्ट बाउंड्री, इंटरनेशनल बाउंड्री, वो किसके साथ जुड़ी हुई है? सबसे ज़्यादा सबसे ज़्यादा जुड़ी हुई है आपकी बांग्लादेश के साथ। चार हज़ार छियानवे किलोमीटर के आसपास जो है बांग्लादेश के साथ हम जुड़े हुए हैं। बांग्लादेश की कैपिटल है ढाका और करेंसी क्या है? टका। समझ आया? सो आंसर इसमें ए ऑप्शन बनेगा, राइट आंसर, बांग्लादेश। तो यहाँ पे देखिए जी, बांग्लादेश ये है। बांग्लादेश जुड़ कहाँ से रहा है? वेस्ट बंगाल से जुड़ रहा है और उसके बाद मेघालय से जुड़ रहा है। वेस्ट बंगाल मेघालय से भी जुड़ रहा है और असम से भी जुड़ रहा है और उसके बाद जो है आपका त्रिपुरा से भी जुड़ रहा है और डेट्स it. ठीक है, तो ये आपका जुड़ रहा है इस तरीके से। क्लियर हो गया आप लोगों को। तो यहाँ पे एक क्वेश्चन आपको पूछा जाता है कि बांग्लादेश, अच्छा ये बताइए कौन सा एरिया जो होता है होता है बांग्लादेश की कौन सी स्टेट है जिसको तीनों साइड से घेर लेती है, तीनों साइड से कैप्चर कर लेती है, तो that is Tripura. Tripura को वो तीनों साइड से कैप्चर करके रखता है यहाँ पे, त्रिपुरा को, त्रिपुरा को, समझ आया? ये याद रखना है। और बांग्लादेश तो आपका मिजोरम के साथ भी जुड़ता है यहाँ पे, समझ आया आप लोगों को। और त्रिपुरा ऐसी स्टेट है जिनको तीनों साइड से घेर के रखता है आपका Bangladesh. This is very important question. तो यहाँ पे देख लीजिए बाउंड्रीज वगैरह ये वाली हैं, ये देख लेना आपका पूरा लैंड बाउंड्री ये है सारी की सारी, 15,200 किलोमीटर के आसपास आता है। और हमारे कोस्टल एरियाज कितने हैं? Seven five one point one six point six kilometre coastal area, सारे एरियाज को मिला के। अगर मैं मेन लैंड की बात करूँ, मेन लैंड की आपका जम्मू कश्मीर से साउथ मतलब केरल तमिलनाडु तक की बात करूँ, मेन लैंड की बात करता हूँ तो इकसठ सौ किलोमीटर आती है। और इसमें आपकी बाउंड्री लक्षद्वीप की भी है, अंडमान निकोबार आइलैंड की भी देखने को मिलती है seven five one six point six में। तो ये याद रखना है आपको। अगला देखिए जी, लक्षद्वीप आइलैंड जो है वो कहाँ पे सिचुएटेड है? लक्षद्वीप आइलैंड कहाँ पे सिचुएटेड है? लक्षद्वीप जो है ये इसकी कैपिटल है कावारती, और ये है आपके कहाँ पे? That is in the Arabian Sea. Answer इसमें अरब सागर is the correct answer, Arabian Sea. B is the correct answer, Arabian Sea. So they here is the Lakshadweep and this is called Arabian Sea. This is the capital Kavaratti. Very very important, clear. और यहाँ पे 8 डिग्री चैनल देखने को आपको मिल रहा है और 8 डिग्री चैनल जो सेपरेट करता है वो किसको सेपरेट करता है? मिनिकॉय, मिनिकॉय और आपका मालदीव्स को कनेक्ट अलग करता है। मिनिकॉय और मालदीव्स को अलग करता है, मिनिकॉय और मालदीव्स को 8 डिग्री चैनल लक्षद्वीप के अंदर। ठीक है, यहाँ पे देखो, यहाँ पे है 8 degree, that is a Minicoy and the Maldives को अलग करता है। और यहाँ पे लिखा हुआ है 10 डिग्री चैनल, 10 डिग्री चैनल जो है आपका यहाँ पे 10 डिग्री चैनल जो है आपको देखने को मिल रहा है, जिसमें अंडमान निकोबार आइलैंड और अंडमान और निकोबार को सेपरेट करते हैं यहाँ पे 10 डिग्री चैनल। समझ आया आप लोगों को? हम्म और यहाँ पे 9 डिग्री भी आपको बता देता हूँ। 9 डिग्री क्या करता है? मिनिकॉय को लक्षद्वीप के, मिनिकॉय को लक्षद्वीप मेनलैंड से जो है अलग करता है, मिनिकॉय से लक्षद्वीप को अलग करता है, मेनलैंड को अलग करता है। ये ध्यान रखें, इंपॉर्टेंट है। So these are very important question, clear? याद रखना है आपको ये सारे क्वेश्चन।
अगला देखिए, पहला पर्सन बताइए जिनको मैग्सेसे अवार्ड मिला था। मैग्सेसे अवार्ड का मतलब क्या होता है? मैग्सेसे अवार्ड का मतलब होता है एशिया का नोबेल पुरस्कार। ये पहले पर्सन कौन थे? आचार्य विनोबा भावे। आंसर इसमें क्या बनेगा? डी ऑप्शन बनेगा राइट आंसर। आचार्य विनोबा भावे। आचार्य विनोबा भावे वही पर्सन हैं जिन्होंने इंडिविजुअल सत्याग्रह, व्यक्तिगत सत्याग्रह स्टार्ट किया था। इंडिविजुअल सत्याग्रह 4041 में व्यक्तिगत सत्याग्रह कहाँ से स्टार्ट किया था? पावनार डिस्ट्रिक्ट, पावनार से स्टार्ट किया था, महाराष्ट्र। क्लियर। और ये पहले व्यक्ति थे जो पकड़े गए थे इंडिविजुअल सत्याग्रह में। और दूसरे सत्याग्रही कौन थे? That was Jawaharlal Nehru पकड़े गए थे। This is very important again, समझ आया? जवाहरलाल नेहरू सेकंड थे। आंसर इसमें डी ऑप्शन बनेगा। इंदिरा गांधी जी, इंदिरा गांधी जी को जो है हमारे देश की पहली female, first female prime minister बनी है ये, first female prime minister. Kiran Bedi first female IPS officer बनी है, आईपीएस ऑफिसर। आंसर इसमें D is the correct answer ji, D is the correct answer, D. Acharya Vinoba Bhave. ये है जी आपके विनायक नरहरि भावे, और इनको विनोबा भावे भी कहा जाता है। किसके द्वारा? गांधी जी द्वारा बोला गया था। और इनका फ, ये फर्स्ट सत्याग्रही थे आपके जो किसमें पकड़े गए थे, जो है बुद्धा इंडिविजुअल सत्याग्रह में। और ये है आपके फॉर सत्याग्रही मूवमेंट। और बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है भूदान मूवमेंट। भूदान मूवमेंट पुंचमपल्ली में स्टार्ट करी थी तेलंगाना के अंदर फॉर द लैंड रिफॉर्म्स। और ये पहले पर्सन जिनको मैग्सेसे अवार्ड मिला था। He who rules himself rules over the whole world, जो अपने आप के ऊपर रूल कर सकता है वो पूरे वर्ल्ड के ऊपर रूल कर सकता है। और ये बहुत सारी लैंग्वेजेस को भी जानते थे। तो this is Acharya Vinoba Bhave, very very important. Bhoodan movement भी पूछ लिया जाता है पेपर में, भूदान मूवमेंट। अगला देखिए, सैलरी एंड प्री रिक्विजिट जो है प्राइम मिनिस्टर ऑफ इंडिया की, ये डिसाइड किसके द्वारा करी जाती है। जितनी भी सारी चीज़ें होती है सैलरीज वगैरह किसी भी पर्सन की बढ़ानी हो, घटानी हो या चेंज करना हो, वो सारा कुछ यहाँ पे किया जाता है आपका पार्लियामेंट में किया जाता है बाय लॉ, पार्लियामेंट के संसद के अंदर किया जाता है। आंसर इसमें सी ऑप्शन बनेगा, करेक्ट आंसर बनेगा। पार्लियामेंट का आर्टिकल नंबर कितना है? 79 है, जो मैंने आपको बताया था। और एक चीज़ आपको और बताता हूँ, सैलरीज के बारे में, पूरी सैलरीज के बारे में कौन से स्केड्यूल में लिखा गया है? सेकंड स्केड्यूल में लिखा गया है, दूसरी अनुसूची में लिखा गया है कि किसकी कितनी सैलरी होगी। तो आंसर इसमें क्या बनने वाला है? सी ऑप्शन बनेगा, करेक्ट आंसर बनेगा। Yes, C option, clear, C option is the correct answer. अगला देखो, system of communal electorate in India was first introduced by. Communal electro electorate का मतलब क्या है? हिंदू और मुसलमान का विभाजन टाइप, और जिसमें हिंदू हिंदू को वोट करेगा। सांप्रदायिकता के ऊपर बात करी जाएगी, जिसमें आपका हिंदुइज्म, मुस्लिम मुस्लिम धर्म के साथ साथ चीज़ें ऐसे रिलेट करी जाएंगी, मतलब अपने अपने धर्म को चुनो, अपने अपने धर्म के लोगों को चुनो, ठीक है। सो हिंदू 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 को वोट करेगा, मुस्लिम मुस्लिम को वोट करेगा। तो कम्युनल इलेक्टोरेट की बात जो आई थी वो मिंटो मॉर्ले रिफॉर्म में आई थी। आंसर इसमें बी ऑप्शन बनेगा। यहाँ पे जो मॉर्ले हैं वो हैं सेक्रेटरी ऑफ the state और मिंटो कौन है यहाँ पे गवर्नर जनरल वाइसराय हैं, और इनको आप इंडियन काउंसिल एक्ट 1909 भी कहते हैं। आंसर इसमें बी ऑप्शन बनेगा। 1892 की बात करते हैं तो पहली बार इनडायरेक्ट इलेक्शन की बात यहाँ पे करी गई थी, अप्रत्यक्ष इलेक्शन की। और 1892 में ही पहले person British of British house of common में जाने वाले पर्सन कौन थे? That was दादा भाई नारोजी, जिन्हें आप grand old man of India भी कहते हैं। रस्त गोफ्तार इनका पेपर है, इनकी प्राइवेट सेक्रेटरी का नाम madam Bhikaji Cama. Poverty and un British rule in India इन्होंने पुस्तक लिखी थी और फिन्सबरी से इलेक्ट हुए थे, याद रखिए। अब 1919 के एक्ट की बात करते हैं, मॉन्टेक्यू चैम्सफोर्ड रिफॉर्म। मॉन्टेक्यू जिसे हम बोलते हैं आपका कौन है यहाँ पे सेक्रेटरी है, और चैम्सफोर्ड कौन है, गवर्नर जनरल वाइसराय। और यहाँ पे पहली बार प्रोविंशियल डायआर्की की बात करी गई थी, प्रांतों में द्वय शासन की बात, जिसमें ट्रांसफर पावर रखी गई थी और रिजर्व पावर रखी गई थी। Reserve power governor general viceroy के पास थी और ट्रांसफर पावर किसके पास थी? ट्रांसफर पावर थी किसके पास? That is the transfer power थी आपकी इंडियंस के पास, जाने के जो वो ट्रांसफ़र कर सकते थे, गवर्नर जनरल ट्रांसफ़र कर सकते थे कभी भी। जैसे कि फॉर एग्जांपल अगर मैं बात करूं आपका फॉरेन अफेयर्स, पैसा, ठीक है, और फाइनेंस की बात करूं, कम्युनिकेशन की बात करूं, डिफेंस की बात करूं, तो वो governor general of governor general viceroy के पास था। लेकिन ट्रांसफ़र पावर जैसे हेल्थ हो गया, एजुकेशन हो गया, थोड़ा बहुत लोकल जो आप पावर यूज़ करते हैं वो आपके किसके पास थी? That is the आपके इंडियंस के पास थी। तो ये डायआर्की यहाँ पे वर्ड यूज़ किया गया था। डायआर्की को ख़त्म कब किया गया था? 1935 के एक्ट में। 1935 के एक्ट में प्रोविंशियल डायआर्की को ख़त्म किया गया था और यहाँ पे प्रांतों को पूरी की पूरी ऑटोनॉमी मिल गई थी, शक्ति मिल गई थी कि हाँ आप अपना कानून बना सकते हैं, सब चीज़ें यहाँ पे कर सकते हैं, प्रोविंशियल ऑटोनॉमी। लेकिन यहाँ पे सेंटर के अंदर जो है आपकी लगा दी गई थी डायआर्की, सेंटर के अंदर डायआर्की लगा दी गई थी यहाँ पे। तो आंसर इसमें क्या बनेगा जी आपका? आंसर इसमें बी ऑप्शन बनेगा करेक्ट आंसर। समझ आया जी? बी ऑप्शन बनेगा करेक्ट आंसर बनेगा, मॉर्ले मिंटो रिफॉर्म। यहाँ पे बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, यहाँ पे आप कंफ्यूज हो सकते हैं। क्वेश्चन देखिए जी क्या कह रहे हैं, who united all the Sikh that founded a kingdom in the Punjab. देखिए सभी सिखों को इकट्ठा किसने किया और पंजाब के अंदर जो है एक किंगडम बनाई, तो उसे किस पर्सन ने बनाई? यहाँ पे गुरु नानक देव जी भी लिखा हुआ है, महाराजा रणजीत सिंह भी लिखा हुआ है। अगर आपसे पूछा गया कि सिख धर्म की स्थापना किसने करी थी तो गुरु नानक देव जी बनेगा, लेकिन यहाँ पे किंगडम की बात आ रही है, राज्य की बात आ रही है, तो कौन है? महाराजा रणजीत सिंह। आंसर इसमें सी ऑप्शन बनेगा राइट आंसर। महाराजा रणजीत सिंह जो है शुकर चकिया मिसल से बिलोंग करते थे।
शुकरचकिया मिसल से बिलोंग करते थे और इनको शेर पंजाब के नाम से जानते थे महाराजा रंजीत सिंह को। आंसर इसमें सी ऑप्शन बनेगा। पंजाब के ऊपर रूल करते थे। पंजाब अंग्रेजों ने कब अनेक्स किया था, कब हड़पा था? 1849 में। अठारह सौ उनचास में डलहौजी, डलहौजी के, डलहौजी ने इसको जो है हड़पा था पंजाब को। ध्यान रखना, बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। जब गुरु नानक देव जी, गुरु नानक देव जी सिख सिख धर्म के संस्थापक थे, गुरु नानक देव जी के टाइम पे कौन सा मुगल एम्परर था? That was, that was कौन? बाबर, बाबर था। ये याद रखना है, आता है पेपर में क्वेश्चन। गुरु गोबिंद सिंह, गुरु गोबिंद सिंह जो हैं सिखों के दसवें सिख गुरु हैं, टेंथ सिख गुरु हैं। इन्होंने जफरनामा लिखा था। किसको? जफरनामा लिखा था औरंगजेब को लिखा था। गुरु गुरु तेग बहादुर जो नौवें सिख गुरु हैं, नौवें सिख गुरु जी के ऊपर जो है चांदनी चौक दिल्ली के अंदर जो है वहाँ पे एक जो है गुरुद्वारा है जिसे हम क्या कहते हैं, शीशगंज गुरुद्वारा। शीशगंज गुरुद्वारा वो इनके नाम के ऊपर है, गुरु तेग बहादुर जी के नाम पे ऊपर है, ये आपको याद रखना है। तो आंसर इसमें क्या बनेगा जी आपका? सी ऑप्शन बनेगा correct answer. Maharaja Ranjit Singh is the right answer, Maharaja Ranjit Singh. चलिए जी अगला आंसर बताइए। कौन से रिफॉर्मर को बोला जाता है, कौन से रिफॉर्मर को बोला जाता है लोकहितवादी? लोकहितवादी जो है कौन से रिफॉर्मर को बोलते हैं महाराष्ट्र में? महाराष्ट्र में किस पर्सन को लोकहितवादी के नाम से जानते हैं? तो गोपाल हरि देशमुख जी को कहते हैं, गोपाल हरि देशमुख जी को कहते हैं, that is लोकहितवादी। आंसर इसमें डी ऑप्शन बनेगा, करेक्ट आंसर बनेगा, D option is a correct answer. यहाँ पे लिखा हुआ है पंडित रामाबाई। पंडित रामाबाई ने मुक्ति मिशन स्टार्ट किया था। मुक्ति मिशन, मुक्ति मिशन जो है ये क्या करता था, जो भी पीड़ित लड़कियां होती थी तो उनको शेल्टर प्रोवाइड करते थे Pandit Ramabai. This is very important, clear. और उसके बाद शारदा सदन भी इन्होंने स्टार्ट किया था। शारदा सदन का मतलब क्या है, जो विमेन एजुकेशन के ऊपर बात करता है, women education. M G Ranade, M G Ranade जो हैं ये पॉलिटिकल गुरु हैं गोपाल कृष्ण गोखले के और बाल गंगाधर तिलक के। बाल गंगाधर तिलक के पॉलिटिकल गुरु हैं M G Ranade. This is very important question, clear. M G Ranade वही हैं जिन्होंने पूना सार्वजनिक सभा के साथ संबंधित हैं ये। Gopal Krishna Gokhale political guru of Gandhi ji, और गोपाल कृष्ण गोखले इन्होंने सर्वेंट ऑफ इंडियन सोसाइटी जो है इन्होंने स्टार्ट किया था। Servants of Indian society, very very important, याद रखिए। तो आंसर इसमें डी ऑप्शन बनेगा राइट आंसर। गोपाल हरि देशमुख जी को बोला जाता है लोकहितवादी, क्लियर। सो गाइज ये हैं गोपाल कृष्ण गोपाल हरि देशमुख। मोहनजोदारो वर्ड का जो मतलब है वो क्या है? What is the meaning of Mohenjodaro? हाँ जी, लोकल नेम बताना है मोहनजोदारो का क्या है, लोकल नेम फॉर मोहनजोदारो।
सो मोहनजोदारो का जो वर्ड है, इस वर्ड का मतलब है माउंट ऑफ द डेड, मृतकों का टीला। आंसर इसमें हाँ सी ऑप्शन बनेगा राइट आंसर। मोहनजोदारो जो है ढूंढा किसने था? आर डी बनर्जी जी ने, ठीक है, आर डी बनर्जी ने। और मोहनजोदारो पाकिस्तान, पाकिस्तान में है। मोहनजोदारो को हम और क्या कहते हैं? नखली स्थान। मोहनजोदारो को हम और क्या कहते हैं? ओएसिस ऑफ सिंध, सिंध के अंदर उपजाऊ भूमि। समझ आया? यहां पे हमें जो फीचर्स देखने को मिलते हैं, great granary, great granary, great bath, Pashupati Mahadev की seal, dancing girl bronze image में, डांसिंग गर्ल ब्रॉन्ज इमेज में, ये सारे फीचर्स हमें देखने को मिलते हैं मोहनजोदारो के अंदर। समझ आया आप लोगों को? तो ये बनेगा जी आपका सी ऑप्शन। और अगर पाकिस्तान में डिस्ट्रिक्ट पूछ लिया, लरकाना डिस्ट्रिक्ट है आपका पाकिस्तान में, वहां पे देखने को आपको मिलती है। और ये आपका डिस्कवर किया गया था 1922 में आर डी बनर्जी द्वारा। लेकिन सबसे पहले इंडस वैली सिविलाइजेशन में हड़प्पा का शहर डिस्कवर किया गया था 1921 में। और वो किसने किया था? आ, ये थे आर डी बनर्जी, वो थे that is Dayaram Sahni, Dayaram Sahni ji ने। इसी कारण 21 में हमने हड़प्पा को देखा था, तो इसीलिए हम इंडस वैली सिविलाइजेशन को हड़प्पा सिविलाइजेशन भी कह देते हैं। और आप ऐसे भी कह सकते हो क्योंकि इंडस वैली सिविलाइजेशन की फर्स्ट कैपिटल थी Harappa, second was the Mohenjodaro. Clear? ये आपको ध्यान रखना है। अच्छा, एक चीज़ आपको मैं बता दूं, जो हमारी इवनिंग की क्लास है ना, वो एक्चुअली क्या है, आपको अगर पता शायद ना हो, आप डिफरेंट डिफरेंट एरिया से बिलोंग करते हैं। दिल्ली के अंदर थोड़ा सा कर्फ्यू वाला सीन है, रात को 10 बजे कर्फ्यू लग जाता है यहाँ पे, तो इसी कारण मैंने थोड़ी सी क्लास आगे कर दी है, एक घंटा आगे कर दिया, 8 बजे कर दिया क्लास। तो उस क्लास में आ जाया करो। उसका रीज़न सिर्फ ये है क्योंकि जो हमारी टीम है यहाँ पे काम करती है तो उनको भी जाना होता है घर पे, तो हम आधा आधा एक घंटा पहले ही सब कुछ ख़त्म कर देते हैं, क्योंकि 10 इज़ द लास्ट. क्योंकि कहीं कहीं पे भी जाते हो आप, आधा घंटा दिल्ली में लगता ही लगता है, मिनिमम लगता ही लगता है, चाहे आपका घर जो है दूसरी गली में ही हो तब भी आधा घंटा लग जाएगा, इतनी भीड़ होती है यहाँ पे, इतनी ट्रैफिक है। सो इसीलिए हम जो है क्लासेस को मैंने 8 बजे कर दिया, ताकि अगर मैं 8 से 9 भी हो जाए, 9 से 9:30 तक भी मैं पहुँच जाऊँ तब भी कोई दिक्कत ना हो। समझ आया आप लोगों को? तो इसीलिए वो क्लास 8 बजे कर दिया। थोड़ा सा ये जो कोरोना वायरस के चक्कर में जो ये चल रहा है हमारा कर्फ्यू वाला टाइम है, आपके शहरों में भी कर्फ्यू लगा होगा, आपके भी टाइमिंग होगी, अलग अलग जगह के ऊपर अलग अलग जगह है, टाइमिंग है, तो बस इस चीज़ को ध्यान रखो, ठीक है। इसीलिए हमने 8 बजे क्लास कर दिया वो, अदरवाइज़ ऐसा कुछ नहीं है, ठीक है। चलिए बढ़ते हैं आगे। यह है जी मोहनजोदारो, ग्रेट ग्रेनरी वगैरह यहाँ पे देखने को आपको मिलती है, बहुत बड़ी जगह है यहाँ पे। चलिए जी अगला देखिए।
नहीं, मैराथन क्लासेस का शायद इस आ, ये वाले वीक में ना हो, मतलब हमारी सैटरडे यानी कि आज जो है वो ना हो, शायद ना हो, I am not sure कि होगी नहीं होगी, लेकिन मैं कुछ प्लान कर रहा हूँ कि टाइमिंग को कैसे एडजस्ट किया जाए, तो उसके अकॉर्डिंग मैं सेट करूँगा, समझ आया। बट हाँ, ऐसे नहीं है कि शाम को क्लास नहीं होगी, शाम को भी क्लास लेंगे, लेकिन अब कौन सी क्लास लेंगे, क्या करेंगे, वो मैंने अभी बिल्कुल भी प्लान नहीं किया, मैं आपको झूठ नहीं बोलना चाहता, ठीक है। तो बस बात यह है कि कुछ मैराथन के लिए मैं प्लानिंग कर रहा हूँ कि कहाँ कब मैराथन ली जाए, तो जैसे ही वो थोड़ी सी टाइमिंग सेट आ जाती है तो मैं क्लास ले लूँगा, ठीक है। और लेंगे ऑब्वियसली बता हंड्रेड परसेंट नेक्स्ट वीक लेनी ही लेनी है हमने क्लास, तो ऐसे मत बोल समझना कि हम क्लास बंद कर दिया, वो क्लास लेंगे लेंगे वो। देखिए जी क्या कहते हैं, Buddha's preaching were mainly related to, Buddha's preaching जो है वो किसके साथ संबंधित है। देखिए जी, बुद्ध भगवान के, बुद्ध की टीचिंग के जो है चार आपके चार आपके टीचिंग्स हैं, और बुद्ध भगवान को इनलाइटन वन कहते हैं जिनको आपकी निर्वाण प्राप्ति हो चुकी हो। बुद्धा मीन्स इनलाइटन वन। ये चार नोबल ट्रूथ इनके बारे में क्या कहते हैं कि हाँ, दुनिया में एक जो है सौरो है, मतलब आ, मतलब प्रॉब्लम्स हैं, ठीक है। उस प्रॉब्लम्स का कारण क्या है, डिज़ायर, आपकी डिज़ायर, उन डिज़ायर्स को आप ख़त्म कर सकते हैं। वो ख़त्म कैसे कर सकते हैं, धर्म चक्र परिवर्तन, धर्म के रास्ते के ऊपर जाके। तो ये जो वर्ड यूज़ किए थे वो यूज़ किए थे आपके बुद्ध भगवान जी ने, और ये हमें किस चीज़ के बारे में बताती है, that is the purity of the thought and the conduct. कैसे आपका जो विचारधारा है और आचरण की पवित्रता है उसके ऊपर जो है बात करती है। तो आंसर इसमें क्या बनने वाला है आपका, हाँ जी, आंसर इसमें क्या बनेगा आपका, फोर्थ ऑप्शन बनेगा correct answer, fourth option is the right one. Buddha भगवान, बुद्ध भगवान जी को हम और क्या कहते हैं, light of Asia, light of Asia. Buddha भगवान जी का जन्म कहाँ पे हुआ था, Lumbini, Lumbini in the Nepal district, ठीक है, लुम्बिनी नेपाल में। लुम्बिनी में एक पिलर बनाया हुआ है, रुमनदेई पिलर, जहाँ पे बुद्ध भगवान का जन्म हुआ है, रुमनदेई पिलर वहाँ पे है। ये किसने बनवाया था, अशोक ने बनवाया था। अशोक ने तीसरी बुद्धिस्ट काउंसिल भी करवाई थी, जहाँ पे अभिधम्म पिटक लिखी गई थी बाय the Moggaliputtas, और अभिधम्म पिटक पाली लैंग्वेज में लिखी गई है। अशोक वही पर्सन है जिन्होंने बुद्ध धर्म का प्रचार करवाया साउथ इंडिया में, साउथ इंडिया में और इंडिया के सदर्न पार्ट के अंदर भी। इंडिया के सदर्न पार्ट मतलब इंडिया के जो साउथ में कंट्री लगती हैं वो भी, जैसे कि आपका थाईलैंड, इंडोनेशिया, श्रीलंका, ऐसी कंट्रीज में इन्होंने प्रचार करवाया। और एक पर्सन और है कनिष्क, उनको दूसरा अशोक भी कहते हैं। क्यों कहते हैं? क्योंकि उन्होंने भी बुद्ध धर्म का प्रचार करवाया, जैसे चाइना, कोरिया, जापान, ऐसे देशों में। क्लियर हो गया आप लोगों को? तो ये याद रखना है आपको। तो आंसर इसमें क्या बनने वाला है आपका, जो है purity of thought and conduct, जो बुद्ध भगवान जी के बारे में बात करते हैं। अगला क्वेश्चन देखिए जी क्या कहता है।
जी क्वेश्चन देखिए, इनमें से कौन सा जो है करेक्टली मैच नहीं है? Not correctly match, not correctly match, कौन सा मेल नहीं खाता? हॉकी की बात करें, हॉकी का फील्ड होता है, ये सही है। स्केटिंग का रिंक होता है, ये भी आइस रिंक कहते हैं, रिंक कहा जाता है उसको। गोल्फ का कोर्स होता है, ये भी सही है। बॉक्सिंग का कोर्ट होता है, नहीं, बॉक्सिंग का कोर्ट नहीं होता, ये आपका बॉक्सिंग का क्या होता है, रिंग होती है। तो यही आपका आंसर बन गया फोर्थ ऑप्शन। समझ आया? फोर्थ ऑप्शन, यानी कि आपका रिंग होती है, कोर्ट नहीं होता। Answer is four option is the correct answer. Clear हो गया आप लोगों को? D option is the correct answer, D option. Among the tax revenue of the union government the most important source is, केंद्र सरकार में कर लेते हैं, केंद्र सरकार का जो राजस्व है उसका महत्वपूर्ण स्रोत क्या है? The most important source union government का वो क्या है, महत्वपूर्ण स्रोत कौन सा है? अब एक चीज ध्यान रखनी है आपको, क्या महत्वपूर्ण स्रोत के ऊपर अगर मैं बात करता हूं यूनियन गवर्नमेंट की, वो सोर्स का जो रेवेन्यू सोर्स है वो क्या है? ध्यान से समझिए इस क्वेश्चन को। देखिए ये क्वेश्चन ये नहीं कह रहा कि टैक्स कहां से आता है, पहली बात तो इसने बोला सोर्स मोस्ट इंपॉर्टेंट कौन सा है। अब एक चीज देखो, सोर्स जो है, जो हमारे देश में excise duty is the most important one. Excise duty, why excise duty? पहले तो सोर्स एक्साइज ड्यूटी क्यों है? क्योंकि एक्साइज ड्यूटी क्या होती है, किसी भी चीज़ की प्रोडक्शन के ऊपर, कोई भी चीज़ आप प्रोड्यूस करते हो उसके ऊपर एक्साइज ड्यूटी लगेगी, चाहे सेंटर लगाए चाहे स्टेट लगाए। स्टेट वाली जितनी भी आपकी ड्रग्स होती हैं, मेडिकल शॉप्स जो होती हैं, जब मैन्युफैक्चरिंग वगैरह होती है, या शराब, लिक्कर, ठीक है, टोबैको वगैरह चीज़ें, तो जो भी ये प्रोडक्शन होती है स्टेट के पास होती है। यूनियन की सेंटर वाली जो कोई भी चीज़ आप प्रोड्यूस करोगे उसमें आपकी सेंटर गवर्नमेंट लेगी। तो that means excise duty is the part, क्योंकि हर चीज़ कोई ना कोई चीज़ तो प्रोड्यूस करोगे, चाहे आप खाने की चीज़ ले लो चाहे कुछ भी, एनीथिंग, तो आपकी जो प्रोडक्शन होने वाली है उसके ऊपर जो टैक्स लगेगा that is called excise duty. तो इसीलिए मोस्ट इंपॉर्टेंट सोर्स है हमारा union excise duty is the most important source. लेकिन अगर आपसे ये कहता कि टैक्स कलेक्शन बताइए सबसे ज़्यादा कहाँ से होती है, तो आपका आंसर क्या बनेगा, जीएसटी। फिर उसके बाद आपका बनता है कॉर्पोरेशन टैक्स <clears throat> जो इंपॉर्टेंट है, ठीक है। जीएसटी जो है आपका इनडायरेक्ट टैक्स है, अप्रत्यक्ष कर है ये, अप्रत्यक्ष कर है ये। कॉर्पोरेशन टैक्स क्या होता है, जो कंपनीज के ऊपर लगता है, कॉर्पोरेशंस के ऊपर लगता है, तो आंसर इसमें थर्ड ऑप्शन बनेगा। इनकम टैक्स क्या होता है, जो आपकी इनकम के ऊपर लगता है, और इनकम टैक्स हमारे देश में प्रोग्रेसिव टैक्स है, progressive tax. What is the meaning of progressive tax? आरोही कर, मतलब जैसे जैसे आपकी इनकम बढ़ती जाएगी वैसे वैसे आपका टैक्स बढ़ता चला जाएगा। इनकम टैक्स एक्ट जो है वो 1961 का है, ये याद रखना है आपको। कॉर्पोरेशन टैक्स आपकी कंपनीज के ऊपर लगता है, कस्टम ड्यूटी आपकी इंपोर्ट एक्सपोर्ट के ऊपर लगती है, जो होती है कस्टम ड्यूटी। तो आंसर इसमें क्या बनने वाला है आपका, थर्ड ऑप्शन बनेगा, करेक्ट आंसर बनेगा।
समझ आया तुम्हें? आंसर इसमें थर्ड ऑप्शन बनेगा, union excise duty is the correct answer, union excise duty. अगला देखो, Narasimham committee was related to which of the following reforms? Narasimham committee was related to which of the following norms? बताइए जी। नरसिम्हम कमेटी, नरसिम्हम कमेटी आपको मैं बता दूं, नरसिम्हम कमेटी दो तीन चीज़ों से जुड़ती है। नरसिम्हम कमेटी आरआरबी जब बने थे आपके, आरआरबी बने थे 1975 में, 2 अक्टूबर 1975 में, उसमें आपका रिकमेंडेशन नरसिम्हम कमेटी की थी पहली बात। और आरआरबी में 50% जो है आपका सेंट्रल गवर्नमेंट, 15% आपका स्टेट गवर्नमेंट, 35% आपका स्पॉन्सर्ड बैंक, ये आपका पैसा डिवाइड होता है ऐसे। फिर उसके बाद कमेटी जो है रिफॉर्म की बात कर रही है, तो रिफॉर्म तो इन्होंने बैंकिंग रिफॉर्म बैठाए थे, बैंकिंग रिफॉर्म के लिए जाने के 1991-92 से, और उसके बाद आपका दूसरा बैठाया था 98 के आसपास। समझ आया? तो ये जो है रिलेट करती है आपके बैंकिंग स्ट्रक्चर रिफॉर्म के ऊपर। आंसर इसमें सी ऑप्शन बनेगा, सी ऑप्शन। और बैंकिंग रिफॉर्म में इन्होंने बात करी थी कि हाँ जैसे कि आपका C R R, S L R वगैरह कम करने की बात करी इन्होंने, इन्होंने इंटरेस्ट रेट को डीरेगुलेट करने की बात करी, सेविंग को बढ़ाने की बात करी, और उनको डीरेगुलेशन मतलब प्रॉपर तरीके से अगर आप सेविंग करते हो तो इंटरेस्ट रेट कैसे मिलेगा, तो इन सब चीज़ों के ऊपर बात करी इन्होंने कि मार्केट में ज़्यादा से ज़्यादा पैसा आए ताकि लोग इन्वेस्ट करें, काम बढ़े और इकोनॉमिक ग्रोथ हो। तो इनके मेन ऑब्जेक्टिव यही थे बैंकिंग रिफॉर्म के साथ। एक यहाँ पे वर्ड लिखा हुआ है टैक्स स्ट्रक्चर। टैक्स स्ट्रक्चर के लिए भी 91 में एक कमेटी बैठी थी, that was Raja Chelliah committee, Raja Chelliah. और इसलिए राजा चिले को हम बोलते हैं father of tax reforms in India. This is very important again. तो आंसर इसमें क्या बनने वाला है आपका, सी ऑप्शन बनेगा, that is banking structure reforms के लिए कमेटी बैठी थी। समझ आया जी? अगला देखो जी क्या कहता है, ये है आपके कमेटी, ठीक है। और अबाउट the committee देखिए, फर्स्ट नरसिम्हम कमेटी जो बैठी थी 91 में बैठी थी, लेकिन उस टाइम पे फाइनेंस मिनिस्टर कौन थे हमारे, मनमोहन सिंह जी थे, ठीक है। 9 मेंबर कमेटी थी और इसने रिपोर्ट दी थी 91 में ही। एक चीज़ आपको और बताना चाहूँगा, ये एलपीजी रिफॉर्म्स की बात मैं कर रहा हूँ, लिबरलाइजेशन, प्राइवेटाइजेशन, ग्लोबलाइजेशन, ये आपके आया था 91-92 में। अगर आपसे पूछा कि कौन से 5 ईयर प्लान में इंप्लीमेंट हुआ, तो एट्थ 5 ईयर प्लान में इंप्लीमेंट हुआ था, जो चला था 92-97 में। लेकिन अगर पूछा कब आए थे तो 91 is the correct answer. LPG reforms, liberalisation, privatisation, globalisation, हमारे देश में फादर ऑफ इकोनॉमिक रिफॉर्म्स किसे कहते हैं? पीवी नरसिम्हा राव जी को कहा जाता है। वाई पीवी नरसिम्हा राव? क्योंकि ये उस टाइम पे देश के प्रधानमंत्री थे और उस टाइम पे फाइनेंस मिनिस्टर कौन थे? मनमोहन सिंह जी थे, mister Manmohan Singh, doctor Manmohan Singh, clear. ये आपके फाइनेंस मिनिस्टर थे उस टाइम पे।
लिबरलाइजेशन, प्राइवेटाइजेशन, ग्लोबलाइजेशन का मतलब ये होता है, लिबरलाइजेशन का मतलब जो लॉज हैं वो लिबरल कर दिए, आपको लाइसेंस वगैरह लेने की ज़रूरत नहीं है। प्राइवेट सेक्टर को एंट्री दे दी, जिससे क्या होगा, कंपटीशन बढ़ेगा, ज़्यादा से ज़्यादा प्रोडक्शन होने के चांसेस बढ़ेंगे, अलग-अलग चीज़ की वैरायटी, अलग-अलग चीज़ की जो है कंज्यूमर बेनिफिट के लिए। ग्लोबलाइजेशन का मतलब जो अब हम देश में प्रोड्यूस कर रहे हैं वो हम पूरी ग्लोबलाइज्ड मार्केट में लेके आएंगे और हम भी भेजेंगे, उधर से भी आएगा। तो that means ये सारे रिफॉर्म जो हैं यहाँ पे करे गए थे, एलपीजी रिफॉर्म्स। तो this is very important part. अगला देखो जी, गरीबी हटाओ वर्ड जो है ये किसके द्वारा इंट्रोड्यूस किया गया था और कौन से फाइव ईयर प्लान में? गरीबी हटाओ की अगर हम बात करते हैं तो गरीबी हटाओ स्लोगन दिया था, किसने दिया था? इंदिरा गांधी जी ने दिया था। इंदिरा गांधी जी ने, और इंदिरा गांधी जी ने फिफ्थ फाइव ईयर प्लान में ये बात बात करी थी और फिफ्थ फाइव ईयर प्लान चला था 74 से लेके 78 तक चला था। तो आंसर इसमें क्या बनने वाला है? बी ऑप्शन बनेगा राइट आंसर, बी ऑप्शन, गरीबी हटाओ। क्लियर हो गया आप लोगों को जी, बी ऑप्शन बनेगा। अब देखिए जी, फर्स्ट फाइव ईयर प्लान की बात करते हैं तो 51 से 56 तक चला था और इसको हम बोलते हैं हेराल्ड डोमर मॉडल। और इसमें हम बात करते हैं कि सारा पैसा जो है मैक्सिमम एग्रीकल्चर के ऊपर खर्च किया जाएगा, वन थर्ड, जिसे हम क्या कहते हैं 34% के आसपास एग्रीकल्चर के ऊपर खर्च किया जाएगा। सेकंड फाइव ईयर प्लान आया था 56 से 61 तक और इसको नेहरू महालनोबिस प्लान कहते हैं। इस टाइम पे फोकस किया गया था इंडस्ट्रीज़ के ऊपर। तीन इंडस्ट्रीज़ यहाँ पे बहुत बड़ी खुली थी, यहाँ पे दुर्गापुर के अंदर, दुर्गापुर वेस्ट बंगाल के अंदर, और आपका राउरकेला उड़ीसा के अंदर, और थर्ड थी आपकी भिलाई छत्तीसगढ़ के अंदर। ठीक है, तो ये दुर्गापुर वाली हेल्प किसकी के द्वारा करी गई थी? ब्रिटेन के द्वारा। राउरकेला उड़ीसा में जर्मनी के द्वारा। भिलाई के अंदर जो खुली थी वो यूएसएसआर रशिया की मदद से खुली थी। तो आंसर इसमें बी बनेगा। फोर्थ फाइव ईयर प्लान की बात करते हैं तो ये 69 से 74 में चला था और इसने कहा था ग्रोथ विद स्टेबिलिटी, ग्रोथ तो करो करो लेकिन स्टेबल भी होके चलते जाओ, ग्रोथ विद स्टेबिलिटी। ठीक है, इन्होंने वर्ड यूज किया था। So these were the five year plans. तो आंसर इसमें क्या बनने वाला है आपका? Second option is the correct answer, fifth five year plan. अगला देखो, Khadi and village industry commission was established in. Khadi और विलेज इंडस्ट्री कमीशन जो है सेटअप कब किया गया था? ये सेटअप किया गया था स्टैट्यूटरी एक्ट द्वारा 1956 में, और 1956 वाला जो पार्ट था वो था आपका second five year plan. Answer इसमें क्या बनने वाला है? थर्ड ऑप्शन बनेगा, करेक्ट आंसर बनेगा थर्ड ऑप्शन जी। 56 में third second five year plan में किया गया था, सेकंड फाइव ईयर प्लान में। ठीक है जी, आंसर इसमें क्या बनने वाला है? सी ऑप्शन बनेगा। इसमें ये मैंने फोर्थ भी बता दिया, फर्स्ट भी बता दिया, थर्ड बता देता हूं मैं आपको। 61 से 66 तक चला था और ये हमारा पूरा का पूरा वर्स्ट प्लान था, सबसे बेकार प्लान था। वाई वर्स्ट प्लान? क्यों वर्स्ट प्लान था ये? वर्स्ट प्लान इसीलिए था क्योंकि वर्स्ट प्लान इसीलिए था क्योंकि यहाँ पे जो है, लड़ाई भी हुई थी, सूखे भी पड़े थे, जिसके कारण हमारी इकोनॉमी बिल्कुल डाउन हो चुकी थी। फाइव ईयर प्लान बिल्कुल ख़त्म हो गया था। तो ये बनेगा जी आपका correct answer C option, second five year plan is the right one. ये देखिए statutory body formed by the government of India और under the ministry of MSMEs, जो आपका खादीज का आता है, 1956 में बना था, ठीक है। First director of KVIC, that is Khadi village and industry commission के लेट सरदार के ए वेंकटा रमैया, और जो है फ्रीडम फाइटर थे कर्नाटक से। Head office Bombay, six zonal office हैं Delhi, Bhopal, Bangalore, Kolkata, Mumbai and Guwahati. So these were the Khadi and village industry commission. चलिए जी अगला आंसर देखिए। Which of the following name is given to the planetary winds blowing between the tropics? Tropics के बीच में जो बारिश होती है, सॉरी हवाएं चलती हैं, उसका नाम क्या होता है? दिखाता हूं मैं आपको। उष्णकटिबंध के बीच में जहां पे हवाएं चलती हैं उसको क्या कहते हैं? So these are the tropical area. तीस डिग्री नॉर्थ से तीस डिग्री साउथ तक जो है आपका ये पूरा का पूरा क्या है आपका, ये चलता है ट्रॉपिकल वाला एरिया। और यहाँ पे आपकी नॉर्थ ईस्ट ट्रेड विंड्स और south east trade winds converge होती हैं यहाँ पे, और यहाँ पे आपका बनाते हैं I T C Z वाला part, inter tropical conversion zone बनाते हैं यहाँ पे। और ये चलती हैं थर्टी डिग्री नॉर्थ से साउथ से जो आपका प्रॉपर चलती हैं, ठीक है। और ये होती हैं आपकी ट्रेड विंड्स होती हैं, और ऊपर हैं आपकी वेस्टर्न टू ईस्टर्न डायरेक्शन में चलती हैं, ये आपका सब ट्रॉपिकल एरियाज में, दैट इज कॉल्ड वेस्टर्लीज। और ऊपर आपका पोलर एरियाज होता है, और ऐसा ही नीचे है आपका ऐसे, ठीक है। तो ये भी आपकी वेस्टर्लीज चलती है वेस्ट टू ईस्ट। और अगर हम बात करते हैं ईस्टर्लीज के बारे में, वो चलती हैं ईस्ट टू वेस्ट डायरेक्शन में। क्लियर, ये याद रखना। तो यहाँ पे बात करी गई इस एरिया के बारे में, so this is called trade winds वाला area, this is called trade wind वाला एरिया। तो यहाँ पे आंसर क्या बनाओगे आप? यस, डी ऑप्शन बनेगा करेक्ट आंसर। यस, बिल्कुल सही, D option, trade winds is the correct answer. व्यापार के लिए बड़ी इंपॉर्टेंट होती हैं। मानसून जो होती हैं ये सीजनल विंड्स होती हैं, और ये हमारे इंडिया में सबसे ज़्यादा मानसून कौन सी आती है? साउथ वेस्ट मानसून आती है। और हमारे इंडिया में जो बारिश होती है वो मेनली ओरोग्राफिक होती है, जो पर्वतों से टकरा के होती है, that is called orographic rainfall. समझ आया? आंसर इसमें डी ऑप्शन बनेगा, करेक्ट आंसर बनेगा। D option is a right answer, D option trade winds. Pamir mountains जो होती हैं ये एक नॉट बनता है, जंक्शन बनता है, कौन सा, किसके बीच में जंक्शन बनता है? इन ऑप्शन में से कौन सी जो रेंजेस हैं वो आपका जंक्शन बनाती हैं? Pamir knot, Pamir mountains the highest knot of the world, मतलब सबसे ज़्यादा नॉट बनती है यहाँ पे। कौन सी पर्वतें बनती हैं यहाँ पे? देखिए this is the called Pamir.
ये है आपका पामीर वाला पार्ट, ठीक है, ये है पामीर। और यहाँ पे देखो कराकोरम रेंज यहाँ पे आ गई है, ठीक है, और ये है आपकी तियाशिया, ये वाली माउंटेन रेंज आ गई है, और ये है आपकी हिंदू कुश, ठीक है, ये आ चुकी है। तो these are the mountains part, ये जो है आपकी बाउंड है, ये है आपकी कुनलुन माउंटेन्स। तो यहाँ से आपकी बाउंड है आपकी पामीर नॉर्थ, कुनलुन माउंटेन से, कराकोरम से, तियाशाह से और आपका हिंदू कुश से। तो ये बाउंड है Pamir north, this is important one. तो यहाँ पे देखो जी क्या आंसर बनेगा, that is Tian Shan, Karakoram, Kunlun and Hindu Kush mountains. Answer इसमें थर्ड ऑप्शन बनेगा, करेक्ट आंसर बनेगा थर्ड ऑप्शन। समझ आया तुम्हें? नहीं नहीं, बी नहीं बनेगा, सी बनेगा, सी बनेगा, सी। यहाँ पे नंगा पर्वत की बात नहीं हो रही है, Nanga Parbat is a western anchor of the western anchor of the Himalayas, ये नहीं बनेगा, नंगा पर्वत नहीं बनेगा, ध्यान रखना। समझ आया तुम्हें? सी बनेगा। अगला देखो, मैकमोहन लाइन है, एक लाइन है जो आपकी ब्रिटेन और तिब्बत के बीच में आ, करी गई थी, जिसे हम कहते थे शिमला अकॉर्ड। तो ये मैकमोहन लाइन क्या बताता है कि जो इंडिया का पार्ट है, जो तिब्बत का साउथ पार्ट है वो, और तवांग जो एरिया है अरुणाचल प्रदेश के अंदर, वो हमारा पार्ट है, इंडिया का पार्ट है। तो ये आपका एक एग्रीमेंट साइन हुआ था, that was Shimla accord, ये हुआ था साइन 1914 में। आंसर इसमें क्या बनेगा आपका, बी ऑप्शन बनेगा, 1914 is the correct answer. समझ आया जी? 1914 is the correct answer. Answer इसमें बी ऑप्शन बनेगा करेक्ट आंसर, 1914, 1914, ठीक है। ये देखिए जी, ये वाला पार्ट है मैकमोहन लाइन, जो आपका डिस्प्यूटेड बॉर्डर है, एरिया है, जो आपका अरुणाचल प्रदेश काफ़ी एरिया जो है क्लेम करता है चाइना, लेकिन हमारा एरिया है ये। और जो आपका the part is that is Tawang part, और तवांग मोनेस्ट्री भी है वहाँ पे, तो तवांग मोनेस्ट्री भी है वहाँ पे, याद रखना है आपको। अगला देखो, Oceanic National Park of India is located in Oceanic ji <clears throat> Oceanic park कहाँ पे? बिल्कुल ये है आपका कच्छ वाले एरिया में, कच्छ वाले एरिया में देखने को आपको मिलता है। आंसर इसमें फोर्थ ऑप्शन बनेगा राइट आंसर, कच्छ गुजरात के अंदर। समझ आया आप लोगों को? जामनगर डिस्ट्रिक्ट में देखने को मिलता है। Answer is D option is the correct answer. दिखाता हूं मैं आपको पिक्चर। और गुजरात के अंदर आपका एक और पार्क है, that is called Gir national park, जो फेमस है एशियाटिक लायंस के लिए, एशियाई शेरों के लिए फेमस है। सुंदरबन डेल्टा भी बनता है by the Ganga and Brahmaputra, और सुंदरबन मैंग्रोव ट्रीज हैं आपके वेस्ट बंगाल के अंदर, सुंदरी ट्रीज वहां पे देखने को मिलते हैं। निकोबार आइलैंड, अंडमान निकोबार आइलैंड को एक लाइन सेपरेट करती है जिसे हम क्या कहते हैं, 10 डिग्री चैनल। और अंडमान निकोबार की सबसे ऊंची चोटी जो है वो है सैडल पीक, सैडल पीक जो है वो कहाँ पे होती है? ये नदन नॉर्थ अंडमान का बिल्कुल टॉप मोस्ट पॉइंट होता है ये। और चिलिका लेक की बात कर दूँ तो ये लेगून लेक है, ये उड़ीसा में देखने को आपको मिलती है, उड़ीसा में। आंसर इसमें फोर्थ ऑप्शन बनेगा right answer, fourth option is the correct answer. Jamnagar, यहाँ पे आ जाइए आपका पार्क, ठीक है, that is marine national park Jamnagar oceanic park. अगला बताओ, इनमें से कौन सी ऐसी जगह है जिसकी सबसे ज़्यादा कोस्ट लाइन है? कोस्ट लाइन, कोस्ट लाइन क्या होती है आपकी? जो है तटरेखा, मतलब ये वाली, ठीक है, ये वाला पार्ट जो तटरेखा है सबसे लंबी किसकी है? तो गुजरात की सबसे लंबी तटरेखा होती है। आंसर इसमें बी ऑप्शन बनेगा। गुजरात वर्ड पेपर में ना आया तो उसके बाद आप आंध्र प्रदेश को टिक करेंगे। गुजरात के बाद सेकंड नंबर पे आती है आंध्र प्रदेश की। क्लियर होना चाहिए दिमाग में ये। तो आंसर इसमें क्या बनने वाला है आपका, दैट is आपका बी ऑप्शन बनेगा correct answer, B option. Gujarat के अंदर कौन सा डांस फॉर्म है? गरबा, ठीक है, गरबा डांस फॉर्म यहाँ पे बड़ा फेमस है। और जो है तमिलनाडु में भारतनाट्यम है, केरल में कथक, केरल में जो है आपका कथकली एंड मोहिनीअट्टम है, और आंध्र प्रदेश में कुचिपुड़ी है। और एक आपको और पूछा जाता है यक्षगान, यक्षगान कहाँ पे होता है? कर्नाटक में। लावनी डांस कहाँ पे है? महाराष्ट्र में। और एक डांस पूछा जाता है बिहू, बिहू डांस फॉर्म है असम में। असम में एक क्लासिकल डांस फॉर्म और भी है, that is called Sattriya. So these are the dance forms जो पेपर में पूछ ली जाती हैं। तो आंसर इसमें क्या बनने वाला है? बी ऑप्शन बनेगा राइट आंसर। समझ आया जी? क्लियर हो गया जी आप लोगों को? आंसर इसमें क्या बनेगा आपका? बी ऑप्शन बनेगा right answer. Gujarat is the correct answer. चलिए जी अगला देखिए, which are the following systems of the rocks provide maximum amount of coal in India? सबसे ज़्यादा जो कोल है वो कौन प्रोड्यूस करता है इंडिया में? अच्छा, अगर आपसे पूछा जाए, ये चलो इसको क्वेश्चन दो, अगर आपको तट रेखा की जो है लंबाई पूछी जाए कितनी है, तो seven five one six point six kilometre, ठीक है, ये है पूरी लक्षद्वीप और अंडमान निकोबार को भी मिला के। अगर आपसे पूछा जाए लक्षद्वीप अंडमान को हटा दो, यानी कि इंडिया का मेनलैंड, तो वो है 6100 किलोमीटर। मेनलैंड की बात करूं तो 6100 किलोमीटर है, याद रखना ये चीज़। चलिए अगला देखो, इनमें से सबसे ज़्यादा जो कोल है वो कब कहाँ पे प्रोड्यूस होता है, कौन से सिस्टम में? कोल वाला, तो वो है गोंडवाना सिस्टम में। आंसर इसमें बी ऑप्शन बनेगा राइट आंसर, गोंडवाना सिस्टम में। और एक चीज़ आपको और बताना चाहूँगा कि कोल की बात करते हैं तो कोल सबसे ज़्यादा प्रोड्यूस होता है सेडिमेंट्री रॉक से, अवसादी चट्टानों से प्रोड्यूस होता है। कोल, नेचुरल गैस, फॉसिल्स वगैरह सेडिमेंट्री रॉक से हमें मिलते हैं। और एक चीज़ आपको और बताना चाहूँगा मैं यहाँ पे, और कोल की चार वैरायटीज होती हैं, A B L P, anthracite, bituminous, lignite और पीट। सबसे अच्छी वैरायटी होती है एंथ्रासाइट की, सबसे कार्बन कंटेंट जहाँ पे ज़्यादा होता है और धुआं वगैरह कम होता है, आपकी जो इग्निशन टेम्परेचर होता है कम होता है। और जो पीट होता है सबसे लोएस्ट वैरायटी और प्रिकर्सर ऑफ द कोल जो है स्टार्टिंग यहाँ से होती है आपके कोल की। और उसके बाद की बात करें तो सबसे कार्बन कंटेंट यहाँ पे कम होता है और प्लस धुआं बहुत देता है, स्मोक बहुत ज़्यादा प्रोड्यूस करता है ये। तो आंसर इसमें क्या बनने वाला है आपका, बी ऑप्शन बनेगा। Gondwana system is the correct answer, Gondwana. अगला देखिए जी क्या कहता है, What is the percentage of canal irrigation of the total irrigated area in the state of Uttar Pradesh? देखिए इरिगेशन के ऊपर क्वेश्चन है, इरिगेशन में उत्तर प्रदेश स्पेसिफिक पूछ लिया इन्होंने, तो बस इसका आंसर याद करेंगे हम, दैट इज थर्टी परसेंट। समझ आया, बस इतना याद करेंगे थर्टी परसेंट। एक क्वेश्चन आपको पेपर में पूछा जाता है कि इरिगेशन के ऊपर, इरिगेशन वर्ल्ड इंडिया में सबसे ज़्यादा किस टेक्निक से होती है, तो ट्यूबवेल से होती है। ट्यूबवेल से सबसे ज़्यादा जो है आपकी सिंचाई करी जाती है, ध्यान रखना। और इसका आंसर क्या बनेगा, थर्टी परसेंट। यस, बस। अगेन ये भी कुछ क्वेश्चन जो है स्पेसिफिक एरियाज के बारे में पूछा गया है, तो ये स्पेसिफिक एरियाज कहाँ पे हैं। देखिए जी, जो पीतल के बर्तन हैं, ब्रासवेयर, ये कहाँ पे मिलते हैं हमें, मुरादाबाद, थर्ड ऑप्शन। उसके बाद है आपका मैच बॉक्स, ये मिलते हैं बरेली में। उसके बाद है स्पोर्ट्स गुड्स मेरठ में, और वुड कार्विंग जो है सहारनपुर में। तीन चार एक दो बनेगा, कहाँ पे है ये ऑप्शन, तीन चार एक दो, तीन चार एक दो, B option is the correct answer, तीन चार एक दो इज द करेक्ट आंसर. इनमें से कौन सा जो है मैच सही नहीं खाता, not parts of the constitution और उसमें प्रोविजंस क्या हैं। जब हमारा संविधान बना था तो हमारे पार्ट्स बाईस थे, अब पच्चीस कहते हैं क्योंकि सब पार्ट्स को हमने इंक्लूड कर लिया गया है इसमें। सिटीजनशिप के बारे में बात करते हैं तो पार्ट टू में है, ये बिल्कुल सही है। और सिटीजनशिप देता कौन है हमें, ministry of home affairs. Citizenship का कॉन्सेप्ट हमने ब्रिटेन से लिया था, आर्टिकल नंबर पाँच से ग्यारह तक इसमें आता है। यूनियन टेरिटरीज हमारी आठ हैं और जो है आठ है नौ है, चलो कमेंट सेक्शन में लिख के बताओ आठ है या नौ है, जल्दी से जल्दी बताओ। Union territories are under the control of president, ये पार्ट सेवन में है, ये गलत है जी, ये गलत है, पार्ट एट में आती है ये। म्युनिसिपैलिटीज की बात करता हूं तो म्युनिसिपैलिटीज जो है आर्टिकल 243 और जो है ये पी से लेके जेड तक आते हैं। और सेवेंटी फोर्थ अमेंडमेंट यहाँ पे हुई हुई है, सेवेंटी फोर अमेंडमेंट एक्ट 1992 जो इंप्लीमेंट हुई थी 93 में, ये पार्ट नाइन ए के अंदर है, ये भी सही है। इलेक्शंस की बात करें तो पार्ट 15 में आता है, ये भी आपका सही है। तो गलत कौन सा हुआ? सेकंड वाला, सेकंड वाला ऑप्शन गलत हुआ। केंद्र शासित प्रदेश इज द करेक्ट आंसर, केंद्र शासित प्रदेश, answer is B option is the correct answer, ये इसका पार्ट नहीं है। अगला बताओ, इनमें से स्केड्यूल्स के ऊपर क्वेश्चन है, अनुसूचियों के ऊपर क्वेश्चन है, ये अनुसूचियां किसके साथ संबंधित हैं? सेवन स्केड्यूल की अगर मैं बात करूं तो ये लिस्ट के बारे में बात करता है, यूनियन लिस्ट, स्टेट लिस्ट और कंकरेंट लिस्ट के बारे में, तीसरा बन गया। आठवां स्केड्यूल जो बात करता है वो लैंग्वेजेस के बारे में बात करता है, तो वन बन गया। लैंग्वेजेस हमारी बाईस ऑफिशियल लैंग्वेजेस हैं। नाइन स्केड्यूल बताता है जमींदारी प्रथा को खत्म किया था, लैंड रिफॉर्म और वैलिडेशन ऑफ सर्टन एक्ट्स, चार बन गया। दसवीं अनुसूची जो है डिस्क्वालिफिकेशन डिफेक्शन के लिए, जो आपका दो बन गया। तीन एक चार दो कहाँ पे है ये ऑप्शन? ये बन गया चौथा ऑप्शन, तीन एक चार दो। समझ आया तुम्हें? तीन एक चार दो। हम्म answer is fourth option is the correct answer. Driving force of an ecosystem is, ecosystem की ड्राइविंग फोर्स, पारिस्थितिकी तंत्र की ड्राइविंग फोर्स क्या है? कुछ भी आप करोगे, कुछ भी आप चलाओगे, फोर्स कहाँ कौन सी होने वाली है इकोसिस्टम की? ओनली द सोलर एनर्जी, सौर ऊर्जा ही सारा का सारा स्रोत है आपका। अगर सौर ऊर्जा ना होगी, ना फोटोसिंथेसिस होगा, ना दूसरी एक्टिविटीज होंगी, कुछ भी नहीं होने वाला। फोटोसिंथेसिस नहीं होगा, प्लांट्स नहीं होंगे तो खाना कहाँ से बनेगा भाई? तो खाना तो बनेगा ही नहीं, खाना नहीं बनेगा तो आगे प्रजातियां कैसे जिंदा रहेंगी? बिल्कुल भी नहीं। तो आंसर इसमें क्या बनेगा? Ultimate source is the solar energy. समझ आया? क्योंकि सोलर एनर्जी सनलाइट से आपका बनता है खाना, प्लांट्स बनाते हैं, कार्बन डाइऑक्साइड होता है उसके पास और पानी होता है उसके पास, और ये क्या करते हैं, क्लोरोफिल और सनलाइट की प्रेजेंस में बनाते हैं ग्लूकोज, खाना, और निकलता है आपका वाटर। समझ आया? सनलाइट की जो लाइट होती है वो कौन से आपकी वेवलेंथ की होती है? 400 टू 700 नैनोमीटर के बीच में देखने को आपको मिलती है। आंसर इसमें डी ऑप्शन बनेगा right answer, solar energy is the correct answer, solar energy. समझ आया तुम्हें? सोलर एनर्जी, सोलर एनर्जी में आपके सेमीकंडक्टर यूज होते हैं, वो सिलिकॉन यूज होता है, याद रखना, silicon as a semiconductor use होता है। आयरन मेटल को कोरोड करने के लिए, कोरोड का मतलब क्या हो गया आपका कि जो है आपकी कोरोजन मतलब खोखला करने के लिए। आयरन खोखला कैसे होगा? जब उसके ऊपर हवा पानी का फर्क पड़ेगा, हवा पानी का फर्क पड़ेगा तो उसके ऊपर जंग लग जाएगी, रस्टिंग हो जाएगी, जिसके कारण उसका वेट बढ़ जाएगा। वेट तो बढ़ जाएगा लेकिन अंदर से खोखला होता चला जाएगा, and that is called corrosion. और कोरोजन के लिए चाहिए हमें ऑक्सीजन और मॉइस्चर। आंसर इसमें क्या बनेगा? बी ऑप्शन बनेगा राइट आंसर, ऑक्सीजन एंड नमी। और अगर मैं बात करूं कि आपका कोरोजन को खत्म करना है तो या फिर आप रस्टिंग को खत्म करना है तो हम उसके ऊपर एक परत चढ़ा देते हैं, एंड that परत इज कॉल्ड, दैट परत इज जिंक, जिंक की परत चढ़ा देते हैं, और इसको हम और क्या कहते हैं? गल्वनीकरण।
गैल्वेनाइजेशन भी कहा जाता है, ठीक है। आंसर इसमें बी ऑप्शन बनेगा, करेक्ट आंसर बनेगा। ऑक्सीजन एंड मॉइस्चर, ये देखिए जी ऑक्सीजन एंड मॉइस्चर क्या बनाता है आपका रस्ट, जंग। अगला देखो, इनमें से नेचुरली अकरिंग हार्डेस्ट सब्सटेंस जो है धरती के ऊपर जो आता है वो कौन सा है? धरती के ऊपर हार्डेस्ट सब्सटेंस इनमें से कौन सा है? Hardest substance, natural hardest substance वो है आपका डायमंड। आंसर इसमें क्या बनेगा? फोर्थ ऑप्शन बनेगा, हीरा। और डायमंड जो है आपका प्योरेस्ट फॉर्म होता है कार्बन का, प्योरेस्ट फॉर्म ऑफ कार्बन, ठीक है, ये याद रखना है, purest form of the carbon होती है ये, और चमकता है, शाइनिंग होती है। तो इसके अंदर जो है आपका शाइनिंग होती है क्योंकि टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन का पार्ट आता है यहाँ पे, रिफ्रैक्शन का पार्ट आता है यहाँ पे, समझ आया? और that's it diamond, clear, ये याद रखना है आपको। और उसके बाद आ जाओ यहाँ पे ग्रेफाइट के ऊपर। ग्रेफाइट जो होता है ब्लैक लेड पेंसिल होती है जो आपकी, उसके अंदर ग्रेफाइट देखने को मिलता है। Graphite as a moderator use किया जाता है आपका मंदक की तरह न्यूक्लियर रिएक्टर में, ठीक है। और जो है लुब्रिकेंट की तरह यूज करते हैं ग्रेफाइट को। और आयरन की बात करते हैं, लोहा, लोहा की तीन चार और याद कर लीजिए। Iron pyrite, F E S two कहते हैं, ये बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको हम कहा जाता है फूल्स गोल्ड, फूल्स गोल्ड भी कहते हैं, आयरन पायराइट, ठीक है। और मैग्नेटाइट है, हेमेटाइट है, लेमनाइट है, साइड्राइट है। सो these are the जो है ओर्स ऑफ द आयरन. तो इस क्वेश्चन का जो आंसर बनेगा वो बनेगा फोर्थ ऑप्शन, हीरा is the correct answer, जो नेचुरली हार्डेस्ट सब्सटेंस है। Clear, so this is the hardest substance Heera. Clear हो गया आप लोगों को? सो गाइस आई होप आप लोगों को ये क्लास अच्छी लगी होगी। क्लास अच्छी लगी है तो लाइक और शेयर कर दीजिए। लेकिन अगेन जाने से पहले मैं आपको बता दूं, हमारे यूट्यूब के ऊपर कल रात 9 बजे हमारी क्लास होगी, that is the polity marathon class, जिसमें हम 100 इंपॉर्टेंट क्वेश्चन डिस्कस करने वाले हैं। और ये 100 इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो है आपकी एक फुल तैयारी से आ, मतलब पूरे पूरी पॉलिटी को आपको थोड़ा बहुत दर्शा देगी कि हाँ आपकी तैयारी कितनी है, ठीक है। तो इस क्लास को देखना मत भूलना। और ये जो लाइव टेस्ट हैं ये हमारे होते कहाँ पे हैं, हमारे 10,000 एमसीक्यू कोर्स में, आप इसमें भी इसको परचेज कर सकते हैं और यहाँ से देख सकते हैं। और ये सारी चीज़ें इंफॉर्मेशन वगैरह सारी कहाँ से मिलती है आप लोगों को, लेक्चर्स वगैरह की, और टेलीग्राम चैनल के ऊपर डॉक्टर विपन गोयल के नाम से सबके लिंक जो हैं कमेंट सेक्शन में पिंड हैं, उसमें आप देख सकते हैं। Instagram के ऊपर आप मुझे फॉलो कर सकते हो, कोई पेपर एग्जाम डाउट्स हो आप मुझे यहाँ पे ईमेल कर सकते हो। जिस तरीके से आज हमने क्वेश्चन पढ़े हैं और डेली लाइव टेस्ट की मैंने बात करी थी, और प्लस आपके जो है chapter wise topic wise question पढ़ना चाहते हैं, पॉलिटी, हिस्ट्री, ज्योग्राफी, साइंस वगैरह के, और प्रीवियस ईयर क्वेश्चन करना चाहते हैं एसएससी के या इंडिया के डिफरेंट डिफरेंट एग्जाम जो बेस्ट एग्जाम्स होते हैं उनके, तो आप मेरा पेड कोर्स ले सकते हैं, that is 10,000 MCQ course. इस कोर्स में आपको ये कोड लगाना है वीआईपी फ्लैश, तो आपको यहाँ पे डिस्काउंट मिल जाएगा। क्लियर। और जीएस कोर्स हमारा जो है एक थियरी कोर्स है, बिल्कुल बेसिक टॉपिक वाइज चीजों की अंडरस्टैंडिंग करी है, तो आप ये परचेज कर सकते हैं कहां से, StudyIQ ऐप और वेबसाइट के ऊपर। जैसे आप StudyIQ ऐप और वेबसाइट खोलेंगे तो आपको स्क्रीन के ऊपर नजर आएगा यहाँ पे होम पेज, यहाँ पे दिख जाएगा आपको बेस्ट सेलिंग कोर्सेज, यहाँ पे ऑन करना और व्यू ऑल करना तो आपको ये कोर्सेज नजर आ जाएंगे। अगर फिर भी नजर ना आए आप लोगों को, होम पेज को बिल्कुल नीचे स्क्रॉल करना, आपको दिखेगा डॉक्टर विपन गोयल कोर्सेज, तो आपको दिखेगा ये दोनों कोर्सेज वहां से नजर आ जाएंगे। तो जो भी आपको अच्छा लगे परचेज करें, प्रेपरेशन को आगे बढ़ाएं। Clear? So thank you so much guys, all the very best. अच्छे से पढ़ें, प्रेपरेशन करें और कल की क्लास में आना मत भूलना, और जिसमें हम, अ, पॉलिटी के बहुत महत्वपूर्ण क्वेश्चन डिस्कस करने वाले हैं। So thank you so much, good luck, take care, bye bye, जय हिंद। Thank you so much guys.